Hello, my shimmering stars. So today I, Shaurya Grover, welcome you all to this amazing platform of NCERT Wallah. Students, फटाफट से ज्वाइन कर लीजिए। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा चैप्टर amines. यस एवरीबॉडी, फटाफट से ज्वाइन कर लो और कमेंट सेक्शन के अंदर एक बार बता दीजिए भी आपको मेरी आवाज क्लियरली सुनाई दे रही है और मैं आपको विजिबल हूं, है ना? So yes students, everybody, good afternoon everyone, good afternoon students. तो आज हम हमारे विजेता बैच के अंदर amines चैप्टर को कवर करने वाले हैं, कंप्लीट करने वाले हैं one shot के अंदर। हाँ जी, फटाफट से ज्वाइन कर लीजिए, थम्स अप कर दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन के अंदर भी आपको आवाज क्लियरली सुनाई दे रही है, और बता दीजिए कि आप रेडी हैं आज की सीरीज के लिए। स्टार्ट किया जाए आज का session. Hello everyone, okay students, okay तो स्टार्ट करने से पहले आपके लिए कुछ फ्यू लाइंस है, ध्यान से सुनिएगा। मैदान में उतरने से पहले, मैदान में उतरने से पहले हार का डर सताने लगे, हार का डर सताने लगे, वो जिंदगी में क्या जीतेगा जो चुनौतियों से घबराने लगे। वो जिंदगी में क्या जीतेगा जो चुनौतियों से घबराने लगे। तो अगर लाइफ में कोई प्रॉब्लम आती है, ठीक है, कोई सिचुएशन आती है, तो हमने घबराना नहीं है, बल्कि हमने क्या करना है, उसका डट के सामना करना है, है ना, है ना स्टूडेंट्स? बताइए, करें तो इसी कोट के साथ आज का इस सेशन स्टार्ट करते हैं विद अ ब्यूटीफुल स्माइल। चलिए, तो आज हम क्या करने जा रहे हैं मैम? आज हम स्टूडेंट्स सबसे पहले तो ये समझेंगे भी amines क्या होते हैं, what are amines, इसका इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे भी है क्या चीज जिसको हम पढ़ने जा रहे हैं। उसके बाद हम देखेंगे क्लासिफिकेशन amines की, amines को आप कैसे क्लासिफाई कर सकते हो। Then हम प्रोसीड करेंगे मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन के तरफ, फिर फिजिकल प्रॉपर्टीज आएंगी, केमिकल प्रॉपर्टीज आएंगी और लास्ट में डाइजोनियम सॉल्ट हमारा टॉपिक आएगा। तो ये हमारा कुछ प्रोसीजर रहने वाला है। सबसे पहले सेगमेंट में हम करने जा रहे हैं इंट्रोडक्शन टू amines, ठीक है जी। उसके बाद हम करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ amines, साथ ही साथ हम जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उनको भी सॉल्व करेंगे, ठीक है जी। क्लासिफिकेशन ऑफ amines करेंगे एंड then हम स्टूडेंट्स करने वाले हैं मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन, amines को आप कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं।
उसके बाद आएंगी जी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज, <coughs> और लास्ट जो आपका सेगमेंट होगा जी वो होगा डायजोनियम सॉल्ट, जिसके अंदर हम डायजोनियम सॉल्ट को इन डिटेल देखेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे, उसकी प्रिपरेशन देखेंगे, उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी, उसकी केमिकल प्रॉपर्टी, हम ये सब कवर करेंगे, है ना? है ना जी? करें स्टार्ट, फटाफट से बता दो, करें स्टार्ट तो जल्दी से। यस स्टूडेंट, स्टार्ट किया जाए आज के सेशन। हाँ जी मैम, कुछ भी नहीं किया है तो कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल स्टार्टिंग से करेंगे, बिल्कुल बेसिक से करेंगे, और जब चैप्टर के एंड में आएंगे तो आपको ऑलरेडी पता चल जाएगा भी हमने सारा टॉपिक अच्छे से कर लिया। ठीक है जी, ठीक है जी, करें स्टार्ट। एवरीबॉडी जोश दिखा दीजिए फटाफट से कमेंट सेक्शन के अंदर भी, मैम हम रेडी हैं, हम रेडी हैं, करें। Okay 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 okay, shall we start? बहुत बढ़िया। <coughs> चलिए चलिए चलिए, अब देखिए सबसे पहली बात आती है अभी AMINES होता क्या है मैम, इसका मतलब समझाइए। AMINES के स्टूडेंट्स अगर मैं बात करती हूँ तो बेसिकली हमने अमोनिया के बारे में पढ़ा, everybody you know what is ammonia. अगर अमोनिया में से एक हाइड्रोजन एटम मैं हटा देती हूँ और उसकी जगह पर कोई आर ग्रुप लगा दूं, मैंने क्या बोला, मैंने अमोनिया में से एन एच थ्री में से एक हाइड्रोजन एटम रिमूव कर दिया और उसकी जगह पर क्या लगा दिया, कोई भी आर ग्रुप लगा दिया, मतलब एल्काइल ग्रुप लगा दिया। अब मैं वहां पर एलिफैटिक ग्रुप भी लगा सकती हूँ, एरोमेटिक ग्रुप भी लगा सकती हूँ। ध्यान से समझेगा, मैं यहाँ पे आपको वन बाय वन समझा रही हूँ। एन एच थ्री है हमारे पास, एन एच थ्री में से मैंने क्या किया जी, एक हाइड्रोजन हटाया, उसकी जगह पर अगर मान लीजिए मैं कोई आर ग्रुप लगा देती हूँ या फिर मैं वहां पर कोई एरोमेटिक ग्रुप लगा देती हूँ। जब मैं आर ग्रुप बोल रही हूं तो मेरे कहने का यहाँ पर यह तात्पर्य है भी यहाँ पर मैं कोई एलिफैटिक ग्रुप लगा देती हूँ या फिर मैं कोई एरोमेटिक ग्रुप लगा देती हूँ तो वो अमाइन की प्रोडक्शन करेगा, यानी कि यहाँ से क्या बन जाएगा, अगर आर ग्रुप लगाऊंगी तो क्या आ जाएगा, आर एन एच टू आ जाएगा। अच्छा, अगर एरोमेटिक ग्रुप लगाऊंगी तो ये कुछ इस प्रकार से दिखेगा आपको, ये कुछ इस प्रकार से दिखेगा आपको, है ना। अगर मैं इसका इस्तेमाल करूंगी या इसका करूंगी तो आपको ये कुछ इस प्रकार से दिखेगा। क्या सभी को क्लियर है? हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। तो ये क्या कहलाएंगे जी, AMINES कहलाएंगे। ये हमारी जनरल इंट्रोडक्शन है। अब जब हम इसकी क्लासिफिकेशन करते हैं ना स्टूडेंट्स, क्लासिफिकेशन में हम पढ़ते हैं भी कितने हाइड्रोजन आप हटा रहे हो और कितने आर ग्रुप लगा रहे हो, या कितने हाइड्रोजन आप हटा रहे हो, कितने एरोमेटिक ग्रुप लगा रहे हो, उस बेसिस पर हम इनको एलिफैटिक अमाइन और एरोमेटिक अमाइन में क्लासिफाई करते हैं। एलिफैटिक अमाइन में क्या होगा, आपने आर ग्रुप लगाया, आर ग्रुप कहने का मतलब ये है कार्बन का ग्रुप, जैसे कि मिथाइल ग्रुप हो गया, इथाइल ग्रुप हो गया, प्रोपाइल हो गया, ब्यूटाइल हो गया, इस प्रकार से, मतलब कार्बन की चेन की बात की जा रही है। कुछ एग्जाम्पल लेते हैं AMINES के, कुछ एग्जाम्पल लेते हैं AMINES के, जैसे कि हमारे पास क्या है, C H three N H two, ठीक है जी। और एग्जाम्पल ले मैम, हाँ जी, जैसे कि C H three, C H two, N H two हो गया। अच्छा, और एग्जाम्पल देखना चाहें तो हम ये भी तो कह सकते हैं C H three, N H C H three, ये भी क्या है, ये भी तो अमाइन है, ये भी तो क्या है, अमाइन है। ये अमाइन किस प्रकार से होगा, बहुत सिंपल सी कहानी है। मैंने यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एन एच थ्री था, दो हाइड्रोजन एटम हटाए और दोनों की जगह पर एक आर आर ग्रुप यहाँ पर लगा दिया, तो ये भी एक तरह का क्या है, अमाइन है। अच्छा मैम, और एग्जाम्पल दे दीजिए, और एग्जाम्पल दीजिए। For example C H three N, C H three और एक सी एच थ्री यहाँ लगा दे, ये भी क्या है, एक तरह का अमाइन है, ये भी क्या है, अमाइन है। हाँ जी बिल्कुल सही, हाँ जी स्टूडेंट्स बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, क्लियर है ना, समझ आ रही है ना आपको भी। बेसिक हमने यहाँ पे क्या एग्जैक्टली मैम एरोमेटिक और एलिफैटिक क्या होता है, देखिए एरोमेटिक और एलिफैटिक ये हमने हेलो एल्केन चैप्टर में भी इंट्रोडक्शन में मैंने आपको बताया था। बेसिक सी चीज आपने यहाँ पर ये समझनी है, जब मैं एलिफैटिक वर्ड की बात कर रही हूँ तो मैं स्ट्रेट चेन की बात कर रही हूँ, वहां मैं क्लोज्ड चेन की बात नहीं कर रही हूँ। जब मैं एरोमेटिक की बात कर रही हूँ तो वहां पर मैं क्लोज्ड चेन की बात कर रही हूँ, और हम एरोमेटिक के अंदर यहाँ बेंजीन का केस लेकर चलते हैं तो वो हमारा बेंजीन रिंग जब जुड़ा होगा तो वो हम एरोमेटिक की कैटेगरी में उसको कैटेगराइज कर देंगे। ठीक है जी, ठीक है जी, समझ आ रही है सभी को, ग्रेट। अब जैसे कि मैंने आपको बोला, अब जैसे कि मैंने आपको बोला amines जो है हमारे, amines जो है हमारे ये दो प्रकार के होंगे। क्या क्या टाइप होगी मैम, ध्यान से सुनिएगा। पहला होगा एलिफैटिक अमाइन, पहला क्या होगा, एलिफैटिक अमाइन। दूसरा हमारा क्या होगा स्टूडेंट्स, दूसरा होगा जी एरोमेटिक अमाइन। दूसरा क्या होगा, एरोमेटिक अमाइन। एलिफैटिक अमाइन और एरोमेटिक AMINES के एग्जांपल दूंगी तो आपको खुद से समझ आएगा। एलिफैटिक में मैंने बोला आपका कोई भी आर ग्रुप जुड़ा हुआ है, कोई भी कार्बन की चेन जुड़ी हुई है, जैसे कि ये एग्जांपल ले लीजिए C H three, C H two, N H two. ठीक है जी, और एग्जाम्पल लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो C H three, N H two. ये क्या है, ये एलिफैटिक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अगर आप गौर दे, यहाँ आप गौर दे तो ये हमारा कौन सा ग्रुप जुड़ा हुआ है, दो कार्बन वाला कौन सा ग्रुप होता है, इथाइल ग्रुप है। ये कैसा ग्रुप है स्टूडेंट्स, ये इथाइल ग्रुप अटैच्ड है मैम। अच्छा, ये कौन सा ग्रुप जुड़ा हुआ है, एक कार्बन वाला, तो जी मैम यहाँ पर ये मिथाइल ग्रुप अटैच्ड है, मिथाइल ग्रुप हमारे नाइट्रोजन से अटैच्ड है, है ना जी, है ना। अब आगे देखो, यहाँ पर एरोमेटिक अमाइन की बात की जाएगी तो एरोमेटिक रिंग की बात की जाएगी, यानी कि मैं बेंजीन रिंग की यहाँ पर बात कर रही हूँ। तो मैं यहाँ पर अगर एक एग्जाम्पल लेना चाहूँ, ठीक है जी, जैसे मान लो एक ये एग्जाम्पल मैंने ले लिया। अब कई केसेस में पता क्या है, वो इस रिंग को एरोमेटिक रिंग भी डायरेक्टली लिख सकता है, ए आर करके ऐसे भी लिख सकता है, वो इसको ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकता है, तो घबरा मत जाना भैया, ये चीज अलग है, अरे ये चीज अलग नहीं है। उसने इस एरोमेटिक को इस तरह से लिख दिया, इस तरह से ड्रॉ कर दिया, ठीक है। <coughs> चलें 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 आगे। हाँ जी, जो पहली बार इस चैप्टर को पढ़ रहे हैं वो भी कवर कर लेंगे हम, बिल्कुल बिल्कुल आराम से कर रहे हैं और बिल्कुल बेसिक से कर रहे हैं, एंड तक जाएंगे, टेंशन ना लो। अगर नहीं पढ़ा पहले तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। क्लासिफिकेशन की बात की जाती है तो AMINES को स्टूडेंट्स हम क्लासिफाई करते हैं तीन मेन कैटेगरीज के अंदर। तीन मेन कैटेगरीज के अंदर इसकी क्लासिफिकेशन की जाएगी। जो सबसे पहला हमारी कैटेगरी होती है अमाइन की, उसे कहा जाता है प्राइमरी अमाइन। क्या बोला जाता है उसे? प्राइमरी अमाइन बोला जाता है। क्या कहा जाता है मैम? प्राइमरी अमाइन कहा जाता है। अच्छा, दूसरी कैटेगरी को क्या कहा जाता है मैम? दूसरी कैटेगरी को सेकेंडरी अमाइन कहा जाता है। क्या बोलते हैं जी? इसे बोलते हैं स्टूडेंट सेकेंडरी अमाइन। अच्छा मैम, तीसरी कैटेगरी को क्या कहते हैं? टर्शरी अमाइन कहते हैं। क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स? टर्शरी अमाइन बोलते हैं। चलिए इनमें बेसिक सा डिफरेंस समझने की कोशिश करते हैं, इनमें बेसिक सा डिफरेंस समझने की कोशिश करते हैं। हाँ जी, अभी हम स्ट्रक्चर पर भी आएंगे, घबराइए मत, सब कुछ करेंगे, एक एक करके सारे टॉपिक्स कवर करेंगे। तो पहले बात की जाती है जी प्राइमरी AMINES क्या होते हैं। प्राइमरी अमाइन को समझना क्या है, आपने सारा आपका रोल किसका है? अमोनिया का है जी। आपने क्या करना है, अगर आप इसमें से एक हाइड्रोजन एटम हटा देते हो और उसकी जगह पर एक आर ग्रुप लगा देते हो या एरोमेटिक ग्रुप लगा देते हो तो वो प्राइमरी अमाइन कहलाएगा। क्या बोला मैंने? मैंने बोला when, when one hydrogen atom, when one hydrogen atom is replaced by, is replaced by either, either R group, ठीक है जी, और एरोमेटिक ग्रुप या एरोमेटिक चेन, ठीक है, in ammonia, in ammonia it is referred as, it is referred as, referred as primary amine या फिर वन डिग्री अमाइन भी आप इसे कह सकते हैं, प्राइमरी अमाइन या फिर वन डिग्री अमाइन भी कह सकते हैं। हाँ जी, क्लियर हुआ सभी को? बेसिक सी डेफिनेशन क्लियर हुई? हाँ जी, वन हाइड्रोजन एटम को रिप्लेस करेंगे तो आपको मिल जाएगा। हाँ जी, अभी स्ट्रक्चर पे भी प्रोसीड करेंगे, स्ट्रक्चर पर भी करेंगे, ठीक है, ठीक है जी, ठीक है। अब देखना एग्जाम्पल्स लेंगे, एग्जाम्पल्स लीजिए मैम, इसका एग्जाम्पल देखो, बार बार सेम एग्जाम्पल्स लिख रहे हैं, कुछ का वो डिफरेंस नहीं है। देखो क्या है पहला एग्जाम्पल, मैं अब यहाँ पर जो एग्जाम्पल लेने जा रही हूँ वो प्राइमरी एलिफैटिक अमाइन का ले रही हूँ। पहले यहाँ पर मैं इसको दो कैटेगरीज में लिख देती हूँ, ये मेरा लिख रही हूँ यहाँ पर मैं प्राइमरी एलिफैटिक अमाइन का एग्जाम्पल। किसका जी? एलिफैटिक। अभी बताया ना मैंने, अमाइन दो तरह के होंगे, एलिफैटिक अमाइन होंगे, एरोमेटिक अमाइन होंगे। तो प्राइमरी एलिफैटिक अमाइन का यहाँ पर नाम लिखा जा रहा है, मतलब स्ट्रक्चर ड्रॉ किया जा रहा है। देखिए प्राइमरी एलिफैटिक अमाइन हमारा क्या होगा, ये होगा जी C H three N H two.
अच्छा मैम और एग्जाम्पल भी हो सकता है प्राइमरी का, बिल्कुल हो सकता है, जैसे कि C H three, C H two, N H two. अच्छा मैम और भी एग्जाम्पल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता है। हमने एक हाइड्रोजन एटम हटा करके आर ग्रुप ही तो लगाना है, तभी वो प्राइमरी एलिफैटिक कहलाएगा, क्योंकि हम एलिफैटिक ग्रुप लगा रहे हैं, है ना। अच्छा और एग्जाम्पल लिया जाए, अच्छा और ले लो, जैसे कि ma'am C H three, C H two, C H two, C H two, C H two, N H two, ये भी क्या प्राइमरी एलिफैटिक अमाइन है? बिल्कुल स्टूडेंट्स ये भी तो है। क्यों भाई मैम, कैसे है मैम, ये भी बता दीजिए। यहाँ पर देखिए ये एन एच टू है, एक हाइड्रोजन एटम आपने हटा करके इतना बड़ा ग्रुप लगा दिया। अब इस ग्रुप में कार्बन एटम गिन लो कितने हैं भाई मैम, एक है, दो है, तीन है, चार है, पांच है। पांच के लिए क्या वर्ड रूट होता है? पेंट यूज होता है। क्या यूज करते हैं? पेंट यूज करते हैं। तो ये पेंटाइल ग्रुप लगा दिया, लगा दिया। क्लियर हुआ? <coughs> हाँ जी क्लियर हुआ। तो ये हमारे क्या प्राइमरी एलिफैटिक अमाइन है। अच्छा जी मैम, इसी के अंदर मैम, अ, प्राइमरी एरोमेटिक, अ, अमाइन भी बता दीजिए, यहीं पे लिख लेते हैं, यहीं पर देखते हैं प्राइमरी, प्राइमरी एरोमेटिक अमाइन कैसे दिखेगा। प्राइमरी एरोमेटिक अमाइन क्या होगा? जब आपने एक हाइड्रोजन एटम हटाया और उसकी जगह पर एरोमेटिक रिंग लगा दी, जैसे कि मैम, जैसे कि मैम ये देखिए, इसे क्या बोलते हैं? इसका दूसरा नाम होता है एनिलिन। क्या बोलते हैं? इसका दूसरा नाम होता है एनिलिन। आगे जाकर आप देखेंगे इसका दूसरा नाम है एनिलिन। क्लियर हुआ? तो ये भी हमारा क्या है? प्राइमरी एरोमेटिक अमाइन है। क्या है जी ये? प्राइमरी एरोमेटिक अमाइन है। क्या बात है, वेरी गुड स्टूडेंट्स। चलो अब ये तो हो गया प्राइमरी वाला केस। अच्छा मैम अब सेकेंडरी वाला केस भी समझा दीजिए। चलिए सेकेंडरी अमाइन में क्या होगा? जब दो हाइड्रोजन एटम आप रिप्लेस कर रहे हो और उसकी जगह पर दो आर ग्रुप लगा रहे हो या दो एरोमेटिक चेन लगा रहे हो, तो जी वो सेकेंडरी अमाइन की कैटेगरी में आ जाएगा, है ना जी। हाँ जी देखो अब यहाँ क्या लिख रहे हैं हम, when two hydrogen atoms, when two hydrogen atom are replaced, are replaced either by, either by R group or by aromatic chain, ठीक है जी, तो वो सेकेंडरी अमाइन कहलाएंगे। अब इसके अंदर यहां पर ना हम एक वो कर लेते हैं, <coughs> सॉरी, चलो यहां पर अब हम इसके एग्जाम्पल्स देखते हैं। इसका एग्जाम्पल देखते हैं, सेकेंडरी, सेकेंडरी एलिफैटिक अमाइन का एग्जाम्पल देखते हैं। सबसे पहले सेकेंडरी एलिफैटिक अमाइन में क्या बोला मैंने भाई, तुमने दो हाइड्रोजन एटम हटाने और तुमने कोई भी आर ग्रुप लगा देना है। एग्जाम्पल देख लो भाई, एग्जाम्पल देख लो, जैसे कि C H three N H C H three. Ma'am और एग्जाम्पल दो, अच्छा और एग्जाम्पल ले लो, जैसे कि C H three C H two N H C H three. Clear हुआ? क्लियर हुआ? क्लियर हुआ? बहुत सही, बहुत सही, क्या बात है, क्या बात है। हाँ जी क्लियर हुआ, चलो चलो अब हम एक और इसी के अंदर केस ले लेते हैं, इसी में ही ये सेकेंडरी एलिफैटिक अमाइन है। अब हम यहाँ लेते हैं सेकेंडरी एरोमेटिक अमाइन। क्या लेते हैं जी यहाँ पर? सेकेंडरी एरोमेटिक अमाइन लेंगे, सेकेंडरी एरोमेटिक अमाइन लेंगे। सेकेंडरी एरोमेटिक अमाइन की बात करेंगे तो क्या करेंगे, दो हाइड्रोजन एटम हटाए, उसकी जगह पर आपने दो एरोमेटिक रिंग्स लगा दी। दो हाइड्रोजन एटम हटाए मैम और उसकी जगह पर क्या कर दिया, दो एरोमेटिक रिंग्स लगा दी, कुछ इस प्रकार से, कुछ इस प्रकार से। क्या सभी को क्लियर हुआ? क्या सभी को क्लियर हुआ? हाँ जी, very easy, yes it is easy, बहुत इजी है, देखो करोगे तो सब इजी है, है ना, बहुत सही। चलिए अब हम लास्ट देखते हैं इसके अंदर जो हमारे पास बचता है, that is हमारा टर्शरी वाला केस। कौन सा केस है मैम? अब हमारा टर्शरी वाला केस है, बहुत सिंपल है टर्शरी वाला भी, इसको ध्यान से गौर से समझते हैं। टर्शरी वाले केस में उसने आपको क्या बोला है, टर्शरी अमाइन क्या होगा जब हम कहेंगे when three hydrogen atoms, when three hydrogen atoms are replaced by, are replaced either by, either by R group, भाई तुम इसको आर ग्रुप से बदल दो तीनों को, या फिर आप क्या करेंगे जी, और बाय एरोमेटिक ग्रुप्स या एरोमेटिक चेन्स। एग्जाम्पल के तौर पर देखते हैं जी, एग्जाम्पल के तौर पर समझते हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल हम लेने लगे हैं, sorry, tertiary, tertiary aliphatic amine का। सबसे पहले किसका एग्जाम्पल लेंगे हम, टर्शरी एलिफैटिक अमाइन का लेंगे। क्या एग्जाम्पल होगा देखिए, बहुत सिंपल सी बात है। नाइट्रोजन, अब तीनों आपने हाइड्रोजन हटा दिए, मान लो मैंने ये केस ले लिया, ये केस किसका है, टर्शरी एलिफैटिक अमाइन का है। ये केस किसका है, टर्शरी एलिफैटिक अमाइन का है। हाँ जी मैम, पिछली स्लाइड का स्क्रीनशॉट नहीं लिया, कोई दिक्कत नहीं है, पहले अभी आप ये लिख लो, फिर पिछली स्लाइड भी कर दूंगी, उसका स्क्रीनशॉट भी ले लेना, है ना जी, है ना जी, हो जाएगा। <clears throat> Ma'am N H two group is attach to three R groups. अरे एन एच टू ग्रुप को तीन, तुम तीन आर ग्रुप से कैसे जोड़ोगे, आपने उसकी वैलेंसी को भी तो देखना है, क्या कर रहे हो। अरे क्या बात है, कई बच्चे तो, कई बच्चे तो यहाँ पे आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर कर रहे हैं, बहुत सही, बहुत बढ़िया, अभी आ रहे हैं उस टॉपिक पे भी आ रहे हैं। टर्शरी एलिफैटिक अमाइन लिख लिया। अच्छा अब टर्शरी एरोमेटिक अमाइन लिख दें, टर्शरी एरोमेटिक अमाइन लिख दें, बिल्कुल लिख दीजिए मैम। क्या होगा देखो, अब मैंने आपको क्या बोला था, आप इस पूरे चीज को ना ए आर भी लिख सकते हो, एक ही बात है, आपको देखने को मिलेगा। तो मैं यहाँ पे इसको ऐसे लिख दूं ए आर, फिर हमारे पास नाइट्रोजन, फिर यहाँ पे ए आर, फिर ए आर। तो आपको, आप इसको यहाँ ड्रॉ करके भी लिख सकते हैं, आप इसको यहाँ ड्रॉ करके भी लिख सकते हैं। आप लोगों के पास स्टूडेंट सिर्फ और सिर्फ तीस सेकंड है, इसका फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो, अ, ले लो फटाफट से, फटाफट से स्क्रीनशॉट इसका ले लीजिए ताकि हम आगे बढ़े, आगे बढ़े, चलें आगे, चलें आगे। <coughs> चलिए आगे चलते हैं, चलिए आगे देखते हैं। अच्छा, पिछली स्लाइड का स्क्रीनशॉट जिसने नहीं लिया वो भी ले लो, पिछली, अ, स्लाइड का स्क्रीनशॉट जिसने नहीं लिया वो भी ले लीजिए। बहुत सही, बहुत सही। चलो अब देखना स्टूडेंट्स, अब आता है स्ट्रक्चर ऑफ AMINES. अब आता है जी स्ट्रक्चर ऑफ AMINES. AMINES के स्ट्रक्चर की बात की जाए तो ध्यान से सभी बच्चे समझेंगे। हम बात कर रहे हैं जैसे मान लीजिए आर एन एच टू की, तो पहली बात तो इसकी हाइब्रिडाइजेशन बताइए क्या होगी, नाइट्रोजन की हाइब्रिडाइजेशन क्या होगी बताइए। हाइब्रिडाइजेशन देखने का बहुत सिंपल सा रूल मैंने आपको ये चीज समझाई है भी जब भी आप हाइब्रिडाइजेशन की बात करेंगे मैम, जब भी हम हाइब्रिडाइजेशन की बात करेंगे तो जी पाई बॉन्ड को तो काउंट नहीं करना है, तो मैम किसको काउंट करना है, तो स्टूडेंट सिग्मा बॉन्ड को काउंट करना है और जी लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को काउंट करना है। बहुत सिंपल सी कहानी है। सिग्मा बॉन्ड और लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को काउंट करोगे तो अगर आपका सम 4 आएगा तो हाइब्रिडाइजेशन sp3 होगी, अगर सम 3 आएगा तो हाइब्रिडाइजेशन sp2 होगी, अगर सम 2 आएगा तो हाइब्रिडाइजेशन जी sp हो जाएगी। हाँ जी, क्या बात है, अरे क्या बात है, वेरी गुड। अब यहाँ पर देखो नाइट्रोजन की बात की जाए, नाइट्रोजन के पास क्या है जी, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, और नाइट्रोजन कितने सिंगल बॉन्ड बना रहा है मैम, एक आर के साथ बना रहा है, दो हाइड्रोजन के साथ बना रहा है, तीन तो ये सिग्मा बॉन्ड यही बना रहा है और एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, और एक क्या है जी, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। क्या हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगी मैम, sp3 हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगी। क्यों? क्योंकि इसका सम कितना आया था, 4 आ गया, एक लोन पेयर और तीन सिंगल बॉन्ड्स। क्लियर है? क्लियर है। तो अगर sp3 हाइब्रिडाइजेशन है, sp3 हाइब्रिडाइजेशन है और यू शुड नो यहां पर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, जिसके कारण इसकी जो हमारी शेप होगी वो पिरामिडल शेप होगी। क्या होगी जी, इसकी शेप होगी पिरामिडल शेप। क्या शेप हो जाएगी, पिरामिडल हो जाएगी। आइए देखते हैं NCERT हमें क्या बता रही है। NCERT बोलती है लाइक अमोनिया, नाइट्रोजन एटम जो यहाँ AMINES में प्रेजेंट है वो ट्राइवेलेंट है और वो कैरी कर रहा है एक unshared pair of electrons. Nitrogen के जो ऑर्बिटल्स है इसकी वजह से उसकी हाइब्रिडाइजेशन sp3 हो जाती है, क्योंकि एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है और तीन वो सिंगल बॉन्ड बना रहा है, तो सम 4 हो गया, जिसकी वजह से उसकी ज्योमेट्री जो है वो पिरामिडल हो जाएगी। अब यहां पर इसका एंगल 109 डिग्री 28 मिनट्स होना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं होगा। ऐसा क्यों नहीं होगा स्टूडेंट्स? क्योंकि लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आने की वजह से लोन पेयर और बॉन्ड पेयर में होती है रिपल्शन, जिसकी वजह से इसका एंगल रिड्यूस होकर कितना हो जाएगा, 108 डिग्री हो जाएगा। ठीक है जी, क्लियर है? क्या बात है, क्या बात है। हाँ जी मैम, 3 डिग्री वालों के आईयूपीएसी नहीं, अभी आएंगे उस टॉपिक पे, आईयूपीएसी भी आएंगे। 109 डिग्री, अ, 28 मिनट्स ना होकर के 108 डिग्री हो जाएगा, due to lone pair and bond pair repulsion. Lone pair of electrons आने की वजह से जी वहां पर होगी रिपल्शन। चले आगे, चलिए आगे। अच्छा, अब हमारी बात भी आती है नॉमेनक्लेचर की। अरे इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर तुम कहते हो स्क्रीनशॉट नहीं लेने दिया। पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से। स्क्रीनशॉट ले लिया सभी ने? बता दो, ले लिया तो बता दो, ले लिया तो बता दो। चलें आगे, चलो आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? नॉमेनक्लेचर की बात कर रहे हैं। अब नॉमेनक्लेचर कैसे करते हैं? कॉमन नेम भी है इसके और हमारे पास आईयूपीएसी नेम भी है। पहले हम बात करने जा रहे हैं प्राइमरी अमाइन की। किसकी बात की जाएगी? प्राइमरी अमाइन की। किसकी बात करेंगे हम? मैम प्राइमरी अमाइन की बात करेंगे। अच्छा जी, प्राइमरी अमाइन की अगर बात हो रही है तो प्राइमरी अमाइन का एक जनरल एग्जाम्पल ले, जनरल एग्जाम्पल ले। मैम जनरल एग्जाम्पल क्या होगा? आर एन एच टू। जब तुमने एक हाइड्रोजन एटम अमोनिया से निकाल करके उसकी जगह पर आर ग्रुप लगा दिया तो जी वो प्राइमरी अमाइन होगा, तो जी वो प्राइमरी अमाइन होगा, है ना, है ना। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, यहाँ पर मैं आपसे कॉमन नेम भी पूछ रही हूँ और यहाँ से मैं आपसे आईयूपीएसी नेम भी पूछ रही हूँ। सबसे पहले अगर मैं आपसे पूछती हूँ भाई इसका कॉमन नेम बताओ, कॉमन नेम को मैं ऐसे सी एन से लिख रही हूँ और आईयूपीएसी नेम को तो ऑब्वियसली आईयूपीएसी ही लिख रही हूँ। कॉमन नेम क्या होगा? आर को क्या बोलते हैं सभी बच्चे? आर को क्या बोलते हैं मैम? आर को एल्काइल बोला जाता है, मानते हो? आर को क्या बोलते हैं? एल्काइल बोलते हैं। एन एच टू बेसिकली हमारे हम क्या बना रहे हैं? अमाइन बना रहे हैं। तो इसका कॉमन नेम क्या होगा? कॉमन नेम होगा जी एल्काइल अमाइन। कॉमन नेम है जी इसका alkyl amine, alkyl amine. IUPAC name ma'am कैसे बताना है? मैम कैसे बताना है? आईयूपीएसी नेम बताने का एक बहुत जनरल रूल है जो हर जगह वैलिड होता है। सेंटर मोस्ट पोजीशन पर वर्ड रूट लिखना है। तुम जहां बैठे हो तुमने उस कॉपी पे बीच में वर्ड रूट लिख देना है। वर्ड रूट की राइट हैंड साइड पर क्या लिखना है? ये राइट साइड होगी लेफ्ट होगी ना आपकी कॉपी की, राइट हैंड साइड पर आप लिखेंगे जी प्राइमरी सफिक्स, यानी कि वन डिग्री सफिक्स लिखेंगे। क्या लिखेंगे मैम? प्राइमरी सफिक्स लिखेंगे, यानी कि वन डिग्री सफिक्स। अच्छा जी, उसकी भी राइट हैंड साइड पर क्या लिखा जाएगा मैम? इसकी भी राइट हैंड साइड पर स्टूडेंट्स लिखा जाएगा सेकेंडरी सफिक्स। क्या लिखेंगे? सेकेंडरी सफिक्स, यानी कि टू डिग्री सफिक्स लिखेंगे। बहुत सही, बहुत सही। अच्छा, अब इसके लेफ्ट हैंड साइड पे क्या लिखेंगे? राइट हैंड साइड वाली कहानी तो तुमने कर लिया, उससे पहले की कहानी भी तो लिखेंगे। वर्ड रूट की लेफ्ट हैंड साइड पर मैम आएगा प्राइमरी प्रीफिक्स, यानी कि मैम आएगा यहाँ पर वन डिग्री प्रीफिक्स। क्या आएगा? वन डिग्री प्रीफिक्स आएगा। अच्छा, अब इसकी भी राइट, इसकी सॉरी इसकी भी लेफ्ट हैंड साइड पर क्या आएगा जी? सेकेंडरी प्रीफिक्स आएगा, टू डिग्री प्रीफिक्स आएगा। फटाफट से इसको समझिए, हर चैप्टर में हमने इसको किया, मुझे लगता है अब तुम्हें ये बहुत अच्छे से आ गया होगा, लेकिन कोई नया बच्चा है तो ध्यान से सुनिएगा। वर्ड रूट की मैं जब भी बात करूंगी तो वर्ड रूट में मैं हमेशा बोलूंगी भी तुम्हारे कितने कार्बन एटम्स की पेरेंट चेन है, जो मेन चेन जिसकी तुम नॉमेनक्लेचर कर रहे हो उसमें कितने कार्बन एटम प्रेजेंट है। भाई अगर उसमें एक कार्बन एटम है तो वर्ड रूट तुम मिथ करोगे, दो है तो इथ करोगे, तीन है तो प्रॉप करोगे, चार है तो ब्यूट करोगे, पांच है तो पेंट करोगे, छह है तो हेक्स करोगे, सात है तो हेप्ट करोगे, आठ है तो ऑक्ट करोगे। याद आया क्या सभी को? क्या सभी को याद आया? क्या सभी को याद आया बताइए, है ना? वर्ड रूट तो कर लेंगे। तो वर्ड रूट हमें क्या बताता है मैम? वर्ड रूट बताता है number of carbon atoms present in a parent chain, present in a parent chain. Clear हुआ? हाँ जी, ये कहानी तो सभी को याद होगी।
है ना, है ना। चलो अब यहाँ प्रा-, बात होती है प्राइमरी सफिक्स की। प्राइमरी सफिक्स किस लिए इस्तेमाल करते हैं? भी कार्बन कार्बन में कैसा बॉन्ड है। कार्बन कार्बन में अगर सिंगल बॉन्ड है तो एन लिखेंगे, डबल बॉन्ड है तो ईन लिखेंगे, ट्रिपल है तो आइन लिखेंगे। देखिए क्या बोला मैंने, मैंने कहा भाई अगर कार्बन कार्बन में सिंगल बॉन्ड है तो तुम लिखोगे एन, ए एन ई, अगर कार्बन में डबल बॉन्ड है तो तुम लिखोगे ईन, ई एन ई, और अगर कार्बन में ट्रिपल बॉन्ड है स्टूडेंट्स तो आप लिखेंगे आइन, वाई एन ई। ठीक है जी, वाइन, अ, आइन, वाई एन ई लिखेंगे। बहुत सही। अब आती है सेकेंडरी सफिक्स की बारी, जो कि तुम फंक्शनल ग्रुप के लिए लिखते हो। किसके लिए लिखते हो मैम? फंक्शनल ग्रुप के लिए लिखते हो। यहाँ कौन सा फंक्शनल ग्रुप है मैम? अमाइन है। तो मैं बता दूं इसके लिए अमाइन ही लिखा जाता है। क्या लिखते हैं इसके लिए? अमाइन ही लिखते हैं। क्या लिखते हैं मैम? अमाइन ही लिखते हैं। क्या लिखते हैं मैम? हाँ, इतना बेसिक, इतना बेसिक इसीलिए ताकि कोई नया बच्चा आए तो उसको दिक्कत ना आए भाई। ये सब पता है, पता है तो बहुत बड़ी बात है। अभी क्वेश्चन आने वाले हैं और अगर जवाब नहीं दिया तो देख लेना। ठीक है जी। प्राइमरी प्रीफिक्स की बात की जा रही है। प्राइमरी प्रीफिक्स में क्या होगा? बहुत सिंपल सी कहानी है। प्राइमरी प्रीफिक्स में अगर हम कहते हैं तो यहाँ पर हम ओपन चेन और क्लोज चेन की बात करते हैं। भाई अगर ओपन चेन है तो तुम कुछ भी नहीं यूज करोगे, क्लोज चेन है तो साइक्लो शब्द का इस्तेमाल किया जाएगा। पता है मैम, बहुत सही। चलो कोई बात नहीं, अब तो हो गया। क्लोज के लिए क्या आएगा? साइक्लो आएगा। अच्छा, सेकेंडरी प्रीफिक्स किसके लिए लिखते हैं? सेकेंडरी प्रीफिक्स किसके लिए लिखते हैं? सेकेंडरी प्रीफिक्स किसके लिए लिखते हैं? एक्स्ट्रा ग्रुप के लिए लिखते हैं, जूनियर मोस्ट फंक्शनल ग्रुप के लिए लिखते हैं, साइड चेन के लिए लिखते हैं, सब्स्टिट्यूएंट के लिए लिखते हैं। याद आया? याद आया? तो यहाँ पर क्या आएगा? एक्स्ट्रा ग्रुप के लिए लिखते हैं, साइड चेन के लिए लिखते हैं जी, और जूनियर मोस्ट फंक्शनल ग्रुप के लिए लिखते हैं। अब ये जूनियर मोस्ट सीनियर मोस्ट का क्या रोल है ma'am? Junior most senior most का क्या रोल है? एक क्वेश्चन कराऊँगी ना तुम्हें, उससे क्लियर होगा। अब ये क्वेश्चन आएगा तुम्हें उससे क्लियर होगा what is senior most functional group, what is junior most. Junior most को आप सेकेंडरी प्रीफिक्स की कैटेगरी में रखेंगे, सीनियर मोस्ट को आप सेकेंडरी सफिक्स की कैटेगरी में करेंगे। अभी एक प्रीवियस क्वेश्चन आएगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आएगा, अभी आपको दिखेगा। उससे पहले एक बार प्राइमरी अमाइन पे फिर से वापस आ जाते हैं भाई, यहाँ पर आ जाओ। इसका हम कर रहे थे, इसका हम कर रहे थे आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर। किसका कर रहे थे मैम? आर एन एच टू का कर रहे थे। अब मुझे एक बात बताइए, आर को आप क्या बोलते हो मैम? अल्क बोलते हैं। आर ग्रुप बेसिकली जो अल्क ग्रुप, जैसे कि मिथाइल है तो मिथ ग्रुप हो गया, इथ ग्रुप हो गया, प्रॉप हो गया, ब्यूट हो गया, है ना। तो यहाँ पर वर्ड रूट अगर मुझे इसका लिखना हो तो वर्ड रूट इस पे डिपेंड करेगा, कार्बन पे डिपेंड करेगा, है ना। यहाँ क्या आ जाएगा? अल्क आ जाएगा। अच्छा मुझे बताइए यहाँ पे प्राइमरी सफिक्स क्या होगा? कार्बन। कैसा बॉन्ड? देखो कोई बॉन्ड सिंगल बॉन्ड है, एन लगेगा मैम, ए एन ही लगेगा। अच्छा सेकेंडरी सफिक्स अभी बताया अमाइन लगेगा, अमाइन ए से शुरू हो रहा है, एल्केन ई से एंड हो रहा है, ए ई साथ में नहीं आएँगे क्योंकि दोनों वॉवल्स हैं, तो यहाँ से ये ई हट जाएगा, ई हट जाएगा, अल्कन अमाइन आ जाएगा। ये इसका क्या हो जाएगा? आईयूपीएसी नेम हो जाएगा। क्लियर है सभी को? क्लियर है सभी को? एग्जाम्पल दूँ फटाफट से, एग्जाम्पल दे। हाँ जी बिल्कुल एग्जाम्पल लेकर करेंगे, बिल्कुल एग्जाम्पल लेकर करेंगे। फटाफट से नॉमेनक्लेचर करते जाएँगे जिन जिन स्टूडेंट्स का हो जाएगा। C H three N H two, write in the comment section what is its common name and what will be its IUPAC name. Comment section के अंदर फटाफट लिखेंगे। आपके सामने मैंने जनरल बता दिया है, जनरल आपको क्लियर कर दिया है। चलिए एक और C H three C H two N H two, C H three C H two N H two, फटाफट से बता दो। अच्छा जी, और एग्जाम्पल ले लेते हैं, C H three C H two C H two N H two, तीन एग्जाम्पल काफी है। इनका common name IUPAC name, common name IUPAC name, फटाफट कमेंट सेक्शन में भर दो, भर डालो। देखते हैं कौन स्टूडेंट सही जवाब देते हैं। ऑलमोस्ट सभी सही जवाब दे रहे हैं। क्या बात है, ये एनर्जी जो है ना, ये मुझे बहुत सही लगती है, बहुत सही। ये लगता है भी तुम, हाँ तुम कर रहे हो, साथ साथ पढ़ रहे हो, बहुत सही, क्या बात है स्टूडेंट्स। चलो कॉमन नेम देखते हैं। कॉमन नेम क्या होगा? एल्काइल अमाइन होगा। यहाँ क्या है? यहाँ मिथाइल है मैम, तो कॉमन नेम हो जाएगा मैम मिथाइल अमाइन। क्या हो जाएगा मैम? मिथाइल अमाइन हो जाएगा। अच्छा भाई आईयूपीएसी नेम बता दो क्या होगा? आईयूपीएसी नेम क्या है? अल्कन अमाइन। क्या है? अल्कन अमाइन। और यहाँ अल्क क्या है? मिथन है, बेसिकली मिथ है ना, तो क्या नाम हो जाएगा? मिथन अमाइन। क्या हो जाएगा? मिथन अमाइन। ई मत लगाया ना, मैं पहले बता रही हूँ, कहीं तो मिथेन अमाइन लिखा हो, मिथेन अमाइन मत करके आना, ठीक है जी। क्या बात है स्टूडेंट्स, जो जो सही जवाब दे रहे हैं एक बार अपने लिए क्लैप कर दो। बहुत सही, बहुत सही। अभी और क्वेश्चन आएंगे, उनका जवाब भी देना है। चलिए इसको देखते हैं। यहाँ पर मैम कॉमन नेम क्या होगा? यहाँ पर मैम कॉमन नेम क्या होगा? फिर से वही बात, एल्काइल अमाइन है। यहाँ पर क्या है? दो ग्रुप के लिए है, तो दो के लिए क्या हो जाएगा? इथाइल अमाइन हो जाएगा। क्या हो जाएगा जी? इथाइल अमाइन हो जाएगा। अच्छा मैम आईयूपीएसी नेम बता दो फटाफट से, आईयूपीएसी नेम बता दो। यहाँ क्या होगा? अल्कन अमाइन, तो यहाँ क्या हो जाएगा? इथेनामाइन। क्या हो जाएगा मैम? इथेनामाइन हो जाएगा। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ। अच्छा इधर आ जाओ, यहाँ पर क्या है मैम? प्रॉप है, तीन कार्बन, प्रॉप है, प्रॉप, तो क्या हो जाएगा common name? Ma'am common name हो जाएगा प्रोपाइल अमाइन। क्या हो जाएगा? प्रोपाइल अमाइन हो जाएगा, प्रोपाइल अमाइन। अच्छा भाई फिर आईयूपीएसी नेम बता दो क्या हो जाएगा? मैम आईयूपीएसी नेम हो जाएगा प्रोपेनामाइन। क्या हो जाएगा? प्रोपेनामाइन हो जाएगा। हो जाएगा। चले आगे, चले आगे। अरे क्या बात है, वेरी गुड, वेरी गुड। अब ये तो सिंपल था, प्राइमरी था, सेकेंडरी पे चले। Everybody shall we proceed to the secondary amine category? फटाफट बता दो, फटाफट बता दो। मैम डर लग रहा है, क्वेश्चन नहीं सॉल्व हो रहे। अरे करेंगे तो क्वेश्चन सॉल्व भी होंगे, डरना नहीं है। डर गए तो फिर कहां से हो जाएगा काम? डरना तो है ही नहीं, डर तो डिक्शनरी में आना ही नहीं चाहिए वर्ड। चलो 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 चलो, अब बात करते हैं हम सेकेंडरी अमाइन की। सेकेंडरी अमाइन की, अरे तुम तो योद्धा हो स्टूडेंट सभी, डरना तो आपकी डिक्शनरी में नहीं होना चाहिए। अरे तुम डर को डराओ ना, है ना, डर को डराओ, डर से मत डरो। अब बात होती है सेकेंडरी अमाइन की। जब सेकेंडरी अमाइन की बात की जा रही है तो सेकेंडरी अमाइन क्या होता था भाई? जब तुम दो हाइड्रोजन एटम्स को आर ग्रुप से रिप्लेस करते थे तो वो आपका सेकेंडरी अमाइन होता था। जनरल केस लेकर के चलेंगे तो एन एच आर आर। अब मैम यहाँ पर मैम आर ग्रुप सेम भी हो सकता है, मैम आर ग्रुप अलग भी हो सकता है, बिल्कुल सही। मतलब मैम इसको हम दो कैटेगरीज में करेंगे, मतलब मैम इसको हम दो कैटेगरीज में क्लासिफाई करेंगे, है ना, करेंगे, बिल्कुल सही करेंगे। तो कैसे करेंगे मैम बता दो, बता दो। अच्छा मतलब यहाँ पर क्या होगा?
एक हमारा सिंपल होगा जहां पर आर ग्रुप दोनों सेम है, ठीक है जी, और एक हमारा केस क्या होगा, मिक्स्ड वाला होगा, जब एक तरफ तो आर ग्रुप लगा है और एक तरफ आर डैश ग्रुप लगा है, मतलब अलग ग्रुप लगा है, डिफरेंट ग्रुप लगा है, है ना, अलग ग्रुप लगा है, डिफरेंट ग्रुप लगा है। करे बता दो मैम, थोड़ा स्पीड में पढ़ाओ, आएंगे स्पीड में, पहले बेसिक तो समझ लो, अच्छे से समझ तो लो, बहुत अच्छा चैप्टर है, इजी चैप्टर है। हाँ जी, ये आपका सिंपल वाला केस है जी, आपका मिक्स्ड वाला केस है। सिंपल वाले केस में क्या है, नाइट्रोजन के इर्द गिर्द दोनों सेम ग्रुप लगे हैं, आर ग्रुप लगे हैं। मिक्स्ड वाले केस में नाइट्रोजन के एक तरफ तो आर ग्रुप लगे, लेकिन दूसरी तरफ आर डैश लगे, मतलब अलग अलग लगा रहे हो। एग्जाम्पल से समझे, एग्जाम्पल से समझे, एग्जाम्पल होगा मैम जैसे कि C H three N H C H three. अच्छा मैम मिक्स का एग्जाम्पल दे दो, मान लो भाई एक तरफ मैंने सी एच थ्री लगा दिया और दूसरी तरफ मैंने क्या लगा दिया, सी टू एच फाइव लगा दिया, दो कार्बन वाला लगा दिया, दो कार्बन वाला लगा दिया, कर लेंगे। अरे क्या बात है, तुम तो ग्रुप में, तुम तो कमेंट सेक्शन के अंदर लिखने लग गए, बहुत सही बहुत सही, करें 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 करें। चलिए आइए कॉमन नेम की बात करते हैं, कॉमन नेम की बात करते हैं। इस जनरल के लिए क्या कॉमन नेम होगा, कितने आर ग्रुप है, दो आर ग्रुप है। कितने आर ग्रुप है, दो आर ग्रुप है। आर ग्रुप को क्या कहते हैं, एल्काइल कहते हैं। क्या बोलते हैं, एल्काइल बोलते हैं। क्या नाम आ जाएगा मैम, डाई एल्काइल और अमाइन। क्या नाम हो जाएगा, डाई एल्काइल अमाइन हो जाएगा। अच्छा पिछले वाले केस में क्या था, एल्काइल अमाइन था ना, पिछले वाले केस में क्या नाम था, कॉमन नेम एल्काइल अमाइन। इसमें क्या हो जाएगा, डाई एल्काइल अमाइन। डाई क्यों यूज किया, अरे भाई दो बार है ना, दो बार आर ग्रुप है तो डाई लिखोगे ना, दो बार आर ग्रुप है ना तो डाई लिखोगे। क्लियर है, क्लियर है। अच्छा मैम इसका भी बता दो कॉमन नेम क्या होगा। अब मैम यहां पर भी क्या दो बार आर ग्रुप है, नहीं, यहाँ एक आर ग्रुप है तो एक आर डैश ग्रुप है, एक आर ग्रुप है तो दूसरा आर डैश ग्रुप है। तो मैम इसका नाम क्या होगा, इसको आप दो बार ही लिखोगे, एल्काइल एल्काइल अमाइन, दोनों ग्रुप्स को लिखोगे, एल्काइल एल्काइल अमाइन लिखेंगे। क्या लिखेंगे, एल्काइल लिखेंगे मैम, फिर लिखेंगे मैम एल्काइल और फिर मैम आएगा अमाइन। क्लियर हुआ, क्लियर हुआ? हाँ जी बता दो, बता दो, क्लियर हुआ? बहुत सही बहुत सही। चलो कॉमन नेम हो गया, आईयूपीएसी नेम बता दो मैम, आईयूपीएसी नेम क्या होगा मैम? अच्छा पिछले वाले का आईयूपीएसी नेम क्या था, पिछले वाले का आईयूपीएसी नेम बता दो ना भाई क्या था, बता दो ना भाई क्या था। पिछले वाले का था मैम अल्कनमाइन। क्या था, अल्कनमाइन। मतलब तुम जिस कार्बन एटम को पेरेंट चेन में इंक्लूड कर रहे हो उसका तो तुमने वर्ड रूट करके लिख दिया अल्कनमाइन। मतलब तुमने क्या किया, तुमने क्या किया, तुमने इस चीज को लिख दिया। अब ये एज ए एक्स्ट्रा ग्रुप है, एज ए एक्स्ट्रा ग्रुप है और ये नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ है, तो इसका नाम होगा एन एल्काइल अल्कनमाइन। क्या होगा, एन एल्काइल अल्कनमाइन। क्लियर है? हाँ जी, एन एल्काइल अल्कनमाइन।
मैम इस चैप्टर को खत्म होने में कितना टाइम लगेगा? अरे अभी तो शुरुआत की है। तुम लोग लर्निंग प्रोसेस पे फोकस क्यों नहीं करते? Rather than you are focusing भी भाई तुम्हें टॉपिक जल्दी जल्दी करवा दिया जाए, ऐसे नहीं करना, ऐसे नहीं करना। हाँ जी बता दीजिए फटाफट से, आईयूपीएसी हो जाएगा यहाँ पर। चलो अब यहाँ बात करते हैं हम किसकी, मिक्स्ड वाले की। मिक्स्ड वाले के केस में क्या होगा बताओ? मिक्स्ड वाले के केस में भी तो हम सेम ही तो लिखेंगे। जो आपका एल्काइल ग्रुप पेरेंट चेन के अंदर इंक्लूड हो रहा है उसको आप एज एन अल्कन अमाइन ही लिखेंगे, लेकिन जो एज ए एक्स्ट्रा ग्रुप यूज किया जा रहा है उसको तो आप प्रीफिक्स के तौर पर ही लिखोगे ना, उसको फिर प्रीफिक्स के तौर पर लिखोगे। हाँ जी बता दो फटाफट से। यहां पर भी क्या आ जाएगा मैम, एन एल्काइल अल्कन अमाइन। अब ना यहाँ एक खास बात समझना, यहां पर जो तुम यूज कर रहे हो एल्काइल शब्द का इस्तेमाल किया जा रहा है, ये बच्चों किसके लिए यूज किया जाएगा? ये किसके लिए यूज किया जाएगा? जो कार्बन एटम कम है। जिस वर्ड रूट में, जैसे आप क्या करते हो पेरेंट चेन देखते हो ना, तो पेरेंट चेन के लिए वर्ड रूट लिखते हो ना, यही तो कर रहे हो ना। तो ये जो है अल्क, ये मैक्सिमम कार्बन एटम वाले के लिए जहां पर कार्बन नंबर ज्यादा होंगे उसके लिए इस्तेमाल होगा, और ये जो एल्काइल ग्रुप है ये जहां पर कम होंगे, मिनिमम होंगे, लेस होंगे कार्बन एटम, उसके लिए इसका प्रयोग किया जाएगा, यूज किया जाएगा। बता दो फटाफट से कमेंट सेक्शन में, क्लियर है क्या सभी को ये? हाँ जी, हाँ जी बता दीजिए फटाफट से। हाँ जी लेस कार्बन एटम वाला। चलो अब आपके सामने दोनों एग्जाम्पल्स गिवन है, दोनों एग्जाम्पल्स का फटाफट से कॉमन नेम और आईयूपीएसी नेम लिख डालो फटाफट से। Write the common name and the IUPAC name in the comment section. Ma'am please repeat this one. कौन से वाला रिपीट करना है भाई, लिखो वहां पर कौन सा रिपीट करना है। <coughs> हाँ जी फटाफट से लिख दीजिए, फटाफट से लिख दीजिए। ओके लिखे इसका जवाब करें करें। चलिए आइए पहले देखिए इस वाले केस में क्या हो रहा है। आपके पास C H three C H three लगा है जिसको आप मिथाइल बोलते हो, दोनों ही सेम ग्रुप लगे हैं, तो दो है तो डाई लिखा जाएगा। यहाँ क्या नाम हो जाएगा, यहाँ क्या कॉमन नेम होगा मैम, इसका कॉमन नेम होगा मैम, यहाँ लिखते हैं एग्जाम्पल हम जो ले रहे हैं that is our C H three N H C H three है ना जी, यही ले रहे हैं ना जी। तो इसका कॉमन नेम क्या हो जाएगा मैम, ये हो जाएगा जी डाई मिथाइल अमाइन हो जाएगा, है ना, हो जाएगा, बहुत सही। अच्छा भाई इसका आईयूपीएसी नेम भी तो बता दो, क्या आईयूपीएसी नेम होगा? अब देखो मिथाइल मिथाइल है तो तुम कुछ भी लिख सकते हो, सीधा लिखोगे यहाँ पर क्या लिखोगे, एन मिथाइल मीथन अमाइन। क्लियर हुआ? बता दो फटाफट से। अच्छा क्या सभी का यही आ रहा है? बताओ फटाफट से, सभी का यही आ रहा है? क्या बात है, वेरी गुड। अच्छा अब देखना, यहाँ थोड़ा सा देखना, यहाँ गलती तुम कर जाओगे, मुझे पता है कई बच्चे नहीं भी करेंगे अगर जिन्होंने ये चीज मेंशन की है, इसको लिख लेना। कई बार क्या होता है कोई छोटी छोटी चीजें होती है जो आप अपनी लैंग्वेज में खुद से लिख सकते हैं। आपको हिंदी समझ आती है हिंदी में लिख लो, पंजाबी समझ आती है पंजाबी में लिख लो। नोट्स किसी ने नहीं खोल के देखने, नोट्स तुम्हारे लिए तुम बना रहे हो, उसको सजाने की जरूरत नहीं है। वहां पर जो इंपॉर्टेंट की पॉइंट है उसको सर्कल लगा लो, बॉक्स लगा लो, स्टार बना लो, जो तुम्हें लगता है वो कर लो।
लेकिन वो तुम्हें समझ आना चाहिए ताकि जब तुम नोटबुक रिवीजन के लिए खोल रहे हो ना तो ध्यान सबसे पहले वही जाए भी भाई ये नई चीज है जिसको मैंने पढ़ना है, है ना। अब यहाँ पर आए, चलो कॉमन नेम की बात करते हैं। कॉमन नेम मैंने क्या बोला, एल्काइल अल्काइल अमाइन है। यहाँ एल्काइल एल्काइल अमाइन अल्फाबेटिकली आप देखेंगे, अल्फाबेटिकली देखेंगे, यहाँ पर एक सी एच थ्री है, एक सी टू एच फाइव है। सी एच थ्री क्या हो जाएगा जी, ये मिथाइल हो जाएगा मैम, और ये हमारा क्या हो जाएगा, इथाइल हो जाएगा। ए बी सी डी के अकॉर्डिंगली ई पहले आएगा या एम पहले आएगा, ऑब्वियसली ई पहले आएगा, तो भाई पहले इसको लिखोगे ना तो क्या आ जाएगा मैम, यहाँ पर, यहाँ आ जाएगा इथाइल मिथाइल अमाइन आ जाएगा। हो जाएगा, हो जाएगा, कर लेंगे, इजी था। हाँ जी मैम, कैसे क्वेश्चंस आएंगे, प्रीवियस ईयर अभी आ जाएंगे, आप देख लीजिएगा, होने वाला है बस। आईयूपीएसी को देखें, आईयूपीएसी को देखें, आईयूपीएसी में मैंने आपको बोला एल्काइल में आपने कम कार्बन एटम वाले को रखना है, मतलब आप कम कार्बन एटम का है, या मिथाइल में एक है, इथाइल में दो है, कम वाले को रखेंगे। क्या आएगा यहाँ पर मैम, यहाँ आएगा एन मिथाइल मैम, फिर आएगा इथन, इथन अमाइन। कर लेंगे स्टूडेंट्स, फटाफट से बताओ, हो जाएगा, चले आगे। अरे बता दो, हो जाएगा तो आगे चलें। हाँ जी हो जाएगा, चले आगे, चले आगे, फटाफट बता दो, बता दो। अब ट्राई वाला केस ले लें, ट्राई वाला केस देख लें। क्वेश्चंस आ गए हैं बहुत सारे, लेकिन उससे पहले हम एक ट्राई यानी कि टर्शरी अमाइन वाला केस लेते हैं। अच्छा इसका स्क्रीनशॉट ले लो भाई, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से, टेक इट स्क्रीनशॉट। स्क्रीनशॉट ले लिया, स्क्रीनशॉट ले लिया, यस ग्रेट। चलो अब बारी आती है टर्शरी अमाइन की जी। किसकी बारी आती है मैम, टर्शरी अमाइन की बारी आती है। क्या है टर्शरी अमाइन भाई, जब तुमने तीन हाइड्रोजन एटम हटा दिए और इन तीनों की जगह पर तुमने कोई आर ग्रुप लगा दिया या एरोमेटिक ग्रुप लगा दिया तो वो टर्शरी अमाइन कहलाएगा। हाँ जी यही होता है, यही होता है। हाँ एन क्या है, एन नाइट्रोजन है भाई। अरे कैसे क्वेश्चन पूछ रहे हो, अमाइन चैप्टर पढ़ रहे हो, क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो। चलो चलो अब यहां देखना टर्शरी अमाइन के केस में क्या है। मान लीजिए हमारे पास ये है, मान लीजिए, सॉरी, मान लीजिए हमारे पास क्या है, ये है। कॉमन नेम क्या होगा, कॉमन नेम क्या होगा, कितने आर ग्रुप है भाई, तीन आर ग्रुप है। कितने आर ग्रुप है, तीन आर ग्रुप है, है ना। तो आप क्या लिखोगे, nitrogen comma nitrogen comma nitrogen, क्योंकि तीनों ही किससे जुड़े हैं, क्योंकि तीनों ही किससे जुड़े हैं स्टूडेंट्स, तीनों ही किससे जुड़े हैं, तीनों ग्रुप किससे जुड़े हैं भाई, नाइट्रोजन से जुड़े हैं ना मैम। तो nitrogen comma nitrogen comma nitrogen. Ma'am N कब यूज करते हैं, एन तब यूज करते हैं जब हमें ये बताना हो जो ग्रुप है ना वो नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ है, ये बताना भी तो जरूरी है, क्योंकि देखो आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर हम तो हमेशा कार्बन के केसेस लेकर चलते हैं ना, अब तुम नाइट्रोजन के रिस्पेक्ट में बताने लगे तो मेंशन भी तो करना जरूरी है ना, मीन नाइट्रोजन पर कोई ग्रुप जुड़ा हुआ है, है ना, है ना। तो यहाँ N comma N comma N का मतलब है ये आर ग्रुप जो है ये इस नाइट्रोजन पर, ये आर इस पर, ये आर इस पर, ये आर इस पर, तो तीन बार लिखा।
अब यहाँ पर क्या होगा मैम, किसका इस्तेमाल करेंगे? ट्राई का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि तीन बार है। क्या तीन बार है भाई? अल्काइल ग्रुप तीन बार है ना, एल्काइल ग्रुप तीन बार है ना, तो उसके बाद क्या आ जाएगा? अमाइन आ जाएगा। क्या नाम हो जाएगा? N comma N comma N tri alkyl amine. Clear हुआ? क्लियर हुआ, कर लेंगे, कर लेंगे। आईयूपीएसी नेम भी बताएं इसका, बता दे, चलो बता देते हैं। अब देखो फिर से वही बात, आईयूपीएसी नेम में क्या होगा? एक आर ग्रुप ही पेरेंट चेन में इंक्लूड हो पाएगा, हो पाएगा ना मैम। तो इसको मैम हम क्या बोल देंगे? अल्कन अमाइन एक वाले को। अब यहाँ, यहाँ पर क्या चीज है मैम, दो आर ग्रुप अभी भी जुड़े हुए हैं भाई, दो आर ग्रुप तो अभी भी प्रेजेंट है ना, तो दो आर ग्रुप किस पे प्रेजेंट है? नाइट्रोजन नाइट्रोजन पे, तो नाइट्रोजन कॉमा नाइट्रोजन फिर से लिखा जाएगा, नाइट्रोजन कॉमा नाइट्रोजन फिर से लिखा जाएगा। अब नाइट्रोजन नाइट्रोजन कॉमा नाइट्रोजन क्यों लिखा, मतलब दो आर ग्रुप है, दो है तो क्या लिखेंगे? डाई शब्द का इस्तेमाल करेंगे, और बाकी के ग्रुप को क्या बोलेंगे? एल्काइल बोलेंगे। तो क्या आईयूपीएसी नेम होगा? N comma N di alkyl alkan amine. Clear है? हाँ, पिछले वाले में आप नाइट्रोजन कॉमा नाइट्रोजन लिख सकते हो कॉमन नेम के अंदर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लिख सकते हैं आप। The best way मैंने आपको बता दिया है। हाँ जी, हाँ जी, चले चले आगे, चले आगे, बता दीजिए। अच्छा, एक और हमारा रह गया है, एक और कैटेगरी जो हमारी रह गई है, हाँ एक और कैटेगरी हमारी रह गई जिसे एलाइल अमाइन कहते हैं। क्या कहते हैं? एलाइल अमाइन। आइए देखिए, एलाइल अमाइन देखिए क्या होता है भाई। पहले एलाइलिक कार्बन ढूंढे। एलाइलिक कार्बन क्या होता है? ऐसा कार्बन जो फर्दर एक ऐसे कार्बन से जुड़ा है जो डबल बॉन्ड बना रहा है, तो वो कार्बन एलाइलिक कार्बन होगा। पहली चीज समझो, वो कार्बन कैसा होगा? एलाइलिक कार्बन होगा। ऐसा कार्बन जो एक ऐसे कार्बन से जुड़ा है जो डबल बॉन्ड बना रहा है, वो एलाइलिक कार्बन होगा। अब अगर उस एलाइलिक कार्बन पर NH2 जुड़ा है, नाइट्रोजन आ गया है जी, NH2 जुड़ा है, तो ये हमारा एलाइल अमाइन कहलाएगा। तो ये हमारा एलाइल अमाइन कहलाएगा। तो यहाँ पर इसकी सबकी वैलेंसी पूरी कर लेते हैं। इस कार्बन ने दो बॉन्ड बनाया, दो और बाकी है क्योंकि कार्बन चार बॉन्ड बनाता है, तो दो बाकी है तो हाइड्रोजन साथ बनाएगा। इस कार्बन को देखते हैं तो इसने देखो एक बॉन्ड इधर बनाया है, दो बॉन्ड इधर बनाया, एक हाइड्रोजन काफी है, पेंडिंग है। इसको मैं थोड़ा ढंग से यहाँ पे लिख देती हूँ। देखो मैंने क्या बोला, एक कार्बन ये जो फर्दर एक ऐसे कार्बन से जुड़ा है जो डबल बॉन्ड बना रहा है, और इसके ऊपर क्या लगा है, NH2 लगा है। तो ये इसने दो बॉन्ड बनाए हैं, दो बाकी हैं, इसने तीन बनाए, एक बाकी है, इसने दो बाकी है। तो ये हमारा स्ट्रक्चर हो जाएगा एलाइल अमाइन का, जिसमें से ये जो कार्बन है हमारा ये एलाइलिक, एलाइलिक कार्बन कहलाता है, जिसकी हाइब्रिडाइजेशन sp3 होती है, जिसकी हाइब्रिडाइजेशन sp3 होती है। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ? अरे क्या बात है। चलो अब हम ना एक क्वेश्चन करने जा रहे हैं, ये आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको दो फंक्शनल ग्रुप देखने को मिल रहे हैं, एक आपका एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप है और एक अमाइन फंक्शनल ग्रुप है। तो अभी जब मैं नॉमेनक्लेचर करा रही थी मैंने आपको बोला था एक सीनियर मोस्ट होता है, एक जूनियर मोस्ट फंक्शनल ग्रुप होता है, तो उसी पे बेस्ड एक क्वेश्चन लेकर आई हूँ, उसी पर बेस्ड एक क्वेश्चन लेकर आई हूँ। ये खुद से सॉल्व कीजिए फिर मैं बताती हूँ इसका सोल्यूशन। ये खुद से सॉल्व करिए फिर मैं बताती हूँ, खुद से सॉल्व करो फिर मैं बताती हूँ।
Write the IUPAC name of the following compounds. देखो जो जो तुम्हें डाउट्स हैं वो तुम्हारे क्वेश्चन में रिजॉल्व ऑटोमेटिकली हो जाएंगे, वो तुम्हारे क्वेश्चंस में रिजॉल्व ऑटोमेटिकली हो जाएंगे। पहले बताओ भाई, पहले बता दो इसका क्या होगा, इसका नाम बता दो क्या होगा। <coughs> अच्छा, अब किसी को अगर नहीं पता है तो अमाइन को अगर आप एज अ सेकेंडरी प्रीफिक्स की तरह यूज कर रहे हो तो आप अमाइनो लिखेंगे वहां पर, ठीक है जी। कोई सीनियोरिटी टेबल बताएगा? अरे सीनियोरिटी टेबल के अकॉर्डिंगली मैं बता देती हूँ, एल्डिहाइड पहले आता है, aldehyde will get the senior most position. अगर भाई इसको सीनियर मोस्ट पोजीशन दे रहे हो तो उसको एज अ सेकेंडरी सफिक्स लिखोगे तो ऑटोमेटिकली अमाइन को एज अ सेकेंडरी प्रीफिक्स लिखोगे। तो आइए लिख करते हैं इसकी नॉमेनक्लेचर। नॉमेनक्लेचर का जनरल रूल है, क्या रूल है मैम? वर्ड रूट है। वर्ड रूट की राइट हैंड साइड पर जी प्राइमरी सफिक्स है जी मैम, उसकी भी राइट हैंड साइड पर सेकेंडरी सफिक्स है। वर्ड रूट की लेफ्ट हैंड साइड पर मैम प्राइमरी प्रीफिक्स है, उसकी भी जी मैम लेफ्ट हैंड साइड पर सेकेंडरी प्रीफिक्स है। यही कहानी तो है, यही तो है, देखो क्या हो रहा है। वर्ड रूट के लिए कितने कार्बन एटम की पेरेंट चेन है, कितने कार्बन एटम की पेरेंट चेन है भाई? देखो इसको फर्स्ट प्रायोरिटी मिलेगी, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, यही होगा। सीएचओ को प्रायोरिटी मिलेगी, एल्डिहाइड को प्रायोरिटी मिलेगी। क्यों मिलेगी? क्योंकि वो सीनियर मोस्ट फंक्शनल ग्रुप है। अरे क्या बात है, तुमने तो कमेंट सेक्शन के अंदर ऑलरेडी आंसर लिख दिया है। देखते हैं किस बच्चे का करेक्ट होता है, देखते हैं किसका करेक्ट होता है। क्या बात है, वेरी गुड। वर्ड रूट की बात की जाए, चार कार्बन एटम के लिए क्या लिखेंगे मैम? ब्यूट लिखेंगे। अच्छा, प्राइमरी सफिक्स कार्बन कार्बन में कैसा बॉन्ड है? कार्बन कार्बन में तो मैम सिंगल बॉन्ड है, सिंगल बॉन्ड है तो क्या लिखेंगे मैम? एन लिखेंगे, है ना। सेकेंडरी सफिक्स, अब आता है secondary suffix, functional group senior most कौन सा है भाई? ये तुम्हारा सीनियर मोस्ट है, ये तुम्हारा सीनियर मोस्ट है। अगर ये सीनियर मोस्ट है तो इसको तुम एज अ सेकेंडरी सफिक्स के तौर पर लिखोगे। और एल्डिहाइड का सेकेंडरी सफिक्स होता है अल, ए एल होता है। और यहाँ एन एच टू जो है इसको तुम as a junior most functional group के जगह पर लिखोगे और ये as a secondary prefix use होगा, जो कि तुम्हारा क्या होगा? अमाइनो होगा। अब देखो ध्यान से, इसका अल लिखना है भाई, किस कार्बन एटम पर है? पहले पर है। ब्यूटेन ई से एंड हो रहा है, अल ए से स्टार्ट हो रहा है, तो ब्यूटेन का ई हट जाएगा, ब्यूटेन वन अल हो जाएगा। नंबर मेंशन करना जरूरी है, नंबर और अल्फाबेट के बीच में डैश आएगा, ध्यान रखना। नंबर और नंबर के बीच में कॉमा आएगा, गलती मत कराना वहां पर। चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब ये पिछले वाली कहानी होगी, प्राइमरी प्रीफिक्स कुछ होगा? नहीं होगा मैम, क्योंकि ये ओपन चेन कंपाउंड है। सेकेंडरी प्रीफिक्स कुछ होगा? होगा ना मैम, अभी तो बताया अमाइनो होगा। किस कार्बन पर है जी? थर्ड पर है, थ्री थर्ड पर है, तो क्या होगा? Three amino, three amino butane one al हो जाएगा। बता दो क्या बात है। ब्यूटेनल भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप अगर ब्यूटेनल लिखेंगे तो एग्जामिनर को पता भी भाई पहले कार्बन पर ही तो सी एच ओ लगा है तभी ब्यूटेनल लिखा गया है। राइट है मैम, क्या बात है, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही। चलो अगला क्वेश्चन, अगला प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप सभी के सामने है। क्या क्वेश्चन है ध्यान से देखिए। Draw the structure of prop two ene one amine, draw the structure of prop two ene one amine. दो मिनट लगाओ, फटाफट से ड्रॉ करो, फटाफट से ड्रॉ करो। हाँ जी ड्रॉ कर लो फटाफट से, करिए करिए, क्या जवाब आएगा इसका देखते हैं।
<clears throat> यहाँ पर तो एक ही फंक्शनल ग्रुप है, अमाइन ही है। चलो स्टार्ट करते हैं। देखो अब पहली बात ना, तुम्हें पता है एन इन आइन आ जाए तो वो तुम्हारा क्या होता है, प्राइमरी सफिक्स होता है ना। प्राइमरी सफिक्स से पहले क्या होता है मैम, वर्ड रूट होता है, तो ये क्या है, वर्ड रूट होगा। प्राइमरी सफिक्स के बाद क्या होता है जी, सेकेंडरी सफिक्स होता है। तो इस तरह से ना पहले इसको डिफरेंशिएट कर लो, इससे क्या होता है तुम्हारा ना क्वेश्चन गलत होने की संभावना खत्म हो जाती है, तुम बिल्कुल सही ड्रॉ करके आओगे। अगर तुम ऐसे कर लोगे तो थोड़ा ईजी हो जाता है। मैम एल्डिहाइड का कार्बन काउंट करना है? हाँ करना है, क्यों नहीं करना है, करना है ना भाई, प्रायोरिटी तो देनी है, देनी है। हाँ जी, हाँ जी, आइए यहाँ देखिए क्या होने वाला है। अब वो कहते हैं प्रॉप है वर्ड रूट, यानी कि कितने कार्बन है मैम, तीन कार्बन है, बहुत सही। अच्छा टू इन का मतलब क्या होगा, मैं हमेशा बताती हूँ, छोटा नंबर मेंशन करते हैं डबल बॉन्ड को बताने के लिए। मान लो मैं लिखती हूँ टू इन, इसका मतलब क्या है, सेकंड और थर्ड के बीच में डबल बॉन्ड है। मैं लिखती हूँ थ्री इन, इसका मतलब क्या है, थर्ड और फोर्थ के बीच में डबल बॉन्ड है। अगर मैं फाइव इन लिखती हूँ तो मतलब फाइव और सिक्स के बीच में डबल बॉन्ड है। अरे क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। तो देखो अब टू इन लिखा है मतलब सेकंड और थर्ड के बीच में डबल बॉन्ड है। अगर मेरा पहला कार्बन है जी, ये मेरा दूसरा कार्बन है, तीसरा है, तो दूसरे और तीसरे के बीच में क्या आ गया जी, डबल बॉन्ड आ गया। आगे देखो अब क्या लिखा है, वन अमाइन, यानी कि पहले पर क्या लगा है, NH2 लगा है। क्या लगा है, NH2 लगा है। अब सबकी वैलेंसी पूरी कर लेते हैं। इस कार्बन ने दो बॉन्ड बनाए, एक कार्बन चार बॉन्ड बनाते हैं, कितने बाकी, दो बाकी, तो किससे रिप्लेस हो जाएगा भाई, हाइड्रोजन आ जाएंगे ना दोनों। इस कार्बन ने एक बॉन्ड इधर, दो बॉन्ड इधर, तीन बॉन्ड बनाए, कितने बाकी, एक बाकी, क्योंकि चार बॉन्ड बनाने थे तो कितने हाइड्रोजन आ जाएंगे भाई, एक आ जाएगा। इस कार्बन ने दो बॉन्ड बनाए, कितने बाकी, दो बाकी, तो दो हाइड्रोजन आ जाएंगे। हो गया, स्ट्रक्चर ड्रॉ हो गया। अरे हो गया क्या, बता दो। बहुत सही। चलिए अगला, अगला, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, चलो चलो अगला क्वेश्चन है, draw the structure of N methyl ethanamine. Draw the structure of N N methyl ethanamine. Previous year question है ये भी, ये भी आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। फटाफट से बता दो भाई, फटाफट से बता दो क्या आएगा इसका जवाब। अरे फटाफट से बता दो, फटाफट से बता दो। पहली बात तो मैंने आपको बोला था ईथन अमाइन का मतलब क्या हुआ, ईथ का मतलब क्या हुआ, ये वर्ड रूट है। क्यों? क्योंकि यहाँ अन आ गया, अन मतलब एन इन आइन वाला, मतलब ये क्या है जी आपका, अरे मैंने वर्क लिख दिया सॉरी, <laughs> यहाँ वर्ड रूट आएगा, है ना जी, है ना जी। चलो ये वर्ड रूट है, ये प्राइमरी सफिक्स है जी मैम, ये सेकेंडरी सफिक्स आ गया, और ये क्या है, साइक्लो लिखा है, नहीं लिखा, तो ये हमारा क्या है मैम, सेकेंडरी प्रीफिक्स है। वर्ड रूट क्या है, इथ है मैम, मतलब यहाँ पर दो कार्बन एटम है। अच्छा इथन अमाइन का मतलब क्या है भाई, इस पे तुमने क्या लगा दिया, अब यहाँ नाइट्रोजन आ गया। एन मिथाइल का मतलब क्या है, नाइट्रोजन से भाई मिथाइल ग्रुप भी तो लगा है, मिथाइल ग्रुप भी तो लगा है। अब नाइट्रोजन के जब दोनों दोनों तरफ ग्रुप हो तो एक हाइड्रोजन अभी भी बाकी है, इसकी वैलेंसी पूरी करेंगे तो C H three C H two आ जाएगा। क्या सभी का क्लियर है? क्या यही आ रहा है, क्या यही आ रहा है, क्या यही आ रहा है? अरे क्या बात है, क्या बात है, बिल्कुल सही जवाब। चलिए लास्ट एक और क्वेश्चन करते हैं आईयूपीएसी पे, आईयूपीएसी को खत्म करते हैं। Write the IUPAC name NH2 CH2 CH2 CH double bond CH2। Last question of IUPAC nomenclature, फटाफट से बता दो, फिर हम मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन पे प्रोसीड करेंगे। फटाफट से बता दो, फिर हम मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे। एवरीबॉडी बता दो, बता दो, लास्ट क्वेश्चन है।
बताओ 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 बताओ, फटाफट बताओ। अच्छा अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो, तुमने नॉमेनक्लेचर नंबरिंग कहाँ से करनी है, बहुत मैटर करता है। नंबरिंग कहाँ से करनी है, बहुत मैटर करता है। फंक्शनल ग्रुप को प्रायोरिटी देनी है। किसको प्रायोरिटी? फंक्शनल ग्रुप को। किसको प्रायोरिटी? फंक्शनल ग्रुप को। तो भाई ये कार्बन पहला होगा जी, ये दूसरा होगा जी, ये तीसरा होगा, ये चौथा होगा। समझ रहे हो? समझ रहे हो? हाँ जी बोलो ना फटाफट। अच्छा चलो अब देखो, यहाँ वर्ड रूट क्या लिखेंगे मैम? चार कार्बन एटम के लिए मैम ब्यूट लिखेंगे। कार्बन कार्बन में कैसा बॉन्ड? कार्बन कार्बन में या डबल बॉन्ड। किनके बीच में मैम? थर्ड और फोर्थ के बीच में। छोटा नंबर कौन सा? तीसरा, तो छोटा नंबर मेंशन करेंगे। ब्यूट के बाद आएगा डैश, फिर आएगा थ्री, फिर आएगा डैश। अब कौन सा बॉन्ड है? डबल बॉन्ड है, तो क्या आएगा? ईन, ई एन ई ईन आ जाएगा। अच्छा सेकेंडरी सफिक्स क्या होगा? सेकेंडरी सफिक्स क्या है मैम? ये रहा ना अमाइन, एन एच टू, अमाइन है ना, अमाइन है, हाँ जी, अमाइन ए से स्टार्ट होता है, ईन ई से एंड हो रहा है, तो दो वॉवल साथ में नहीं आएंगे, ई हट जाएगा, फिर डैश लगेगा। वन पे क्या लगा है? अमाइन लगा है। क्या यही नॉमेनक्लेचर सभी ने किया है? क्या यही? अरे मेरी ना एक बात सुन लो, तुम लोग कमेंट सेक्शन के अंदर लिखते हो but three ene one amine, dash लगाया बीच में, गलती कर दोगे भाई, गलती कर दोगे। अच्छा अब एक बच्चा लिख रहा है but three E N E ene, फिर वन अमाइन। अरे ई एन ई ईन, ई से एंड हो रहा है, अमाइन ए से स्टार्ट हो रहा है, दो वॉवल साथ में कैसे आ रहे हैं भाई? और ब्यूट का बी भी छोटा लिखोगे, ब्यूट का बी भी छोटा लिखोगे, सब कुछ small letters, everything should be in small letters, clear everybody? गलती देखो ना, तुम्हारा आता हुआ क्वेश्चन तुम गलत कराओगे भाई, आता हुआ क्वेश्चन गलत कराओगे। ठीक है, ठीक है जी, चलें आगे, चलें आगे, चलें आगे। चलिए स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स, स्टार्ट करते हैं प्रिपरेशन ऑफ अमाइन से। अब हम amines को प्रिपेयर करने जा रहे हैं भाई। amines को कैसे बना सकते हो? डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स हैं, जिसमें से सबसे पहला मेथड है that is reduction of nitro compounds. आप नाइट्रो कंपाउंड्स की रिडक्शन से किस प्रकार से बना सकते हैं, ध्यान से समझेगा, ध्यान से समझेगा, बहुत ईजी चीज है, बहुत ईजी चीज है। बेसिकली ये आपका क्या है, एक तरह का नाइट्रो कंपाउंड है। ये आपके बेंजीन रिंग के ऊपर क्या लगा है, एन ओ टू लगा है। जब आप इसकी रिएक्शन स्टूडेंट्स करवाते हो विद निकल, प्लैटिनम या फिर पैलेडियम के साथ, किसके साथ, निकल, प्लैटिनम या पैलेडियम के साथ, तो हमें यहां से क्या देखने को मिलेगा, यहां इस बेंजीन रिंग के ऊपर जी कौन आ जाएगा, एन एच टू आ जाएगा। ये क्या हो जाएगा, ये एनिलिन हो जाएगा। और जो कि हमारा क्या होता है, जो कि हमारा स्टूडेंट्स होता है प्राइमरी, प्राइमरी एरोमेटिक अमाइन, जो कि क्या होता है, प्राइमरी एरोमेटिक अमाइन होता है मैम। क्या होता है मैम, प्राइमरी एरोमेटिक अमाइन होता है मैम। हाँ जी, प्राइमरी एरोमेटिक अमाइन होता है मैम। हाँ जी, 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 बता दो फटाफट से, चलो अब यहाँ पर देखिए वो यही चीज लिख रहा है, nitro compounds are reduced to amines by passing hydrogen gas in the presence of, यहाँ पर बेसिकली क्या हो रहा है, एच टू तो आकर के जुड़ रहा है, एच टू तो आकर के जुड़ रहा है। क्या हो रहा है, आप हाइड्रोजन गैस पास करवाते हो किसकी प्रेजेंस में, निकल की प्रेजेंस में, प्लैटिनम की प्रेजेंस में, पैलेडियम की प्रेजेंस में, या फिर बाय रिडक्शन विद मेटल्स भी करवा सकते हैं एसिडिक मीडियम में। समझे, समझे? देखो ये, ये रिएक्शन तुमने पहले से पढ़ी हुई है, अरे ये रिएक्शन तो तुमने पहले से करी है। अब पता है ये यही रिएक्शन तुम, यही रिएक्शन तुम स्टूडेंट्स S N plus H C L के साथ भी करवा सकते हो और F E plus H C L के साथ भी करा सकते हो। जब तुम इस रिएक्शन को, मतलब इसकी जगह पर तुम ये भी इस्तेमाल कर सकते हो, जब तुम F E plus H C L के साथ करवाते हो ना तो वो बेस्ट मेथड होगा। अभी आगे आने वाले क्वेश्चंस में भी तुम ये ऑब्जर्व करोगे, आपको क्या दिखेगा, आपको ये देखने को मिलेगा और वहां पर F E plus H C L लिखा होगा, तो डायरेक्टली आपने क्या करना है, उसको कन्वर्ट कर देना है, प्राइमरी एरोमेटिक अमाइन में कन्वर्ट हो जाएगा। प्राइमरी एरोमेटिक, हाँ जी, F E plus H C L भी करा सकते हैं, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, क्लियर है। चले आगे, चले आगे, इजी था ना, अरे बहुत इजी था मैम, बहुत इजी था। चलो अगला मेथड ऑफ प्रिपरेशन हमारा आता है अमोनोलाइसिस ऑफ एल्काइल हैलाइड। क्या आता है ma'am? Ammonolysis of alkyl halide. Alkyl halide क्या होता है भाई? एल्काइल का मतलब होता है मैम आर, हैलाइड का मतलब होता है एक्स। हैलाइड क्या होता है मैम? हेलोजन होता है, हेलोजन होता है। हेलोजन क्या होता है? फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, यही है ना, पढ़ा तो था, पढ़ा तो था। अच्छा अब देखो, अब देखो यहाँ क्या होने वाला है, तुमने क्या लिया, एल्काइल हैलाइड लिया, आर एक्स लिया। अब अमोनोलाइसिस करा रहे हो, मतलब क्या करा रहे हो मैम, अमोनिया यहाँ करके ऐड होने वाला है। अब अमोनिया के पास क्या होता है भाई, नाइट्रोजन के पास क्या होते हैं मैम, नाइट्रोजन पास होते हैं लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। क्या होते हैं नाइट्रोजन के पास स्टूडेंट्स, फटाफट बता दो। अरे क्या होते हैं नाइट्रोजन के पास ma'am, lone pair of electrons होते हैं। क्या होते हैं? लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, यही होता है। हाँ जी फटाफट बताओ। अच्छा और आर और एक्स में से मुझे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बारे में बताना, आर और एक्स में से इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस के बारे में बताना, किसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होगी, किसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होगी मैम, हेलोजन की। इस पे आएगा पार्शियल नेगेटिव चार्ज, इस पे आएगा पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। हेलोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का मतलब होता है the tendency to attract shared pair of electron towards itself. अब नाइट्रोजन के पास क्या है, नाइट्रोजन के पास है जी हमारे पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। मुझे बताना इलेक्ट्रॉन्स पर कैसा चार्ज होता है मैम, नेगेटिव चार्ज। नेगेटिव किसके पास जाएगा, क्या वो नेगेटिव के पास जाएगा या वो पॉजिटिव के पास जाएगा? मैम नेगेटिव तो जाएगा पॉजिटिव के पास। अब नेगेटिव तो मैम गया पॉजिटिव के पास, गया पॉजिटिव के पास, बिल्कुल गया मैम। क्या बनेगा यहाँ से, क्या बनेगा, देखो आर के पास कौन आकर के जुड़ गया, एन एच थ्री आकर के जुड़ गया, और साथ में क्या है, एक्स नेगेटिव है। अब नाइट्रोजन ने जब अपने लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इस आर को दिए, तो नाइट्रोजन ने जब इलेक्ट्रॉन्स दिए तो वो क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट। तो नाइट्रोजन पर कैसा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। क्या किसी को इसमें कोई डाउट है? नहीं है ना मैम, बिल्कुल नहीं है ना मैम। तो ये हमारा क्या हुआ, यहां से हमारा क्या बन गया जी, ये सॉल्ट बन गया। क्या बन गया, सॉल्ट बन गया। हाँ जी, यहां तक अगर किसी को कोई डाउट है तो बताइए। हाँ जी, एक्स की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होगी, बिल्कुल ज्यादा होगी, बिल्कुल सही, ज्यादा होगी। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे मैम, अब नेक्स्ट स्टेप में आएगा, अब यहां से मेन रिएक्शन स्टार्ट होने वाली है, यहां से मेन रिएक्शन स्टार्ट होगी। क्या स्टार्ट होगी मैम, क्या होने वाला है मैम, यहाँ पर ना अब इसकी रिएक्शन तुम एन ए ओ एच के साथ करवाओगे। किसके साथ रिएक्शन करवाएंगे जी, एन ए ओ एच के साथ रिएक्शन कराएंगे। NaOH में से Na पर कैसा चार्ज आता है मैम? पॉजिटिव। OH पर जी कैसे चार्ज आता है जी? नेगेटिव। क्या होता है? Na पर कैसा चार्ज आएगा? पॉजिटिव। OH पे क्या होता है? नेगेटिव। अब देखना ये Na positive इस X negative के साथ जुड़कर NaX बना लेगा, बिल्कुल बना लेगा। अब ना यहाँ पर ये जो हमारा सॉल्ट था, अगर मैं इसके NH3 लिखा है, इस NH3 को ऐसे लिख दूं, NH2H करके लिख दूं, लिख सकती हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ क्या होगा, यहाँ क्या होगा, यहाँ से ये Na positive X negative NaX बना गए, ये OH नेगेटिव इस हाइड्रोजन को यहाँ से ले जाएगा, ये इस हाइड्रोजन को H positive की फॉर्म में लेकर जब जाएगा तो यहाँ से वाटर बन जाएगा, और साथ ही साथ जो भी इसके इलेक्ट्रॉन्स थे वो कहाँ शिफ्ट हो जाएंगे? नाइट्रोजन पर शिफ्ट हो जाएंगे। Hydrogen as an H positive निकल गया भाई साहब, यहाँ से hydrogen as an H positive निकल गया, तो वो अपने इलेक्ट्रॉन्स नाइट्रोजन को देगा। भाई नाइट्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज था, पॉजिटिव के बाद जब नेगेटिव आएगा न्यूट्रल हो गया ना, क्या हो गया मैम? न्यूट्रल हो गया, मतलब चार्ज खत्म हो गया। क्या बचेगा पीछे? पीछे बच जाएगा मैम आर एन एच टू। ये क्या बन गया यहाँ से मैम? हमारा बन गया प्राइमरी अमाइन। क्या बन गया मैम हमारा यहाँ से? मैम यहाँ से हमारा प्राइमरी अमाइन की प्रोडक्शन हो गई, प्राइमरी अमाइन की प्रोडक्शन हो गई। ठीक है जी, ठीक है जी, चले आगे। अब ये रिएक्शन यहाँ तक सीमित नहीं है, ये रिएक्शन आगे कैरी ऑन हो सकती है। क्यों? अगर आप आर एक्स को एक्सेस में लेते हो, ध्यान से सुनना, अगर आप एल्काइल हैलाइड को एक्सेस में लेते हो ना, तो अब ये फिर से आगे प्रोसीड होगी। चलिए आगे कैसे होगी मैं वो भी समझा दूं। अब आपके पास क्या है? आर एन एच टू है। क्या है? आर एन एच टू है। यहाँ क्या है जी? आर एक्स है। एल्काइल हैलाइड के साथ ये रिएक्शन कराएंगे आर एन एच टू की, क्योंकि हमारा एल्काइल हैलाइड क्या है? एक्सेस में है, तो ये रिएक्शन आगे होगी। अब फिर से वही कहानी है मैम, नाइट्रोजन के पास है ma'am lone pair of electrons, R X में से एक्स होगा ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव, are होगा कम इलेक्ट्रोनेगेटिव, जिसके कारण एक्स पर आएगा पार्शियल नेगेटिव चार्ज, आर पर आएगा partial positive charge. Partial charges का मतलब यह है भी अभी आपका जो बॉन्ड है वो ब्रेक नहीं हुआ है, दोनों में इलेक्ट्रॉन शेयर हुए हैं, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बेसिस पे हमने उन पर चार्जेस लगा दिए। आगे देखो क्या है भाई, अब ये फिर से इलेक्ट्रॉन्स कहाँ जाएंगे? पॉजिटिव पर जाएंगे कि नेगेटिव पे? ऑब्वियसली मैम पॉजिटिव पर जाएंगे। जब ये यहाँ पर गए तो अब हमें क्या देखने को मिलेगा? आर एन एच टू था, एक एच मैं ऐसे दिखा देती हूँ आर एन एच टू का, और एक आर ग्रुप इस पे जाकर के जुड़ गया और एक्स नेगेटिव इसके साथ जुड़ जाएगा। फिर से वही कहानी, नाइट्रोजन ने अपने लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स दिए, जब नाइट्रोजन ने अपने इलेक्ट्रॉन्स दिए तो भाई उस पर वो क्या हो गया? इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, पॉजिटिव चार्ज आ गया। अब मैम क्या होगा? फिर से वही बात, NaOH आएगा। जब NaOH आया तो हमें पता है स्टूडेंट्स NaOH में से Na पे पॉजिटिव चार्ज, OH पे नेगेटिव, ये Na positive इस X negative के साथ जुड़कर NaX बनाएगा। हाँ जी मैम, और क्या होगा मैम? और ये होगा भी, ये OH नेगेटिव इस हाइड्रोजन को ले जाएगा, यहाँ से क्या बनाएगा? वाटर। अब जब ये इस हाइड्रोजन को लेकर के गया H positive की फॉर्म में, तो इस बॉन्ड के जो इलेक्ट्रॉन्स है वो कहाँ चले जाएंगे? नाइट्रोजन पर। नाइट्रोजन पर पहले से पॉजिटिव चार्ज था, अब उस पर एक नेगेटिव चार्ज भी आ जाएगा, जिसकी वजह से वो क्या हो जाएगा जी? न्यूट्रलाइज हो जाएगा। तो यहाँ से हमें क्या देखने को मिलेगा? आर एन एच आर देखने को मिलेगा, जो कि क्या बन गया मैम? जो कि क्या बन गया मैम? जो कि हमारा सेकेंडरी अमाइन बन गया।
बता दो, बता दो, क्लियर है? क्लियर है सभी को? क्लियर हुआ? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, क्लियर हुआ? हाँ जी, सेकेंडरी अमाइन बनेगा, बिल्कुल सही बनेगा। अब आगे मैम आगे चल सकते हैं? बिल्कुल। मैंने क्या बोला तुम्हें, एक्सेस में ले रहे हो तुम एल्काइल हेलाइड, तो इसको भाई आगे भी तो लेके जा सकते हो, आगे भी तो लेकर जा सकते हो, है ना। चलो आगे लेकर चलते हैं। अब हमारे पास क्या आया मैम, हमारे पास आर एक्स है फिर से एक्सेस में, और अब हमारे पास सेकेंडरी एल्काइल हेलाइड है, that is R N H R है। कहानी फिर से वही है मैम, नाइट्रोजन पास है लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो पार्शियल नेगेटिव, इसकी पार्शियल पॉजिटिव, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है, है ना, कम है। अब क्या होगा, नाइट्रोजन फिर से पॉजिटिव पर जाएगा, इलेक्ट्रॉन्स फिर से पॉजिटिव पर जाएंगे, भाई फिर से चले गए, नेगेटिव को पॉजिटिव की तलाश है तो पहुंच गया ना वहां पर। क्या हो जाएगा यहाँ पर, ये आर है, ये एन है, इसका एच एक बार ऊपर दिखा दो, ये आर है। अब कौन आकर के जुड़ा मैम, आर आकर के जुड़ा, और X negative as it is हो गया, एज इट इज हो गया, है ना, एज इट। अभी रिपीट कर देते हैं भाई, पहले देख तो लो, देख तो लो, है ना। अब क्या होगा, नाइट्रोजन ने अपने लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स दिए, दिए तो भाई वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया, तो पॉजिटिव चार्ज आ गया। अब कौन आएगा मैम, फिर से NaOH आ जाएगा, फिर से कौन आ गया जी, NaOH आ गया। अरे अगर फिर से NaOH आ गया तो Na पे पॉजिटिव, OH पे नेगेटिव, तो ये X नेगेटिव इस Na पॉजिटिव के साथ जुड़ करके NaX बना लेगा। हाँ जी मैम बना लेगा। अच्छा ये OH नेगेटिव इस H के साथ जुड़ करके वाटर बना लेगा। हाँ जी मैम बना लेगा। क्या बच जाएगा, जब ये H पॉजिटिव निकलेगा तो ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कहाँ जाएंगे, नाइट्रोजन पर जाएंगे, नाइट्रोजन पर जाएंगे। बोलो फटाफट, बोलो बोलो फटाफट बोलो क्या होगा। जब ये उस पे जाएगा तो आर एन आर और यहाँ क्या आ जाएगा आर। क्या बन गया यहाँ से, टर्शरी अमाइन बन गया। क्या बन गया मैम, टर्शरी अमाइन बन गया। तो ये क्या थी हमारी अमोनोलाइसिस थी बाय एल्काइल हेलाइड। ये क्या थी, अमोनोलाइसिस थी बाय एल्काइल हेलाइड। मैं फिर से रिपीट करने जा रही हूं, लेकिन मैं चाहती हूं भी आप सभी पहले इसको लिख लीजिए, एक बार आप सभी इसको लिख लीजिए, जिसको समझ नहीं आया उसको समझा देंगे दोबारा से, ठीक है जी, जिसको समझ नहीं आया दोबारा से समझा देंगे। लिख लिया? अरे लिख लिया, लिख लिया तो बता दो। हाँ जी रिपीट करते हैं, अरे अभी करते हैं, टेंशन क्यों लेते हो। चलो चलो भाई देख लो भाई क्या किया हमने। देखो अमोनोलाइसिस कर रहे हैं, अमोनिया की एडिशन करा रहे हैं, अमोनिया की एडिशन करा रहे हैं मैम। तो हमने NH3 लिया, NH3 लिया, एल्काइल हेलाइड RX के साथ किया। अब अमोनिया पे क्या है, नाइट्रोजन पर क्या है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है। इलेक्ट्रॉन्स को पॉजिटिव की तलाश है, नेगेटिव को पॉजिटिव की तलाश है। आरएक्स में से ज्यादा पॉजिटिव कौन होगा, नेगेटिव कौन सा होगा, पॉजिटिव कौन सा होगा। एक्स जो है वो इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो उस पर पार्शियल नेगेटिव चार्ज आएगा, आर इलेक्ट्रो पॉजिटिव है तो पॉजिटिव चार्ज आएगा। तो अब इसके लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को पॉजिटिव की तलाश थी, वहां गया। भाई कार्बन पांच बॉन्ड तो बनाता नहीं है ना, ये बॉन्ड ब्रेक भी तो होगा, ये अपने इलेक्ट्रॉन्स ले जाएगा ना, तो एक्स नेगेटिव की फॉर्म में आ गया।
अब नाइट्रोजन ने अपने इलेक्ट्रॉन्स दिए, भाई देखो मैं न्यूट्रल हूँ, मैं न्यूट्रल हूँ, मेरे पास पॉजिटिव नेगेटिव इक्वल अमाउंट में है, अगर मैं नेगेटिव चार्ज दे देती हूँ मेरे पास क्या बचेगा, पॉजिटिव बचेगा ना, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगी ना, इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई ना। तो यहाँ पर वही नाइट्रोजन के साथ हुआ, नाइट्रोजन पे क्या आ गया, पॉजिटिव चार्ज आ गया। अब आगे क्या करते हो तुम, एन ए ओ एच लेते हो, एन ए ओ एच का जो एन ए पॉजिटिव है वो किसके साथ जुड़ जाएगा, वो एन ए पॉजिटिव आपका, अ, एक्स के साथ जुड़ जाएगा, एन ए एक्स बना देगा, ठीक है जी। ऐसी ओ एच नेगेटिव इस एक हाइड्रोजन के साथ जुड़ करके वाटर बना देगा। और लास्ट में क्या होगा, जब ये एच पॉजिटिव की फॉर्म में निकलेगा ना तो ये इलेक्ट्रॉन्स नाइट्रोजन पर चले जाएंगे। अब नाइट्रोजन पास पहले पॉजिटिव था, नेगेटिव आ जाएगा, पॉजिटिव नेगेटिव न्यूट्रल बन गया, आर एन एच टू बन गया। यही प्रोसेस दोबारा रिपीट होगा, यही प्रोसेस दोबारा रिपीट होगा। तो लास्ट में हमारे पास क्या आ जाएगा, लास्ट में हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारे पास टर्शरी अमाइन आ जाएगा। क्लियर है everybody? Do let me know in the comment section, फटाफट से बता दो भाई अगर क्लियर है तो। अरे अगर क्लियर है तो बता दो। अच्छा अब रिएक्टिविटी ऑफ हेलोजन्स यहाँ पे मुझे ऑर्डर बताइए, ऑर्डर बता दो रिएक्टिविटी ऑफ हेलोजन्स का बताना। R I, R B I, R C L में से ज्यादा रिएक्टिव कौन होगा, बताओ, ज्यादा रिएक्टिव कौन होगा, फटाफट से बता दो भाई कौन होगा। आप यहाँ पर एल्काइल हेलाइड आर एक्स का इस्तेमाल कर रहे हो ना, ज्यादा रिएक्टिव कौन होगा, ज्यादा रिएक्टिव आर आई होगा, फिर आर बी आर, फिर आर सी एल। ऐसा क्यों? टॉप टू बॉटम जा रहे हो, top to bottom fluorine, chlorine, bromine, iodine, ऊपर से नीचे जा रहे हो, साइज क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। क्यों बढ़ रहा है? शेल्स बढ़ रहे हैं। नंबर ऑफ शेल्स बढ़ने की वजह से, साइज बढ़ने की वजह से एटम्स के बीच में दूरी बढ़ जाती है, दूरी बढ़ जाएगी। हम कर क्या रहे हैं, आर एक्स, आर एक्स में से एक्स को हटा रहे हैं ना, बॉन्ड को तोड़ रहे हैं ना। कौन सा बॉन्ड तोड़ना आसानी से आप बहुत इजीली तोड़ सकते हो। ऑब्वियसली जो दूर दूर है ना उसको तुम हल्का सा भी एनर्जी दोगे तो टूट जाएगा। जो बहुत ही पास है, जो ज्यादा अट्रैक्टेड है, जिसमें बहुत ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, उसको तुम्हें ज्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी बॉन्ड को ब्रेक करवाने के लिए। तो जो ऊपर वाले हैं उनका साइज छोटा है, वो पास में है, डिस्टेंस कम है, तो आपको ज्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी। जैसे जैसे आप नीचे आएंगे साइज बढ़ता जाएगा तो उनके बीच का डिस्टेंस बढ़ता जाएगा, तो कम एनर्जी भी दोगे तो टूट जाएगा। इस वजह से जो आर आई है उसकी रिएक्टिविटी ज्यादा होगी, फिर आर बी आर आएगा, फिर आर सी एल आएगा। कर लेंगे ना, कर लेंगे, बता दो फटाफट अगर कर लेंगे तो। अरे भाई हो जाएगा, चले आगे, अगर हो जाएगा तो आगे देखें, हो जाएगा तो आगे देखें, बता दो ना, कर लेंगे, चलिए ही बता दीजिए। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रिपरेशन मेथड है रिडक्शन ऑफ नाइट्राइल्स। नेक्स्ट क्या है? रिडक्शन ऑफ नाइट्राइल्स है। नेक्स्ट क्या है? रिडक्शन ऑफ नाइट्राइल है। हाँ जी, क्लीवेज ऑफ बॉन्ड उसमें इजी हो जाएगा। क्लीवेज ऑफ बॉन्ड जैसे जैसे नीचे आओगे नीचे वालों में इजी हो जाएगा इन कंपैरिजन टू ऊपर वाला। नाइट्राइल्स की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या होता है, आप लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ ये करवाते हैं। कैसे होगा? आपके पास होता है student R C N, R C triple bond N, ठीक है जी। ये नाइट्राइल ग्रुप जब आपका आर से जुड़ा हुआ है, आपने क्या करवाना है, यहाँ लेना है lithium aluminium hydride, L I A L H four का इस्तेमाल करना है। तो मैं आपको एक सिंपल सी टेक्निक यहाँ बताती हूँ, पता है क्या होने वाला है। सबसे पहले तो आप क्या करने वाले हो, बहुत सिंपल कहानी, एक बॉन्ड तोड़ रहे हो तो दोनों को एक एक हाइड्रोजन दे दो, दूसरा बॉन्ड तोड़ रहे हो तो भी एक एक हाइड्रोजन दे दो। क्या बन गया यहाँ से मैम, यहाँ से बन गया R C H two N H two.
इससे इजी कुछ होगा, इससे इजी कुछ होगा बता दो भाई, अगर इससे इजी कुछ होगा तो बता दो। अरे भाई बता दो, इससे इजी कुछ होगा। ये आपकी क्या होती है, फुल हाइड्रोजनेशन होती है, पूरी तरीके से हाइड्रोजनेशन होगी, पूरी तरीके से तुमने हाइड्रोजन ऐड कर दिया, पूरे तरीके से तुमने हाइड्रोजन ऐड कर दिया। भाई ये क्या है, ये फुल हाइड्रोजनेशन है, फुल हाइड्रोजिनेशन है। अच्छा अब तुम्हें एक रिएक्शन याद है, स्टीफन रिएक्शन याद है? स्टीफन रिएक्शन पढ़ी थी, क्या होता था मैम स्टीफन रिएक्शन में? एक रिएक्शन याद है स्टीफन रिएक्शन। स्टीफन रिएक्शन के अंदर हम किसका इस्तेमाल करते हैं भाई, S N C L two और मैम एच सी एल का इस्तेमाल करते हैं। अच्छा अगर तुम्हें स्टीफन रिएक्शन याद है तो स्टीफन रिएक्शन में क्या होता था, R C triple bond N है मान लो। स्टीफन रिएक्शन में पहले एक बॉन्ड टूटता है, दोनों को एक एक हाइड्रोजन दे देते हो आप। यहाँ से आपके पास क्या आता है, R C H double bond N H, ये आ जाता है। अब आगे आप इसकी ना हाइड्रोलिसिस कराते हैं जी, जब आप इसकी हाइड्रोलिसिस कराते हैं ना स्टीफन रिएक्शन में, तो पता क्या होता है, ये बॉन्ड ब्रेक होता है। क्या होता है, ये बॉन्ड ब्रेक होता है। यहाँ पर इसको आप एच टू है तो दो एच इसको देते हो, एक ओ इसको देते हो, जहां से यहाँ पे क्या बनेगा, आर सी एच ओ बन जाता है और अमोनिया रिलीज हो जाता है। यहाँ से एल्डिहाइड बन जाता है, यहाँ से एल्डिहाइड बन जाता है। तो यहाँ पर ये क्या है, जब आप स्टीफन रिएक्शन का इस्तेमाल कर रहे हो, हाँ जी बिल्कुल सही, स्टीफन रिएक्शन का इस्तेमाल कर रहे हो ना, तो आपको तो क्या चाहिए, आपको तो भाई अमाइन बनाना है, तो कैसे बनाओगे, इस रिएक्शन को यही रोक दो। यहाँ क्या होगी, पार्शियल हाइड्रोजनेशन। क्या हुई, पार्शियल हाइड्रोजनेशन, फुली हाइड्रोजनेशन नहीं हुई, पार्शियल हुई। मतलब अब आप नेक्स्ट स्टेप में क्या होगी, नेक्स्ट स्टेप में दोबारा इसको S N C L two के साथ और एच सी एल के साथ रिएक्ट कराओगे ताकि ये दूसरा बॉन्ड भी ब्रेक हो जाए और दोनों को हाइड्रोजन हाइड्रोजन मिल जाए। जब दोनों को हाइड्रोजन हाइड्रोजन मिलेंगे तो R C H two N H two बन जाएगा। इस रिएक्शन को ना करवा करके आपको इसको फर्दर दोबारा से S N C L two से रिएक्ट करवाना पड़ेगा, करवाना पड़ेगा। कर लेंगे? अरे बता दो भाई, कर लेंगे क्या, कर लेंगे, हो जाएगा। चले आगे, अरे बोलो चले आगे, फटाफट से बोल डालो, फटाफट से बोल डालो। ग्रेट ग्रेट, चले आगे, स्क्रीनशॉट ले लो इसका पहले। हाँ दो बार S N C L two use होगा, बिल्कुल सही, दो बार आप यूज करेंगे इसको, है ना। चले आगे, बहुत सही बच्चों। चलो अब आगे अगर हम देखते हैं तो नेक्स्ट हमारी जो आती है, एक सेकेंड, नेक्स्ट हमारी आती है that is reduction of amides. क्या आती है, रिडक्शन ऑफ अमाइड्स आती है। जब अमाइड्स की रिडक्शन करते हैं, what is amides now ma'am, it is basically R C double bond O N H two. ये क्या होता है जी, अमाइड होता है। इसकी रिएक्शन आप फिर से किसके साथ करवा रहे हो, lithium aluminium hydride L I A L H four के साथ करा रहे हो। तो यहाँ पर पता है क्या सिंपल सी कहानी है, आपका ये जो डबल बॉन्ड ओ है ना, ये हट जाता है और इसकी जगह पर दो हाइड्रोजन जुड़ जाते हैं कार्बन से। क्या मिलता है आपको यहाँ से, R C H two N H two मिल जाता है आपको, आपका अमाइन प्रोड्यूस मिलता है। तो देखिए अमाइड, ये क्या है हमारा अमाइड है, ये क्या है जी हमारा अमाइड है। अमाइड की जब आप रिडक्शन कराते हो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ तो क्या बनता है जी, अमाइन बनता है। क्या बनता है यहाँ पर स्टूडेंट्स, अमाइन बनता है। क्या बनता है, अमाइन बनता है। हाँ जी क्लियर हुआ, हाँ जी, अरे बोलो, हाँ जी सेम होता है, सेम होता है। आइए आइए आगे देखें, अरे बता दो भाई आगे देखें, अब इसका मैकेनिज्म देखें, चलो इसका मैकेनिज्म समझते हैं।
मैकेनिज्म ध्यान से देखना सभी स्टूडेंट्स इसका। अगर मैं मैकेनिज्म की बात करती हूँ तो सिंपल सी कहानी है, मेरे पास क्या है, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड है। देखो एल्यूमिनियम क्या करता है, तीन हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाता है। बेसिकली एल्यूमिनियम ने तीन हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाए, तो लिथियम क्या करता है, लिथियम की टेंडेंसी होती है भी वो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सके। जब लिथियम अपना एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन को देगा ना तो वो एच नेगेटिव बन जाएगा और लिथियम खुद क्या बन जाएगा, एल आई पॉजिटिव बन जाएगा। लिथियम की क्या टेंडेंसी है भी वो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है, तो उसने हाइड्रोजन को इलेक्ट्रॉन डोनेट किया और हाइड्राइड आयन बनाया। अब ये हाइड्राइड आयन इस एल्यूमिनियम पर जाकर के जुड़ जाता है और यहाँ से हमें लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड बनता है। कैसे? एल्यूमिनियम पे अब चार हाइड्रोजन आ गए और एक हाइड्रोजन पर था नेगेटिव चार्ज। इसके साथ कौन जुड़ा है? इसके साथ जुड़ा है एल आई पॉजिटिव। तो ये क्या है? लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड है। This is basically your lithium aluminium hydride. ये क्या है? लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड है, है ना। अब देखो, अब यहाँ पर पता क्या होता है, ये मैंने क्यों इस्तेमाल किया, ये इसलिए आपको बताने के लिए कि अब यहाँ पे ना हाइड्राइड आयन जो है ना वो जो है पार्टिसिपेट करेगा मैकेनिज्म के अंदर। कैसे, आइए समझते हैं, आइए समझते हैं, एक सेकेंड। हमारे पास क्या है स्टूडेंट्स, हमारे पास है ma'am R C double bond O N H two, amide है ना। अब यहाँ पर कौन आने वाला है जी, यहाँ पर आएगा जी एच नेगेटिव। कौन आएगा जी, हाइड्राइड आयन आएगा, जो कि लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड देता है। होगा क्या मैम, कार्बन और ऑक्सीजन में से मैम ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है। ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होने का मतलब क्या है, ऑक्सीजन के पास टेंडेंसी है भी वो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को अपने प्रति खींच सकता है। अब मुझे बताना, एच नेगेटिव पॉजिटिव पर जाएगा कि नेगेटिव पर जाएगा, पॉजिटिव पर जाएगा कि नेगेटिव पर जाएगा? बहुत सिंपल सी कहानी है स्टूडेंट्स, ये जाएगा पॉजिटिव पर। कहाँ जाएगा जी, पॉजिटिव पर। जब ये पॉजिटिव पर गया तो कार्बन क्या पांच बॉन्ड बना सकता है? नहीं, कार्बन चार बॉन्ड बनाएगा। मतलब ये जो डबल बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स है वो कहाँ चले जाएंगे जी, वो डबल बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स कहाँ चले जाएंगे, ऑक्सीजन पर चले जाएंगे। हमें यहाँ से क्या देखने को मिलेगा, आर सी, सी पर कौन जुड़ गया, हाइड्रोजन जुड़ गया। यहाँ क्या है, एन एच टू, यहाँ क्या आ जाएगा, सिंगल बॉन्ड, ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज। अब क्या था, L I A L H four था, अगर एक एच निकल गया क्या बचेगा हमारे पास, एल आई तो इज पॉजिटिव चार्ज, उसको तो हटा दो, क्या बचेगा, ए एल एच थ्री बचेगा, बिल्कुल बचेगा, A L H three positive बचेगा, बिल्कुल बचेगा। तो ए एल एच थ्री यहाँ पर जुड़ गया, ए एल एच थ्री यहाँ पर जुड़ गया, हाँ जी बिल्कुल सही, ऑक्सीजन पर जुड़ेगा। कहाँ जुड़ेगा मैम, ऑक्सीजन पर जुड़ेगा। कहाँ जुड़ेगा मैम, ऑक्सीजन पर जुड़ेगा। ठीक है, आगे देखिए, अब पता है यहाँ क्या होता है, नाइट्रोजन के पास क्या होता है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन कहाँ शिफ्ट होते हैं, ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट होते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर क्या होता है, यहाँ से ये जो इलेक्ट्रॉन्स है ये oxygen O negative A L three positive बन के यहाँ से निकल जाता है। जब ये यहाँ से निकल जाता है तो हमें यहाँ से क्या देखने को मिलता है, R C H double bond N H two, और यहाँ से हमारे पास क्या है, O negative A L H three. अब इस ए एल एच थ्री को मैं ओपन अप करके A L H two H लिख सकती हूँ, A L H two H लिख सकती हूँ, कुछ इस प्रकार से यहाँ लिख सकती हूँ, लिख सकती हूँ, बिल्कुल लिख सकती हूँ। अब होगा क्या, देखना होगा क्या, यहाँ पर बहुत सिंपल सी कहानी है। यहाँ से ये जो हमारा एच है ये यहाँ से निकलेगा, फिर से निकलेगा। अब ये एच कहाँ पर जाकर के अटैक करेगा, बहुत सिंपल सी कहानी है। ये एच फिर से हाइड्राइड आयन की फॉर्म में निकलेगा, कार्बन पे जाकर के अटैच करेगा, अटैक करेगा, कार्बन पांच बॉन्ड नहीं बना सकता, डबल बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा और यहाँ से हमें मिलेगा R C H two N H two. यहाँ से हमारे अमाइन की प्रोडक्शन हो गई। किसकी प्रोडक्शन हो गई, अमाइन की प्रोडक्शन हो गई। <clears throat> हाँ जी, हाँ जी, चले आगे। Everybody shall we proceed further, shall we proceed further, आगे चले, बताओ ना फटाफट आगे चले तो भाई हो गया तो आगे चलते हैं, नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। अगर ये कर लिया तो फटाफट बता दीजिए, आगे चले। <coughs> ओके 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 ओके, चलो अब हमारे पास आती है most important reaction Gabriel phthalimide synthesis. Most important Gabriel phthalimide synthesis. हाँ जी, गैब्रियल थैलामाइड सिंथेसिस में क्या होने वाला है, पहली चीज मैं बता दूं, ये सिर्फ और सिर्फ प्राइमरी AMINES प्रिपेयर करने के लिए इस्तेमाल की जाएगी, सिर्फ और सिर्फ प्राइमरी AMINES के लिए इस्तेमाल की जाएगी। आगे देखिए, थैलामाइड को आप ना, अब आपको जो NCERT में से देखने को मिलेगा वो थैलामाइड से देखने को मिलेगा, वहां से रिएक्शन होगी। लेकिन उससे पहले का स्टेप मैं एक बार आपको एक्सप्लेन करना चाहूंगी, उससे पहले का स्टेप एक बार एक्सप्लेन करती हूँ, ध्यान से देखो क्या होगा। आपके पास यहाँ ना थैलिक एसिड होगा, ये होगा, यहाँ पर लिखा होगा सी ओ ओ एच, यहाँ लिखा होगा सी ओ एच, ये होगा। आप इसको और कैसे लिख सकते हो, आप इसको थैलिक एसिड को ऐसे भी लिख सकते हो, C double bond O O H, एक ही बात है, हमने कार्बोक्सिलिक ग्रुप को इस तरह से ओपन अप करके लिख दिया। अब मैं पता है यहाँ क्या करने लगी हूँ, मैं इसकी रिएक्शन दो अमोनिया के साथ कराऊंगी। जब मैं इसकी रिएक्शन दो अमोनिया के साथ कराऊंगी स्टूडेंट्स, यहाँ पर ये दोनों ओ एच रिप्लेस हो जाएंगे एन एच टू से। क्या मिलेगा मुझे यहाँ से, मुझे यहाँ से क्या देखने को मिलेगा, यहाँ पर लगा है सी डबल बॉन्ड ओ और यहाँ आ जाएगा एन एच टू, यहाँ भी क्या आ जाएगा एन एच टू। अब नेक्स्ट स्टेप में देखो, NCERT से आपके इसके अगले स्टेप से कहानी स्टार्ट है। नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप में बहुत सिंपल सी कहानी है। जब आप इसको हीट करोगे ना तो एन एच थ्री निकल जाएगा, ये एन एच टू और एक इसका हाइड्रोजन निकाल दो, निकल जाएगा। आपको क्या देखने को मिलेगा, यहां से देखने को मिलेगा phthalimide, C double bond O, यहाँ क्या बचा एन एच बचा, और यहाँ क्या सी डबल बॉन्ड ओ और ये भी इस एन एच से जुड़ा है, ये क्या है थैलामाइड है। आपको NCERT यहां से दिखाएगा, NCERT में आपको यहां से देखने को मिलेगा, वो यहां से रिएक्शन स्टार्ट करेगा। उससे पहले की कहानी मैंने आपको यहाँ पे बता दी है, उससे पहले की कहानी मैंने आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर दी है। मैं चाहती हूँ इसको आप पहले लिख लो एक बारी, एक बार खुद से लिख लो, फिर तुम्हें दिक्कत नहीं आएगी, लिख लो। हाँ ये लिखना चाहते हो लिख सकते हो, थैलिक एसिड है ये, मैं थैलिक एसिड से आपको बता रही हूँ। मैंने क्या किया, थैलिक एसिड लिया, सी ओ एच ग्रुप लगे हुए थे तो मैंने इसको अमोनिया के साथ रिएक्ट कराया, तो O H O H group N H two N H two से रिप्लेस हो गए। फिर जब हमने हीट किया तो एक अमोनिया वहां से निकल गया, एक अमोनिया वहां से निकल गया। कर लेंगे ना आगे, बताऊं आगे क्या होगा नेक्स्ट स्टेप में। अब यहाँ से मेन आपको NCERT में देखने को मिलेगा। सबसे पहले आप इसकी रिएक्शन कराएंगे एन ए ओ एच के साथ। किसकी रिएक्शन, थैलामाइड की। भाई थैलामाइड बना रही हूँ दोबारा, थैलामाइड यही बनाते हैं। थैलामाइड क्या है ma'am, C double bond O N H C double bond O ऐसे हैं। इसकी रिएक्शन या तो आप NaOH के साथ करवाओ बच्चों, या आप KOH के साथ करवाओ। तो ध्यान देना NaOH या KOH के साथ कराओगे, इस पे Na पे पॉजिटिव, इस पे नेगेटिव, इस पे पॉजिटिव, इस पे negative. Let us take an example भी मैं KOH के साथ करा रही हूँ। मुझे पता है नाइट्रोजन पे नेगेटिव चार्ज, हाइड्रोजन पे पॉजिटिव। क्यों? क्योंकि नाइट्रोजन, नाइट्रोजन की क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है। नाइट्रोजन की क्या होगी जी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होगी। अब अगर नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो हमारा क्या होगा देखना, ये के पॉजिटिव इस नेगेटिव चार्ज पे जाएगा और ये पॉजिटिव इस नेगेटिव के साथ जुड़ेगा, OH नेगेटिव H पॉजिटिव के साथ जुड़कर, जुड़ करके वाटर बना देगा, ये के पॉजिटिव यहाँ चला जाएगा। क्या मिलेगा देखो, C डबल बॉन्ड O, यहाँ क्या है N नेगेटिव K पॉजिटिव, यहाँ क्या आ जाएगा C डबल बॉन्ड O, इस प्रकार से। तो यहाँ से हमारा सॉल्ट की प्रोडक्शन हो जाएगी। यहाँ क्या हो जाएगी, सॉल्ट की प्रोडक्शन हो जाएगी। कर लेंगे, इतना लिखो, अरे कर लेंगे तो लिख लो भाई, सॉल्ट की प्रोडक्शन हो जाएगी, सॉल्ट की प्रोडक्शन हो जाएगी। नेक्स्ट चीज देखिए, अब सेकंड टाइप पे हम इसकी रिएक्शन कराएँगे एल्काइल हैलाइड के साथ। पहला आपने इसकी NaOH के साथ करवाई, अब हम इसकी किसके साथ कराएँ, NaOH KOH के साथ करवाई, अब हम RX के साथ कराएँगे। आर पर कैसा चार्ज और एक्स पर कैसा, एक्स पर पार्शियल नेगेटिव, आर पर पार्शियल पॉजिटिव। अब फिर से वही बात, यहाँ पर ये के पॉजिटिव इस एक्स नेगेटिव के साथ जुड़कर के एक्स बना लेगा और यहाँ पे ये आर ग्रुप एन के साथ जुड़ जाएगा। क्या हो जाएगा मैम, ये आर ग्रुप भाई इस एन के साथ जाकर के जुड़ जाएगा, एन आर बन जाएगा, एन आर बन जाएगा, एन आर बन जाएगा। क्या क्लियर हुआ सभी को? फटाफट बता दो, फटाफट, अरे हो जाएगा क्या, बता दो, बता दो, बता दो, बता दो, फटाफट बता दो क्या हो जाएगा। अब यहाँ होगा, इसकी हाइड्रोलिसिस कराएँगे और KOH के साथ रिएक्ट कराएँगे। तो देखना जब आप ये रिएक्शन कराओगे क्या होगा, ये बॉन्ड ब्रेक होगा और ये बॉन्ड ब्रेक होगा। इसको मिलेगा H2 ऐड करवा रहे हो, इसको हाइड्रोजन मिलेगा तो इसको OH, इसको हाइड्रोजन मिलेगा तो इसको OH। हाइड्रोजन नाइट्रोजन को क्यों मिला, क्योंकि नाइट्रोजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। यहाँ से क्या बनेगा, आर एन एच टू बन गया। अरे भाई साहब यहाँ से आर एन एच टू बन गया और साथ में क्या बना, साथ में क्या बना, अब यहाँ से कार्बोक्सिलिक एसिड नहीं बनेगा, आप यहाँ KOH का इस्तेमाल कर रहे हो तो यहाँ से सॉल्ट बन जाएगा। क्या सॉल्ट बन जाएगा ma'am, C double bond O, O negative, K positive, C double bond O, O negative, K positive, ये हो जाएगा। तो यहाँ से आपकी प्राइमरी अमाइन की प्रोडक्शन हो गई। किसकी प्रोडक्शन हो गई, प्राइमरी अमाइन की प्रोडक्शन हो गई। हाँ H2 अगर आ देंगे फिर बहुत सही, बहुत सही, क्या बात है, कर लेंगे। फटाफट बता दो, फटाफट बता दो। ये आपकी थी गैब्रियल थैलामाइड रिएक्शन। चलिए अगली रिएक्शन पे चले, अगली चले भाई, अगर ये हो गई तो अगली पर चलते हैं, अगली पर चलते हैं। हाँ जी <coughs> चलिए अगली रिएक्शन आपके सामने आती है हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन। अगली रिएक्शन गैब्रियल थैलामाइड भी इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है। अब क्या आती है, Hofmann bromamide degradation reaction. Hofmann bromamide degradation reaction, degradation का मतलब क्या होगा भाई, जो तुम्हें फाइनल प्रोडक्ट मिलेगा ना उसमें एक कार्बन लेस होगा, ठीक है।
चलो देखिए क्या कहता है, Hofmann developed a method for the preparation of primary amines by treating an amide. अब इसमें भी तुम अमाइड लेने वाले हो, क्या लेने वाले हो ma'am? Amide, R C double bond O N H two लेने वाले हो। किसके साथ रिएक्शन करवाओगे मैम? ब्रोमीन के साथ रिएक्शन करवाएँगे। किसके साथ करवाएँगे? एक सेकेंड, ब्रोमीन के साथ करवाएँगे और किसके साथ कराएँगे? बी आर टू के साथ तो करवाओगे करवाओगे, साथ में आप एन ए ओ एच के साथ भी ये रिएक्शन करवाओगे। किसके साथ करवाओगे जी? एन ए ओ एच के साथ। कहानी ना बहुत सिंपल सी है, ये बीच वाला जो सी डबल बॉन्ड है हट जाएगा, क्या मिल जाएगा यहाँ से? आर एन एच टू मिल जाएगा। अब ये जो सी डबल बॉन्ड हटा है ये क्या करेगा? ये बना लेगा N A two C O three और क्या बनेगा यहाँ से जी? एन ए बी आर बन जाएगा और क्या बनेगा जी? वाटर लिबरेट हो जाएगा। सिंपल सी कहानी है, सी डबल बॉन्ड हट जाएगा, सी डबल बॉन्ड हट जाएगा और वहां पर क्या आ जाएगा? सीधा आर एन एच टू आ जाएगा। सीधा क्या आ जाएगा? आर एन एच टू आ जाएगा। कर लेंगे, कर लेंगे, अरे बता दो भाई कर लेंगे क्या? अरे बता दो भाई कर लेंगे क्या? हाँ जी, अरे फटाफट बताओ, कर लेंगे तो फटाफट बता दो। <coughs> हाँ जी, N A two C O three, N A two C O three, N A B R H two, बहुत सही, क्लियर है। अच्छा क्या रिपीट, अच्छा रिपीट इट, ओके। देखो बहुत सिंपल सी बात है, इसको हटा के आर एन एच टू हो जाएगा, जो एन ए है वो इस सी ओ टू के साथ रिएक्ट करके N A two C O three बना देगा, ठीक है जी, और एन ए बी आर और वाटर निकल जाएगा। कर लेंगे, कर लेंगे। लास्ट स्लाइड रिपीट कीजिए, पिछली वाली स्लाइड, पिछले वाले का मैकेनिज्म कह रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आइए चलो यहाँ पर देखो गैब्रियल थैलामाइड देख लीजिए, फिर से बता रही हूँ। गैब्रियल थैलामाइड में हमने क्या लिया? थैलिक एसिड लिया, बेंजीन रिंग के ऊपर सी ओ एच एडजेसेंट कार्बन पे लगे थे। अब इसके साथ मैंने इसको दो अमोनिया के साथ रिएक्ट कराया, तो जब मैंने कराया ओ एच ओ एच हट जाएगा, ये ओ एच ओ एच हट गया, दोनों पे एन एच टू आ गया। जब हम हीट करेंगे तो एक एन एच थ्री निकल जाएगा, जब एक एन एच थ्री निकल जाएगा तो यहाँ से थैलामाइड मिल गया। NCERT में आपको यहाँ से देखने को मिलेगा, बेंजीन रिंग पे C double bond O, N H C double bond O, ठीक है। अब यहाँ से इस रिएक्शन को आगे कर रही हूँ, तो मैंने अब NCERT में यहाँ से दो स्टेप में रिएक्शन है, पहले स्टेप में एन ए ओ एच और के ओ एच के साथ रिएक्ट कराओगे, दूसरे स्टेप में आप इसके आर एक्स के साथ कराओगे। पहले स्टेप की जब आप बात करते हो तो यहाँ N A positive, O negative, K positive, O H negative है, तो क्या होने वाला है, यहाँ एन पे नेगेटिव, एच पे पॉजिटिव है ना। अगर के ओ एच के साथ कराती हूँ तो के पॉजिटिव नेगेटिव की तलाश में जाएगा जो कि एन पे है, तो यहाँ से वो उसके साथ जुड़ गया, और ये ओ एच नेगेटिव एच पॉजिटिव को लेकर के वाटर बना लेगा, ये सॉल्ट बन गया। नेक्स्ट स्टेप में फिर से तुम आर एक्स की रिएक्शन करा रहे हो, आर एक्स की बात करते हैं तो हेलोजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है आर के कंपेरेटिव, उस पर नेगेटिव चार्ज, आर पे पॉजिटिव चार्ज। फिर से वही कहानी क्या होगी मैम, देखो ये के पॉजिटिव इस नेगेटिव के साथ जुड़ जाएगा, ये पॉजिटिव इस नेगेटिव के साथ जुड़ गया, जुड़ गया तो लास्ट में वाटर के साथ रिएक्शन कराएँगे, बॉन्ड को तोड़ेंगे, बॉन्ड को तोड़ेंगे, वाटर ऐड करवाएँगे। नाइट्रोजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो भाई साहब उसके पास हाइड्रोजन आएगा, और दूसरे वाले के पास क्या आएगा, OH आएगा, दूसरे वाले के पास क्या आ गया, OH आ गया। यहाँ से क्या बन गया, ये आर एन एच टू बच गया, और यहाँ से जब आप के ओ एच के साथ रिएक्ट करा रहे थे तो फिर से सॉल्ट बनेगा, कार्बोक्सिलिक एसिड नहीं बनेगा। क्लियर हुआ?
क्लियर हुआ? हाँ जी स्टूडेंट्स, चलिए फटाफट बता दो। अरे फटाफट बता दो, क्लियर हो गया क्या? क्लियर हो गया क्या? चलो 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 चलो। अब स्टूडेंट्स हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारी फिजिकल प्रॉपर्टीज। अब क्या स्टार्ट करने जा रहे हैं मैम? फिजिकल प्रॉपर्टीज स्टार्ट करने जा रहे हैं। करे करे फिजिकल प्रॉपर्टीज, फिजिकल प्रॉपर्टीज के बाद ब्रेक लेंगे, फिजिकल प्रॉपर्टीज के बाद ब्रेक लेंगे, प्लीज प्लीज प्लीज। चलो देखो फिजिकल प्रॉपर्टीज की बात करते हैं तो जो लोअर एलिफैटिक AMINES होते हैं, ये सिर्फ समझने वाली चीजें हैं, ये मैं हमेशा बोलती हूँ भाई, जो लोअर तुम्हारे ग्रुप्स होते हैं ना, लोअर वाले जिसमें कम कार्बन एटम होते हैं वो गैसियस होते हैं, फिर आएंगे लिक्विड स्टेट वाले, फिर आएंगे सॉलिड स्टेट वाले, ये कहानी होती है, ठीक है जी। तो यहाँ पर देखिए लोअर एलिफैटिक AMINES जो होते हैं वो जी वो गैसियस होते हैं, उनका fishy with fishy odour. Primary amines with three और मोर कार्बन एटम्स जो होते हैं वो लिक्विड होते हैं, और जो उनसे हायर वाले होते हैं जी वो क्या होते हैं, वो सॉलिड होते हैं। थैलिक एसिड में पी साइलेंट होता है, ठीक है जी, हाँ ठीक है जी, ग्रेट। अच्छा अब वो कहते हैं एनिलिन और दूसरे एराइल अमाइन की हम बात करते हैं ना, जो ये यूजुअली कलरलेस होते हैं, लेकिन जैसे ये ऑक्सीडाइज हो जाएंगे ना, जैसे ये क्या होंगे, एटमॉस्फेरिक ऑक्सीडेशन होगी ना, तो ये क्या हो जाएंगे, कलर हो जाएंगे, कलर्ड हो जाएंगे। वैसे ये कलरलेस होते हैं, वैसे ये कलरलेस होते हैं। क्लियर हुआ? बहुत सही। हाँ जी, कर्टियस रिएक्शन अभी बता देती हूँ, नहीं छोड़ा नहीं है, अभी बाकी है। चलो आगे देखिए, लोअर एलिफैटिक AMINES की बात करते हैं तो ये पानी में सॉल्युबल होते हैं, ठीक है जी, क्योंकि ये हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेते हैं। लेकिन जैसे जैसे आप नंबर ऑफ कार्बन एटम बढ़ाएंगे, अरे ये कहानी ना तुम्हें हर चैप्टर में देखने को मिलती है, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना। कहानी क्या है, कहानी इतनी सी है, जब कार्बन एटम्स कम होते हैं स्टूडेंट्स तो क्या होता है, वो बहुत इजीली पानी में घुल जाता है क्योंकि वो हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेते हैं। जैसे जैसे आप कार्बन एटम बढ़ाते हो, कार्बन एटम बढ़ाने का मतलब है हाइड्रोकार्बन पोर्शन बढ़ा रहे हो। हाइड्रोकार्बन पोर्शन बढ़ाने का मतलब क्या होता है, हाइड्रोफोबिक चीज बढ़ा रहे हो। हाइड्रोफोबिक मतलब पानी से डर, पानी से दूर रहेगा। अरे जितने ज्यादा कार्बन एटम करोगे उतने ज्यादा हाइड्रोकार्बन की चेन बढ़ेगी, उतना ज्यादा वो पानी से डरेगा, पानी में घुलेगा ही नहीं, तो सॉल्युबिलिटी घटेगी। तो ध्यान देना इस चीज को, हमेशा ध्यान रखना, हमेशा ध्यान रखना भी भाई, सॉल्युबिलिटी जो होती है, सॉल्युबिलिटी जो होती है वो इनवर्सली प्रोपोर्शन होती है नंबर ऑफ कार्बन एटम्स के। जैसे जैसे कार्बन एटम बढ़ गए तो तुम्हारी सॉल्युबिलिटी घटती चली जाएगी, सॉल्युबिलिटी घटती चली जाएगी। बायोमोलिक्यूल्स कल होगा स्टूडेंट्स, AMINES आज है, कल बायोमोलिक्यूल्स है। आगे देखिए स्टूडेंट्स, अब बात की गई है प्राइमरी और सेकेंडरी की AMINES की। प्राइमरी और सेकेंडरी अमाइन तो इंटरमोलिकुलर एसोसिएशन करते हैं हाइड्रोजन बॉन्डिंग के कारण, क्योंकि नाइट्रोजन के पास क्या होता है, एक में नाइट्रोजन होता है, एक मॉलिक्यूल का नाइट्रोजन दूसरे मॉलिक्यूल के हाइड्रोजन के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर लेता है। टर्शरी के केस में ऐसा नहीं होता, टर्शरी के केस में क्यों ऐसा नहीं होता, हाइड्रोजन नहीं है ना उसके पास। अच्छा अब यहाँ देखिए, ये जो इंटरमोलिकुलर एसोसिएशन है ये ज्यादातर किसमें होती है, प्राइमरी AMINES में होती है। क्यों? क्योंकि प्राइमरी AMINES में हमारे पास दो हाइड्रोजन एटम है, तो उसने यही लिखा है प्राइमरी में ज्यादा होती है in comparison to secondary amines, क्योंकि यहाँ पर दो हाइड्रोजन एटम है जबकि सेकेंडरी में एक ही हाइड्रोजन एटम होता है, जबकि सेकेंडरी में एक ही हाइड्रोजन एटम होता है। टर्शरी क्यों नहीं करता इंटरमोलिकुलर, क्योंकि उसके पास एक भी हाइड्रोजन एटम प्रेजेंट नहीं है। क्लियर हुआ? क्योंकि उसके पास एक भी हाइड्रोजन एटम प्रेजेंट नहीं है, इस वजह से वो नहीं करता, इस वजह से वो नहीं करता। अच्छा अब आपके सामने स्टूडेंट्स एक क्वेश्चन आ रहा है, ये क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। सबसे पहले तो क्वेश्चन है आप सभी के सामने, ये क्वेश्चन सॉल्व करेंगे फटाफट से।
क्वेश्चन क्या है? Arrange the following compounds in an increasing order of their solubility in water. Solubility in water, solubility in water, बताइए। अरे बता दो भाई क्या होगा इसका। ये क्या है? C six H five N H two है, मतलब ये ऐसा है, ठीक है जी। ये क्या है? एन एच पे क्या है? दोनों तरफ क्या लगे हैं? सी टू एच फाइव लगे हैं। और ये क्या है भाई? ये सिंपल है, C two H five N H two. तो अभी बताकर हटी हूँ, सॉल्युबिलिटी घटती है जब तुम कार्बन एटम बढ़ा देते हो, सॉल्युबिलिटी घटती है जब तुम कार्बन एटम बढ़ा देते हो। तो ऑर्डर हमारा ये होगा, ऑर्डर हमारा ये होगा। सबसे ज्यादा कौन सॉल्युबल मैम? सबसे ज्यादा कौन सॉल्युबल होगा? सबसे ज्यादा सॉल्युबल हमारा C two H five N H two होगा, क्योंकि यहाँ कार्बन एटम की संख्या कम है। आगे बढ़ते जाओगे तो हाइड्रोफोबिक रीजन बढ़ता जाएगा। क्लियर हुआ? अरे बता दो भाई, क्लियर हुआ तो बहुत सही। चलिए अब हम स्टूडेंट्स लेने लगे हैं एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद हम करेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज, और केमिकल प्रॉपर्टीज के बाद हम लास्ट टॉपिक डाइजोनियम सॉल्ट पढ़ेंगे, ठीक है जी। तो अब आप सभी के लिए ब्रेक है, एवरीबॉडी इट्स अ ब्रेक टाइम। चलो ब्रेक टाइम। हाँ जी, आप सभी के पास है दस मिनट का ब्रेक। दस मिनट के ब्रेक में आप कुछ खाना चाहते हैं आप खा के आ सकते हैं, फिर हम हमारा आगे का सेशन कंटिन्यू करेंगे। हमने half of the chapter complete कर लिया है, हाफ रह गया है, वो हम आगे कंटिन्यू करेंगे। क्लियर है? जाने से पहले कुछ लाइंस पढ़ के जाएँगे आप सभी के लिए, ठीक है जी। जाने से पहले दस मिनट का ब्रेक लेने से पहले कुछ लाइंस है, ध्यान से सुनना, अच्छे से सुनना, ठीक है जी। समस्याएँ हमारे जीवन में बिना किसी वजह के नहीं आती, समस्याएँ हमारे जीवन में बिना किसी वजह के नहीं आती, उनका आना एक इशारा है कि हमें अपने जीवन में कुछ बदलाव लाना है, ठीक है। तो अगर प्रॉब्लम्स आ रही है ना, तो वो भाई तुम्हें ना एक क्या कहते हैं, एक नोटिफिकेशन की तरह काम कर रही है, भी अपनी जिंदगी को संवार लो, ठीक है। तो प्रॉब्लम्स इसीलिए आती हैं भी अपनी जिंदगी को बेहतर बना लो, इसलिए नहीं आती है भी तुम गिरी जाओ और घबराई जाओ और डर जाओ भाई प्रॉब्लम आ गई। अरे नहीं नहीं नहीं, प्रॉब्लम भगवान जी एक नोटिफिकेशन की तरह भेजते हैं भी बेटा अपनी जिंदगी को संवार लीजिए, ठीक है जी, ठीक है जी। चलो अब आप सभी के लिए दस मिनट का ब्रेक स्टार्ट होता है। दस मिनट के बाद हम यहीं से कंटिन्यू करेंगे, केमिकल प्रॉपर्टीज कवर करके हम डाइजोनियम सॉल्ट वाला टॉपिक एंड करके चैप्टर को फिनिश कर डालेंगे। चलिए सो मिलते हैं स्टूडेंट्स दस मिनट के ब्रेक के बाद।
हाँ जी स्टूडेंट्स आ जाइए फटाफट से, एवरीबडी फटाफट से ज्वाइन कर लो, वापस से स्टार्ट करने लगे हैं हम, आगे कंटिन्यू करते हैं। ब्रेक खत्म हो चुका है आप सभी का, करें स्टार्ट एवरीबडी, आ जाओ फटाफट से स्टार्ट करते हैं। हाँ जी जय माता दी, आ जाइए। हाय मैम, हेलो हेलो। चलो यहाँ तक क्लियर हो गया आप सभी को? फिजिकल प्रॉपर्टीज तक किसी को कोई डाउट तो नहीं होगा, आप अच्छे से कर लेंगे, है ना। चलिए तो स्टूडेंट्स अब एक और क्वेश्चन देखते हैं। ये बेसिसिटी वाला तो अभी हम केमिकल प्रॉपर्टीज के बाद देखेंगे। चलो केमिकल प्रॉपर्टी से स्टार्ट करते हैं अब हम, है ना, फिर केमिकल प्रॉपर्टीज के क्वेश्चन करेंगे। केमिकल प्रॉपर्टी से स्टार्ट करें क्या? अरे बता दो फटाफट से, रेडी है सभी? क्या सभी रेडी हैं भाई? अरे बता दो क्या सभी रेडी हैं? एवरीबडी रेडी हो? अरे रेडी हो क्या? हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी। चलिए तो स्टूडेंट्स अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं with chemical properties with respect to amines. Chemical properties की अगर मैं बात करती हूँ तो सबसे पहली केमिकल प्रॉपर्टी जो हम देखेंगे वो बेसिक कैरेक्टर देखेंगे। कौन सी देखेंगे जी? Basic character. हाँ जी हाँ जी, फटाफट से ज्वाइन हो जाओ। यस यस, बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, इसी पे बेस्ड क्वेश्चन भी दिखाऊंगी तुम्हें अभी, इसी पे बेस्ड क्वेश्चन भी दिखाऊंगी। अब पता क्या होता है, देखो AMINES की बात करते हैं ना तो नाइट्रोजन के पास ना दो टेंडेंसी है। वो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन किसको दे रहा है? अगर वो lone pair of electron H positive को दे रहा है ना तो वो जी बेस की तरह काम करेगा, है ना जी। और अगर वो किसको दे रहा है, कार्बन को डोनेट कर रहा है ना, तो वो किसकी तरह काम करेगा, न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा। तो सबसे पहले जो हम देखने जा रहे हैं वो हम ये देखने जा रहे हैं भी नाइट्रोजन जब अपने lone pair of electrons hydrogen को दे रहा है, एच पॉजिटिव को दे रहा है, ठीक है, ओके, चलो अब देखना, बेसिक कैरेक्टर की बात की जा रही है AMINES के रिस्पेक्ट में, तो मैंने आपको बोला नाइट्रोजन की बात करेंगे हम। हमारा अमाइन क्या है, आर एन एच टू है, जनरल केस ले रहे हैं। अब मुझे इसके lone pair of electrons hydrogen को अगर डोनेट करवाने हैं स्टूडेंट्स, तो मैं यहाँ पर क्या लेने लगी हूँ, हाइड्रोजन हैलाइड, एच एक्स का इस्तेमाल करूंगी। किसका इस्तेमाल करूंगी, एच एक्स का। अब मुझे बताना हेलोजन और हाइड्रोजन के रिस्पेक्ट में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जी किसकी ज्यादा होगी? ऑब्वियसली हेलोजन की होगी, क्योंकि electronegativity is what, it is the tendency, हाँ जी, to attract shared pair of electron towards itself. तो क्या होगा, इस पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज, इस पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। नाइट्रोजन के पास क्या है जी, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है। अरे अब इसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, मैंने अभी क्या बोला, इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिवली चार्ज स्पीशीज है, पॉजिटिव की तलाश में जाएंगे। पॉजिटिव यहाँ का एच पॉजिटिव, जब नाइट्रोजन अपने lone pair of electrons H positive को देगा जी, तो वो किसकी तरह काम करेगा, वो एज अ बेस की तरह बिहेव करेगा। अब इसने अपने इलेक्ट्रॉन्स किसको दिए, हाइड्रोजन को दिए, तो किसकी तरह काम करेगा, एज अ बेस की तरह काम करेगा। क्या होगा, जब बेस देखो एक एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो सॉल्ट की प्रोडक्शन होती है। यहां से क्या बनेगा, यहां से बनेगा R N H three positive, क्योंकि हाइड्रो, अब देखो क्या होगा, नाइट्रोजन ने अपने क्या किए भाई, lone pair of electrons donate कर दिए। अब मैं देखो मेरे पास क्या है, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों इक्वल चार्जेस है। अगर नेगेटिव चार्ज चला जाएगा तो मेरे पास क्या बचेगा, पॉजिटिव चार्ज बचेगा। वही यहाँ पर हुआ, नाइट्रोजन पर कैसा चार्ज आएगा, पॉजिटिव आएगा। क्यों आएगा, क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया है। Ma'am I have a doubt why H X is use, because I am explaining basicity का ऑर्डर इधर, और यहाँ पर बेसिसिटी अभी बोलकर हटी हूँ। जब लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आप हाइड्रोजन को डोनेट करेंगे then it is acting as a base. जब कार्बन को देंगे तो जी न्यूक्लियोफाइल का केस होगा, आगे देखोगे, आगे देखोगे यही चीज, ठीक है। अब देखना यहाँ क्या होगा, ये क्या है N H three positive, nitrogen पर पॉजिटिव चार्ज क्यों आया ये मैं समझा रही थी, मैंने इसका रीजन आपको ये दिया है। नाइट्रोजन ने अपने इलेक्ट्रॉन्स डोनेट करे हैं, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया है, तो खुद पर कैसा चार्ज लाएगा जी भाई, वो पॉजिटिव लाएगा। साथ में क्या लगा होगा, एक्स नेगेटिव। तो ये यहां से हमारा क्या बन गया जी, सॉल्ट बन गया। ये किसकी प्रोडक्शन हुई जी, सॉल्ट की प्रोडक्शन हुई। इसमें तो किसी को कोई डाउट नहीं होगा ना। हाँ जी ये तो कर लेंगे, अरे बता दो भाई, कर लेंगे क्या, हो जाएगा ना। अच्छा अब मुझे एक ना बात बताना, जब हम इसकी रिएक्शन, जब हम इसकी रिएक्शन किसके साथ करवाते हैं, मान लो हमारे पास क्या आया N H three positive X negative, इसकी रिएक्शन स्टूडेंट्स मैं करवा रही हूँ किसके साथ, अब इसकी रिएक्शन अगर मान लीजिए मैं कराती हूँ एन ए ओ एच के साथ, अरे किसके साथ रिएक्शन करवा रहे हो मैम, एन ए ओ एच के साथ। Na पर कैसा चार्ज मैम, पॉजिटिव, OH पर कैसा चार्ज मैम, नेगेटिव। तो भाई यहाँ से क्या बन जाएगा बता दो, अरे तुम खुद ही बता दो क्या बन जाएगा। यहां से क्या होगा, ये Na पॉजिटिव इस X नेगेटिव के साथ जुड़कर NaX बना लेगा, ये OH नेगेटिव इस हाइड्रो, इसके एक हाइड्रोजन को ले जाएगा, वाटर बना लेगा, और हमारे पास क्या बन जाएगा, आर एन एच टू बच जाएगा, जो कि हमारा प्राइमरी अमाइन होगा। क्लियर हुआ? तो इस तरह से आप वापस से प्राइमरी अमाइन को ऑब्टेन कर सकते हैं।
चैट सेक्शन को छोड़ो ना, यहाँ ध्यान दो ना, हमें हमारे पेपर से मतलब है, हमारे हमारे हमें हमारे सिलेबस से मतलब है। यहाँ देखो, भूल जाओ चैट सेक्शन को। जब मैं कोई क्वेश्चन पूछूँगी तब वहाँ पे आप कमेंट करना अच्छे से देखेंगे, है ना। यहाँ फोकस करो, फोकस करो, टाइम बहुत कम है, बहुत कीमती है, इसका इस्तेमाल ढंग से कीजिए, टाइम वेस्ट मत कीजिए। वापस से आते हैं स्टूडेंट्स, यहाँ पर देखिए यही NCERT ने लिखा है, क्या लिखा है, amines जो है वो बेसिक है नेचर में, तो वो एसिड के साथ रिएक्ट करके जी सॉल्ट की प्रोडक्शन करते हैं। किसकी प्रोडक्शन करते हैं, सॉल्ट की प्रोडक्शन। अब यही चीज NCERT ने दिया, आर एन एच टू को एच एक्स के साथ जोड़ोगे तो R N H three X negative बनेगा, R N H three positive X negative salt बनेगा, जो कि मैंने आपको यहाँ बताया। अब उन्होंने एक और केस लिया, उन्होंने बोला अभी मैम आपने ना यहाँ पर ये जो केस लिया है ना मैम, ये मैम आपने किसका केस लिया है, मैम आपने ये लिया है, ये मैम आपने लिया एलिफैटिक अमाइन का। अरे किसका केस लिया है मैम, एलिफैटिक अमाइन का लिया। अगर हम इसकी जगह पे एरोमेटिक लेंगे तो भी क्या सेम बनेगा? हाँ जी बिल्कुल सेम बनेगा। देखो कैसे, कैसे देखो, अगर मैं यहाँ पर एरोमेटिक ले लेती हूँ, एरोमेटिक का केस ले लिया जी मैंने, एरोमेटिक का केस ले लिया, एरोमेटिक अमाइन है, इसकी रिएक्शन भी एच एक्स के साथ करवाते हैं तो भी सेम कहानी होगी। ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कहाँ जाएँगे, एच पॉजिटिव पर जाएँगे। यहाँ से क्या बनेगा मैम, यहाँ से भी मैम सॉल्ट की प्रोडक्शन होगी भाई, यहाँ से भी क्या बनेगा, सॉल्ट बनेगा, N H three positive X negative बनेगा। क्या सभी को क्लियर है? क्या सभी को क्लियर है? हाँ जी, अरे बता दो फटाफट से, क्लियर है, कर लोगे? अरे ये तो कर लोगे। अच्छा इसी से एक चीज और बताती हूँ, अब यहीं से इस चीज को समझना। बेसिसिटी का जो ऑर्डर होता है, बेसिसिटी का जो ऑर्डर होता है जनरली वो किस पे डिपेंड करता है, प्लस एम और प्लस आई ग्रुप पे डिपेंड करता है, और इन्वर्सली प्रोपोर्शन होता है माइनस एम के और माइनस आई के। इन्वर्सली प्रोपोर्शन होता है माइनस एम के जी और माइनस आई के। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ। तो अब एक ना क्वेश्चन आपको दिखाती हूँ, उस क्वेश्चन से पहले ध्यान से सुनना। ये चीज हमने अभी पढ़ी है, ये ये रिएक्शन अभी मैंने बताई है, पहले देखो। अमाइन जो कहता है, अमाइन के जो सॉल्ट होते हैं वो वाटर में सॉल्युबल होते हैं। अभी हमने NaOH लिया था ना, Na positive OH negative, तो क्या हुआ था, NaX के साथ जुड़ करके NaX बना लेता है, Na positive X negative, OH negative इसके एक हाइड्रोजन के साथ जुड़ के वाटर बना लेता है, और लास्ट में क्या बचता है, अमोनिया बचता है। तो वही रिएक्शन यहाँ लिखी हुई है, वही सेम रिएक्शन यहाँ पर लिखी हुई है, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पर क्या चीज समझाने जा रही हूँ उसको आप ध्यान से सुनना। The reaction of amines with mineral acids to form ammonium salt, जो ये सॉल्ट बनते हैं वो हमें क्या बताते हैं भी amines बेसिक होते हैं नेचर में। क्या होते हैं वो, बेसिक होते हैं। amines के पास क्या होता है, एक अनशेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होता है। नाइट्रोजन के पास एक unpaired, unpaired pair of electrons होता है, जो जब वो देता है तो क्या करता है, वो किसकी तरह एक्ट करता है, due to which they behave as a Lewis base, वो एक लुईस बेस की तरह एक्ट करता है। नॉट विजिबल, अरे ये रिएक्शन है, ये रिएक्शन है जो मैंने आपको बताई है, this is the reaction, this is the reaction, ठीक है, कर लेंगे, अरे बता दो भाई, कर लेंगे, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही। अब ना मैंने आपको ना अभी क्वेश्चन देने से पहले ध्यान से सुनना, अगर मैं यहाँ पर लेती हूँ एलिफैटिक अमाइन, अगर मैं यहाँ लेती हूँ एलिफैटिक अमाइन, यहाँ मैं लेती हूँ अमोनिया, यहाँ मैं लेती हूँ अमोनिया और यहाँ मैं लेती हूँ एरोमेटिक अमाइन, यहाँ मैं लेती हूँ एरोमेटिक अमाइन। मुझे ना ये बताना इन तीनों में से ज्यादा बेसिक कौन होगा। पहले इनका स्ट्रक्चर बनाएंगे। मैंने बोला इन तीनों में से ज्यादा बेसिक कौन सा होगा, तीनों का स्ट्रक्चर बनाएं। चलिए मैम बनाते हैं। एलिफैटिक अमाइन का अगर हम स्ट्रक्चर बनाते हैं मैम बहुत सिंपल है, हम ले लेते हैं कि C H three N H two. Ammonia लिखेंगे तो मैम एन एच थ्री है, और एरोमेटिक बनाएंगे तो सिंपल सी बात है भाई हमारे पास क्या है, एरोमेटिक रिंग है जो एन एच टू से जुड़ी है। क्लियर हुआ ना, इतना तो सभी को क्लियर है। अरे अब ध्यान से ऑब्जर्व करना भाई, यहाँ क्या होने वाला है, यहाँ क्या होने वाला है। यहाँ सी एच थ्री ग्रुप लगा है, सी एच थ्री ग्रुप लगा है एन एच टू के साथ, नाइट्रोजन के साथ। सी एच थ्री ग्रुप का क्या इफेक्ट होता है मैम, प्लस आई इफेक्ट होता है। यहाँ क्या कोई ग्रुप लगा है, नहीं लगा है मैम। यहाँ क्या कोई ग्रुप लगा है, हाँ जी मैम लगा है। और इसका क्या इफेक्ट होता है, माइनस आई इफेक्ट होता है। अब मुझे एक छोटी सी चीज सोच समझ कर यहाँ पर बताइएगा, बेसिसिटी की बात की थी मैंने अभी, मैंने आपको बताया बेसिसिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शन है प्लस एम के और प्लस आई के, इनवर्सली प्रोपोर्शन है माइनस एम के और माइनस आई के। जहां प्लस आई ज्यादा होगा, मैंने क्या बोला, जहां प्लस आई ज्यादा होगा वो क्या होगा, ज्यादा बेसिक होगा, फिर कुछ भी नहीं, और फिर लास्ट में माइनस आई वाला सबसे कम बेसिक होगा। क्लियर है ये ऑर्डर? अरे बता दो भाई अगर क्लियर है तो, बता दो भाई क्लियर है तो कर लेंगे फटाफट, let me know in the comment section, कर लेंगे तो बता दो बता दो बता दो। अच्छा चलिए चलिए और बातें करते हैं इसके बारे में ही, और बातें करते हैं इसके बारे में ही। अगर मैं बोल देती हूँ हाँ, हमारे पास क्या है, देखिए अमोनिया है, R N H two, sorry amine है आर एन एच टू, इसकी रिएक्शन मैं करा रही हूँ जी वाटर के साथ। किसके साथ करा रही हूँ, वाटर के साथ। क्या बनता है यहाँ से, R N H three positive बनेगा और ओ एच नेगेटिव निकलेगा, यही होगा ना, ये हाइड्रोजन इसके साथ जाकर के जुड़ जाएगा, R N H three positive बनेगा और ओ एच नेगेटिव बन जाएगा। नाइट्रोजन अपने लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स दे देगा, नाइट्रोजन अपने लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स दे देगा। हाँ जी हाँ जी बताओ यही बनेगा। अरे क्या बताओ भाई, फटाफट बताओ। अब बेसिसिटी की बात की गई है ना स्टूडेंट्स, तो बेसिसिटी के लिए हम क्या लिखेंगे, केबी लिख सकते हैं। केबी किस पे डिपेंड करेगा, concentration of product by concentration of reactant. Product क्या है, आर एन एच थ्री पॉजिटिव, और क्या है, ओ एच नेगेटिव की कंसंट्रेशन डिवाइडेड बाय रिएक्टेंट हमारे पास क्या है, आर एन एच टू है मैम, और क्या है जी, वाटर है। तो मतलब अगर मैं बेसिसिटी की बात कर रही हूँ, बेसिसिटी की वैल्यू किस पे डिपेंड कर रही है, ओ एच नेगेटिव आयंस पे डिपेंड कर रही है। जितने ज्यादा ओ एच नेगेटिव आयंस होंगे उतनी ज्यादा केबी की वैल्यू होगी, जितनी ज्यादा केबी की वैल्यू होगी उतनी ही ज्यादा बेसिसिटी होगी, उतनी ही ज्यादा क्या होगी, बेसिसिटी होगी, उतनी ज्यादा क्या होगी, बेसिसिटी होगी। अब अगर आपसे पीकेबी की वैल्यू पूछे तो पीकेबी क्या होगा, माइनस लॉग ऑफ केबी होगा। केबी की वैल्यू देखो, OH नेगेटिव बढ़ा, OH नेगेटिव बढ़ा, केबी बढ़ा, केबी बढ़ेगा तो उसके आगे नेगेटिव साइन है, मतलब पीकेबी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो अगर आपसे पीकेबी के बारे में पूछते हैं जी तो वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। <laughs> तो इस चीज का ध्यान सभी बच्चे रखेंगे। <coughs> सभी बच्चे रखेंगे, सही है, बहुत सही है। चलो अब एक क्वेश्चन देख लेते हैं इसी पे बेस्ड। एक क्वेश्चन आप सभी के सामने है, arrange the following compounds in an increasing order of their basic strength in aqueous solution. अब एक्वस सॉल्यूशन में कुछ डिफरेंट कहानी है, वो बताती हूँ। आपके सामने एक केस दिया है, आपके सामने एक केस दिया है, ध्यान से क्वेश्चन को रीड करो। आपने इन कंपाउंड्स को increasing order of their basic strength में अरेंज करना है इन एक्वस सॉल्यूशन। क्या है यहाँ पर आपको क्या गिवन है, this is your primary amine. ये आपका क्या केस है, नाइट्रोजन क्या है, तीन सी एच थ्री से जुड़ा है। ये कैसा अमाइन है बच्चों, ये टर्शरी अमाइन है। और यहाँ क्या है, एन एच दो <coughs> सॉरी <coughs> दो सी एच थ्री से जुड़ा है। क्या ये सेकेंडरी अमाइन है? खुद सोचकर बताइए। अभी मैंने आपको बोला जहां पर आर ग्रुप ज्यादा है मतलब वहां क्या होगा, प्लस आई इफेक्ट। यहां कितने हैं, तीन है, प्लस आई इफेक्ट। <coughs> सॉरी, यहां कितने हैं, दो हैं। होना क्या चाहिए, होना मैम चाहिए थ्री डिग्री, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री, क्योंकि basicity is directly proportional to what, basicity is directly proportional to your plus I effect. लेकिन ना ये ऑर्डर नहीं होता है। ऑर्डर क्या होता है, टू डिग्री सबसे ज्यादा होता है। टू डिग्री का सबसे ज्यादा क्यों होता है, टू डिग्री होगा, फिर थ्री डिग्री होगा, फिर वन डिग्री होगा। <coughs> वन सेकेंड स्टूडेंट, हाँ जी सॉरी एक सेकेंड, हाँ जी मैं ये बता रही थी आपको थ्री डिग्री ज्यादा होना चाहिए था, फिर टू डिग्री होगा, फिर वन डिग्री होगा। थ्री डिग्री ज्यादा क्यों होना चाहिए था, क्योंकि वहां पर प्लस आई इफेक्ट था। क्या था, प्लस आई इफेक्ट। ऐसा नहीं होता ये थ्री डिग्री का सबसे लीस्ट हो जाएगा, सॉरी मैं यहाँ गलती से लिख बैठी थी, थ्री डिग्री का सबसे लीस्ट हो जाएगा, टू डिग्री का सबसे ज्यादा, फिर वन डिग्री, फिर थ्री डिग्री आएगा। ऐसा क्यों हुआ, इसका रीजन समझना। यहाँ उसने आपको क्या बोला, एक्वस सोल्यूशन। अगर एक्वस सोल्यूशन ना देता तो आप डायरेक्टली प्लस आई के बेसिस पे बोल देते हो भी भाई वहां पर ज्यादा आर ग्रुप है तो प्लस आई इफेक्ट दिखाएगा, काम खत्म। थ्री डिग्री ज्यादा, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री। एक्वस सोल्यूशन की बात कर रहे हो तो आप यहाँ पर ये कहेंगे भी जो सी एच थ्री है ना बेसिकली, ये बेसिकली क्या करेंगे, स्टेरिक हिंड्रेंस कॉज करेंगे। जब स्टेरिक हिंड्रेंस कॉज करेंगे तो रिपल्शन होगी, जिसके कारण इसका सबसे लीस्ट हो जाएगा, ठीक है, जिसका इसका सबसे लीस्ट हो जाएगा। हाँ जी टू वन थ्री हो जाएगा, टू वन थ्री हो जाएगा। क्लियर है, क्लियर है? अरे बोलो भाई, क्लियर है तो बोलो भाई। अच्छा अब ये बता दो, इसका बताइए, which of the two is more basic and why, which of the two is more basic and why, फटाफट do let me know in the comment section. कौन सा भाई ज्यादा बेसिक होगा इन दोनों में से, C H three N H two ज्यादा बेसिक होगा या एन एच थ्री होगा, बता दो भाई फटाफट से, कौन सा ज्यादा होगा? अरे बताइए ना क्या होगा। मैम यहाँ पर है प्लस आई इफेक्ट और यहाँ कोई इफेक्ट नहीं है, तो obvious C H three N H two ज्यादा बेसिक होगा in comparison to N H three, in comparison to N H three. Clear है सभी को? अरे बताओ फटाफट, क्लियर है तो इसको लिखो फटाफट। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, वन डिग्री का ज्यादा होना चाहिए, बिल्कुल सही, वन डिग्री और इधर एन एच थ्री में से इसका ज्यादा होना चाहिए। चलें आगे।
अरे बता दो भाई, अरे बता दो। अच्छा अब ना देखो, अब हम करते हैं एसिड बेस रिएक्शंस। अभी आपको बताया ना मैंने, जब एसिड बेस से रिएक्ट करता है सॉल्ट बनाता है, हमने एग्जाम्पल्स भी लिए। जैसे कि मान लो मेरे पास क्या है, आर एक्स है, अभी मैंने एग्जाम्पल लिया था, नॉट आर एक्स, अभी हमने एग्जाम्पल लिया था आर एन एच टू था, आर एन एच टू की रिएक्शन हमने एच एक्स के साथ कराई थी, तो हमने यहाँ से क्या बनाया था, R N H three positive X negative बनाया था, सॉल्ट बनाया था। ये रिएक्शन अभी लिखी है ना। अब अगर यहाँ पर मैं एक्स की जगह पर सी एल लगा देती हूँ भाई तो क्या हो जाएगा, अगर भाई मैं यहाँ पर सी एल लगा देती हूँ तो क्या हो जाएगा, R N H two plus H C L आ गया। क्या आ गया मैम, एच सी एल आ गया। बहुत सिंपल सी कहानी है मैम। क्या यहाँ पर नाइट्रोजन के पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है? बिल्कुल है जी। एच सी एल में ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है मैम, सी एल नेगेटिव, सी एल ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो पार्शियल नेगेटिव चार्ज, हाइड्रोजन कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आएगा। अब ये नेगेटिव कहाँ जाने की कोशिश करेगा, ऑब्वियसली नेगेटिव पॉजिटिव के पास जाएगा, नेगेटिव के पास थोड़ी जाएगा, रिपल्शन हो जाएगी। तो ये यहाँ पर जाएंगे, जब ये यहाँ पर जाएंगे तो क्या होगा, सॉल्ट की प्रोडक्शन होगी। क्या बनेगा जी, यहाँ सॉल्ट बनेगा। हाँ जी, सॉल्ट बनेगा तो क्या आएगा यहाँ से, R N H three positive. अब यहाँ पॉजिटिव साइन फिर से रिपीट कर रही हूँ, क्यों आएगा यहाँ पर पॉजिटिव, इसलिए आएगा क्योंकि देखो अगर मैं हूँ, मेरे पास पॉजिटिव नेगेटिव दोनों हैं, मेरे से नेगेटिव दूर चला जाएगा, मेरे पास क्या बचेगा, पॉजिटिव बचेगा। अब मैं क्या हो गई, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, इलेक्ट्रॉन्स चले गए ना, इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो गई। तो यहाँ पर भी तो यही होगा, यहाँ पर क्या हुआ, नाइट्रोजन ने अपने इलेक्ट्रॉन दे दिए, वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया, तो उस पर कैसा चार्ज आया, पॉजिटिव आया। अब एक्स नेगेटिव, यहाँ कौन जुड़ जाएगा साथ में, सी एल नेगेटिव जुड़ जाएगा। तो ये क्या बना यहाँ से जी, यहाँ से सॉल्ट की प्रोडक्शन हो गई, कर लेंगे ना, यहाँ से क्या बन जाएगा, सॉल्ट बन जाएगा। अच्छा ऐसे ही हम और केसेस ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं मैम। ये तो हमने कौन सा केस लिया, ये हमने लिया हमारा एलिफैटिक अमाइन का। एरोमेटिक का भी केस लेकर देख लो। चलो एरोमेटिक के केस में देखिएगा ध्यान से, एरोमेटिक में हमारे पास ये है एरोमेटिक अमाइन। कौन सा एरोमेटिक है, प्राइमरी एरोमेटिक अमाइन है। प्राइमरी क्यों हुआ, क्योंकि एक हाइड्रोजन को हटाकर एक एरोमेटिक रिंग लगी है, लगी है, अरे बहुत सही। अब बताइए एच एक्स के साथ इसको जोड़ेंगे तो क्या बनेगा मैम, फिर से सॉल्ट की प्रोडक्शन होगी। कैसा सॉल्ट बनेगा, देखो ये हमारी एरोमेटिक रिंग रही, एरोमेटिक रिंग के साथ क्या जुड़ेगा हमारा, अब आ जाएगा ma'am N H three positive X negative. Nitrogen पर कैसे पॉजिटिव चार्ज आया, क्योंकि नाइट्रोजन ने अपने लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बेचारे को दे दिए, है ना, तो इस वजह से क्या हुआ, उस पर कमी हो गई तो पॉजिटिव आ गया, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया तो पॉजिटिव आ गया, एक्स नेगेटिव वहीं जुड़ जाएगा। मतलब कि मैम अगर हम इसकी रिएक्शन, अगर हम इसकी रिएक्शन ध्यान से देखिए किसके साथ कराते हैं, ये हमारा एरोमेटिक अमाइन है, इसकी रिएक्शन अगर हम एच सी एल के साथ करा दे तो यहाँ क्या बनेगा, यहाँ देखिए ये हमारी एरोमेटिक रिंग रही, यहाँ पर क्या आ जाएगा जी, N H three positive C L negative आ जाएगा। मैम यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, यहाँ पर भी जी मैम सॉल्ट की प्रोडक्शन हो जाएगी, हो जाएगी, अरे बता दो भाई अगर हो जाएगी तो आगे चलते हैं ना, हो जाएगी तो आगे चलते हैं ना।
चलिए नेक्स्ट केमिकल प्रॉपर्टी पे प्रोसीड करने जा रहे हैं स्टूडेंट्स। चलो अब हमारी नेक्स्ट केमिकल प्रॉपर्टी एसाइलेशन से पहले करते हैं एल्काइलेशन, पहले करेंगे एल्काइलेशन। नेक्स्ट केमिकल प्रॉपर्टी है एल्काइलेशन। एल्काइलेशन का मतलब क्या है? एल्काइल ग्रुप का जुड़ना। अब एल्काइल ग्रुप कैसे जुड़ेगा? आपके पास क्या है? आपके पास है जी अमाइन आर एन एच टू। इसके पास कौन आकर के जुड़ेगा? ऑब्वियसली अगर आप एल्काइलेशन बोल रहे हैं, एल्काइल ग्रुप चाहिए, तो अब हम आर एक्स लेंगे। अभी तक हम क्या ले रहे थे? एच एक्स ले रहे थे। अब हम क्या लेंगे? आर एक्स लेंगे, क्योंकि हमने एल्काइल ग्रुप जोड़ना है। क्या करना है? एल्काइल ग्रुप जोड़ना है। खुद सोच के बताना मुझे, फिर से वही कहानी, इस पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज, इस पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। हेलोजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है कार्बन के रिस्पेक्ट में, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है the tendency to attract shared pair of electron towards itself, है ना जी। तो इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, जबकि नाइट्रोजन के पास क्या है? लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है। लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को किसकी तलाश है? पॉजिटिव की तलाश है। तो ये भाई पॉजिटिव के पास जाएगा, क्या होगा? यही होगा, अभी भाई पॉजिटिव तो मेरे साथ आकर के जुड़ जा, यही होगा ना। हाँ जी, सभी को क्लियर है ना? इतना स्टेप तो क्लियर है। क्या बनेगा यहाँ से मैम? क्या बनेगा यहाँ से मैम? देखो ध्यान से, यहाँ क्या होगा? अब हमारे नाइट्रोजन के पास क्या है? एक आर पहले से था, ठीक है जी, एक आर पहले से था, ये एक्स नेगेटिव एक एच को यहाँ से ले जाएगा, ये ले जाएगा। जब ये ले जाएगा तो यहाँ पर एक एच बचेगा और यहाँ से क्या निकल गया? एच एक्स निकल गया। क्या निकल गया? एच एक्स निकल गया। क्या किसी को इसमें कोई डाउट है? क्या किसी को इसमें कोई डाउट है? अरे भाई यहाँ पर तो देख लो, क्या किसी को इसमें कोई डाउट है? हाँ जी बता दो, अगर डाउट है तो बता दो। अच्छा, अब इसकी रिएक्शन हम फिर से आर एक्स के साथ कराएँगे। जब हम फिर से आर एक्स के साथ कराएँगे तो कहानी फिर से वही है। क्या होगा? इसके पास है लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो कि कहाँ जाएँगे? आर पॉजिटिव पे जाएँगे। इसका ये नेगेटिव इसके पॉजिटिव को ले जाएगा, एच एक्स फिर से बन जाएगा और यहाँ से हमें क्या देखने को मिलेगा? आर एन, दो आर पहले थे, एक आर और आके जुड़ गया, टर्शरी अमाइन मिलेगा। क्या मिलेगा? अरे मैम यहाँ से मैम हमें टर्शरी अमाइन मिलेगा, मिल गया। अब फिर से अगर आप इसकी रिएक्शन आर एक्स के साथ कराएँगे, किसके साथ कराएँगे मैम? आर एक्स के साथ कराएँगे, तो क्या होगा? नाइट्रोजन अपने लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन फिर से इस पे भेजेगा, इस पे नेगेटिव चार्ज, इस पे पॉजिटिव। क्या आ जाएगा यहाँ से? यहाँ से अब देखना हमारे पास क्या आएगा, यहाँ पर ये आर, नाइट्रोजन पर ऑलरेडी ही तीन आर थे, एक आर और आ गया, इस पे आया पॉजिटिव चार्ज क्योंकि नाइट्रोजन ने अपने लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स दिए और यहाँ एक्स नेगेटिव, मतलब यहाँ से भी सॉल्ट की प्रोडक्शन हो जाएगी। किसकी प्रोडक्शन हो जाएगी? सॉल्ट की प्रोडक्शन हो जाएगी। क्लियर हुआ मैम? पीकेबी वाला रिपीट कर दो, कर देते हैं बच्चे, अभी कर देते हैं, ठीक है जी, वो भी कर देते हैं, पहले फिलहाल एक बार ये देख लो, वो भी कर देंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, उसको भी कर देंगे, ठीक है। हाँ ये क्लियर हुआ, R four N X clear हुआ सभी को? चलें आगे। अरे बता दो भाई, हो गया तो बता दो। चले आगे। ये एल्काइलेशन था, अब हम चल रहे हैं एसाइलेशन की तरफ। एसाइलेशन ध्यान से देखिए क्या कहता है, एलिफैटिक एंड एरोमेटिक प्राइमरी और सेकेंडरी अमाइन जो है वो रिएक्ट करते हैं एसिड क्लोराइड के साथ या फिर एनहाइड्राइड के साथ या फिर एस्टर के साथ। अब मैंने आपको दो चीजें बताई थी starting of the basicity topic करने से पहले, केमिकल रिएक्शंस करने से पहले मैंने क्या कहा था, जब नाइट्रोजन अपने लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स किसी एच पॉजिटिव को देगा तो वो बेस की तरह काम करेगा, जब वो कार्बन को देगा तो किसकी तरह काम करेगा, न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा। तो अब भाई न्यूक्लियोफाइल वाली रिएक्शन है, देखिए ध्यान से।
क्या होने वाला है, हमने अब यहाँ पर प्राइमरी और सेकेंडरी अमाइन लेना, उनकी रिएक्शन एसिड क्लोराइड के साथ करानी है। जैसे मान लो अगर मैं केस लेती हूँ सी टू एच फाइव ले लेती हूँ एन एच टू, ये क्या है मेरा प्राइमरी अमाइन है, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो C H three C H two N H two लिख सकते हो। इसकी रिएक्शन मैं किसके साथ करवा रही हूँ, मैं करवा रही हूँ C H three C double bond O C L. ये मेरा क्या है मैम, ये मेरा है एसिड क्लोराइड या एसाइल क्लोराइड भी कह सकते हो या एसाइल हेलाइड भी कह सकते हो, ये है। अच्छा अब क्या होगा, <laughs> सोचो, नाइट्रोजन के पास क्या है ma'am, lone pair of electrons. अब ये कहाँ जाएँगे, कार्बन और ऑक्सीजन में है जी डबल बॉन्ड। कार्बन और ऑक्सीजन में अगर डबल बॉन्ड है तो ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है कार्बन के रिस्पेक्ट में। अगर भाई साहब इस, ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो इस पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज, इस पे नेगेटिव चार्ज, इस पे पॉजिटिव चार्ज। ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन किसकी तलाश में जाएँगे, पॉजिटिव की तलाश में जाएँगे। भाई जब ये इस पॉजिटिव की तलाश में जाएँगे तो ये अपने इलेक्ट्रॉन्स जो डबल बॉन्ड वाले हैं वो ऑक्सीजन पर ब्रेक कर देगा, क्योंकि कार्बन पाँच बॉन्ड नहीं बना सकता है। तो क्या बनेगा यहाँ से, ध्यान से देखिए, यहाँ क्या आएगा सी एच थ्री, ये एज इट इज, ये सी है, सी पर ओ, ओ पर नेगेटिव चार्ज आ गया। यहाँ क्या लगा है, सी एल लगा है। कार्बन पर कौन आकर के जुड़ा, एन एच टू आकर के जुड़ा, जो कि फर्दर किससे जुड़ा है, सी टू एच फाइव से जुड़ा है। यही हुआ ना, अरे यही तो हुआ ना। और देखना जब एन एच टू जुड़ा तो नाइट्रोजन ने अपने लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स दे दिए ना, नाइट्रोजन ने अपने लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स दे दिए, फिर से इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया, फिर से पॉजिटिव चार्ज आ गया। अब क्या होगा, अब मैम नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, ये ओ नेगेटिव चार्ज फिर से वापस यहाँ आएगा। जब ये यहाँ फिर से आएगा तो कार्बन पाँच बॉन्ड नहीं बनाएगा, क्लोरीन अपने इलेक्ट्रॉन्स लेकर यहाँ से रवाना दवाना हो जाएगा, निकल जाएगा सी एल नेगेटिव के फॉर्म में। क्या होगा, इस एन एच टू का अब एक हाइड्रोजन, इस एन एच टू का एक हाइड्रोजन क्या करेगा, एच पॉजिटिव की फॉर्म में यहाँ से निकलेगा। जब वो एच पॉजिटिव की फॉर्म में यहाँ से निकलेगा तो अपने इलेक्ट्रॉन्स नाइट्रोजन पर दे जाएगा ताकि वो न्यूट्रल हो जाए। अब ये एच पॉजिटिव, ये सी एल नेगेटिव मिल करके क्या बना लेंगे, एच सी एल। और यहाँ क्या बचेगा, देखो यहाँ बचेगा मैम सी एच थ्री सी, अब यहाँ आ जाएगा डबल बॉन्ड ओ, ये सी एल निकल गया, यहाँ क्या और कौन जुड़ा है, एन एच जुड़ा है, एन एच के साथ कौन जुड़ा है, सी टू एच फाइव जुड़ा है। तो ये हमें हमारा प्रोडक्ट देखने को मिलेगा, ये हमें हमारा प्रोडक्ट देखने को मिलेगा। क्या क्लियर है सभी को? अरे बता दो भाई, अमाइड बन गया, क्या बन गया मैम, अमाइड बन गया। अरे क्या बन गया मैम, अमाइड बन गया। कर लेंगे, कर लेंगे, हाँ जी सभी बताइए, अमाइड बन जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा क्या बता दो भाई, अगर हो जाएगा तो बता दो, हो जाएगा तो बता दो। चले आगे, चलो एक और केस ले ले, एक और केस लेते हैं। चलिए देखिए यहाँ क्या है, मान लीजिए मेरे पास ये है, यहाँ है एन एच टू और यहाँ मैं ले रही हूँ C H three C double bond O C L. बताइए क्या होगा मैम, बहुत सिंपल सी कहानी है मैम। नाइट्रोजन के पास है लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और इन दोनों में से हमें पता है कार्बन, अ, लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। कार्बन लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो partial positive charge, oxygen more electronegative है तो पार्शियल नेगेटिव चार्ज। ये इलेक्ट्रॉन्स कहाँ जाएँगे, कार्बन पर जाएँगे और ये पाई इलेक्ट्रॉन्स ऑक्सीजन पर शिफ्ट होंगे। तो क्या मिलेगा यहाँ से, C H three C, oxygen पर नेगेटिव चार्ज आया, सी एल। अब कार्बन से कौन जुड़ा, एन एच टू जुड़ा, जिसको मैं ऐसे खोल के लिख दूँ, और उससे कौन जुड़ा हुआ है, हमारी ये बेंजीन रिंग।
अब नाइट्रोजन ने अपने lone pair of electrons carbon को दिए थे, क्या दिए थे जी? नाइट्रोजन ने अपने lone pair of electrons carbon को दिए थे, तो उस, वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया, क्या चार्ज आ गया? पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आ गया। अब यहाँ क्या होने वाला है देखो, यहाँ पर ये जो ओ नेगेटिव के ऊपर चार्ज है, ये नेगेटिव चार्ज यहाँ आएगा, डबल बॉन्ड बनाएगा, कार्बन पांच बॉन्ड नहीं बना सकता, ये बॉन्ड टूटेगा, ये इलेक्ट्रॉन लेकर सीएल नेगेटिव के फॉर्म में यहाँ से निकल जाएगा। यहाँ पर क्या होगा, ये एच पॉजिटिव निकलेगा, तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स है ये कहाँ जाएंगे, नाइट्रोजन पे, उसको न्यूट्रलाइज करेंगे। क्या देखने को मिलेगा, ये एच पॉजिटिव और सीएल नेगेटिव मिलकर एचसीएल बना लेंगे। यहाँ से आएगा C H three C double bond O आ गया, फिर आ गया एन एच जी, और यहाँ क्या आ जाएगा मैम, यहाँ आ जाएगी हमारी बेंजीन रिंग। कर लेंगे, अरे बता दो भाई, अरे बता दो भाई, कर लेंगे क्या, हो जाएगा ना, कर लेंगे, इजी रिएक्शन है मैम। अरे मैम इजी है, कर लेंगे। चलिए चलिए चलिए, अब हम करते हैं इंपॉर्टेंट रिएक्शन, एक और इंपॉर्टेंट रिएक्शन जिसे बोला जाता है कार्बाइल अमाइन रिएक्शन। जिसे क्या कहा जाता है, कार्बाइल अमाइन रिएक्शन कहा जाता है। ध्यान से देखना, कार्बाइल अमाइन रिएक्शन में क्या बोलता है, वो कहता है एलिफैटिक या एरोमेटिक प्राइमरी अमाइन ले लो, ठीक है जी, ले लो, कोई भी ले लो। अगर हम एक जनरल केस लेते हैं, हमने आर एन एच टू ले लिया, ठीक है जी। इसकी रिएक्शन तुमने करवानी है क्लोरोफॉर्म के साथ, यानी कि किसके साथ कराओगे, C H C L three के साथ कराओगे। अच्छा मैम, और किसके साथ कराएंगे, और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ, के ओ एच के साथ करवाओगे। जब ये रिएक्शन कराओगे ना, तो मैं आपको बता दूं, इसका दूसरा नाम है आइसोसाइनाइड टेस्ट, ठीक है जी, इसको आइसोसाइनाइड टेस्ट भी कहा जाता है, लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो। ये क्या है, आइसोसाइनाइड टेस्ट है। हमें यहाँ से क्या देखने को मिलेगा जी, हमें यहाँ से मैम क्या देखने को मिलेगा, बताओ क्या देखने को मिलेगा, खुद सोचो। आइसोसाइनाइड टेस्ट है तो ऑटोमेटिकली क्या मिलेगा, ऑटोमेटिकली वहां आइसोसाइनाइड तो बनेगा। <laughs> अब साइनाइड क्या होता है, C triple bond N. Isocyanide क्या होता है, जब आपका आर ग्रुप नाइट्रोजन से जुड़ा हो, जब आपका आर ग्रुप नाइट्रोजन से जुड़ा हो, हाँ जी हाँ जी हाँ जी, आर एन सी बनेगा। अरे क्या बात है, क्या बात है। और साथ में क्या बनेगा मैम, के जो है वो सी एल के साथ रिएक्ट कर जाएगा, के सी एल बना लेगा और वाटर निकल जाएगा। ये आपकी जो रिएक्शन है ये कार्बाइल अमाइन रिएक्शन कहलाती है। क्या कहलाती है, कार्बाइल अमाइन रिएक्शन कहलाती है, ठीक है जी। बताओ फटाफट, फटाफट से लिख लो इसको, फटाफट से लिख लो, कर लेंगे, आगे चले। देखो क्या है, एलिफैटिक और एरोमेटिक प्राइमरी AMINES को अगर हम हीट करते हैं क्लोरोफॉर्म के साथ और के ओ एच के साथ स्टूडेंट्स, तो हमें यहाँ से क्या देखने को मिलता है, आइसोसाइनाइड देखने को मिलता है या कार्बाइल AMINES देखने को मिलते हैं।
जिसकी फाउल स्मेलिंग सब्सटेंस होती है। आगे देखिए, सेकेंडरी और टर्शरी जो है वो ये रिएक्शन नहीं शो करेंगे, सेकेंडरी टर्शरी अमाइन नहीं करेंगे, इस चीज का आप ध्यान देंगे। इस रिएक्शन को कार्बाइल अमाइन रिएक्शन के साथ साथ आइसोसाइनाइड टेस्ट भी कहते हैं। क्लियर हुआ? और इसको एज अ प्राइमरी अमाइन के लिए टेस्ट के तौर पे भी यूज किया जाता है। क्लियर हुआ? अरे बता दो, अरे बता दो, अब तो और भी इजी रिएक्शन आ गई है, अब तो इससे, अब तो बहुत इजी रिएक्शन आ गई है। देखिए केस चलिए, यहाँ क्या reaction with aryl sulphonyl chloride. Aryl sulphonyl chloride क्या होगा, जब आपकी एरोमेटिक जो चेन है उसके ऊपर क्या है, S double bond O double bond O C L, ये लगा है। अब मान लो इसकी रिएक्शन तुम करवा रहे हो किसी प्राइमरी अमाइन के साथ, C two H five N H two के साथ करा रहे हो, पता है यहाँ क्या होगा, बहुत सिंपल सी कहानी है, यहाँ एच सी एल निकल जाएगा, ये एक एच ए सी एल को लेकर निकल जाएगा और ये सारा उससे जाकर के जुड़ जाएगा। क्या होगा देखिए, ये बेंजीन रिंग आई, इसके ऊपर है sulphur, double bond O double bond O, अब इस पे कौन जुड़ गया, इस पे जुड़ गया जी एन एच, और एन एच किससे जुड़ा हुआ है, सी टू एच फाइव से। तो ये हमारी रिएक्शन है, ये हमारी क्या है जी, रिएक्शन है। ध्यान से देखो क्या लिखा है, बेंजीन सल्फोनाइल क्लोराइड जो है which is also known as Hinsberg reagent, ये प्राइमरी या सेकेंडरी AMINES के साथ रिएक्ट करके क्या बनाता है, सल्फोनाइल, सल्फोन अमाइड बना देता है। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ क्या सभी को क्लियर हुआ? सिंपल सी रिएक्शन थी, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं आएगी तुम्हें। अरे ये तो सिंपल सी रिएक्शन थी मैम, आगे बताइए और बताइए और क्या बन सकता है ये बताइए, और क्या बन सकता है, हो जाएगा। चलो आगे चले, आगे चले। हाँ जी, अब हम रिएक्शन जिन पे स्टार्ट करने जा रहे हैं that is bromination, nitration, sulphonation, in reactions की शुरुआत करने जा रहे हैं, दैट इज इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन करने जा रहे हैं। तैयार हैं सभी? तैयार हैं क्या सभी? करें स्टार्ट। चलो पहला हम स्टार्ट कर रहे हैं ब्रोमिनेशन। ध्यान से सुनिएगा, ब्रोमिनेशन क्या है, एनिलिन आप लेने लगे हो, एनिलिन आपका क्या है, प्राइमरी अमाइन है, प्राइमरी एरोमेटिक अमाइन है, ये क्या है, एनिलिन है। जब आप एनिलिन की रिएक्शन करवाते हो ब्रोमीन वाटर के साथ, बी आर टू के साथ, ठीक है जी, रूम टेम्परेचर पर करवाते हो, और आप यहाँ पर क्या ले रहे हो, एच टू ओ ले रहे हो, वाटर ले रहे हो, पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट ले रहे हो, पोलर सॉल्वेंट ले रहे हो। जब आप पोलर सॉल्वेंट का इस्तेमाल करेंगे ना स्टूडेंट्स, तो आपको ना यहाँ पर ब्रोमीन जो है ना वो कहाँ कहाँ पर देखने को मिलेगा, ऑर्थो पोजीशन पर भी देखने को मिलेगा, पैरा पोजीशन पर भी देखने को मिलेगा। क्या प्रोडक्ट आपको ऑब्टेन होगा, ध्यान से देखना, यहाँ ये N H two as it is है, यहाँ पर भी बी आर जुड़ जाएगा, ये पैरा पर भी बी आर जुड़ जाएगा और इधर ऑर्थो पर भी बी आर जुड़ जाएगा, जो कि क्या हो जाएगा, two four six tri bromo aniline कहलाएगा। क्या हो जाएगा जी, ये two four six tri bromo aniline कहलाएगा, ब्रोमो एनिलिन कहलाएगा। और यदि अगर आप इसकी रिएक्शन ना स्टूडेंट्स, अगर आप इसकी रिएक्शन सी सी एल फोर के साथ कराते हो, that is non polar solvent, किसके साथ करवा रहे हो मैम, नॉन पोलर सॉल्वेंट के साथ करवा रहे हो, तो आपको इंडिविजुअली ऑर्थो और पैरा प्रोडक्ट देखने को मिलेंगे। <coughs> क्या होगा, इंडिविजुअली ऑर्थो और पैरा प्रोडक्ट देखने को मिलेंगे। ये एन एच टू रहा, यहाँ पर क्या जुड़ा होगा बी आर, और यहाँ पर भी क्या जुड़ा होगा, पैरा पर भी आपको ऐसे देखने को मिलेगा, यहाँ एन एच टू, यहाँ पर क्या जुड़ा होगा, बी आर जुड़ा होगा। ठीक है जी, हाँ जी, ठीक है जी, हाँ, प्रोडक्ट इज 246 ट्राई ब्रोमो एनिलिन मिलेगा भाई। क्लियर है ना, कर लेंगे ना, कर लेंगे ना, अरे बता दो भाई, कर लेंगे तो बहुत सही है। अब ना चलो, अब ना आपको तुम्हें नाइट्रेशन का केस दिखाती हूँ। नाइट्रेशन के केस में तो तुम्हें ना तीनों प्रोडक्ट देखने को मिलते हैं। नाइट्रेशन के केस में एक नई बात है, देखो अभी तक हम पैरा और ऑर्थो को मेजर बोलते थे, बट नाइट्रेशन के केस में मेटा प्रोडक्ट भी बनता है। तो क्या करने वाले हो, देखो जब आप एनिलिन की नाइट्रेशन कराते हो, एनिलिन यानी कि बेंजीन रिंग के ऊपर एन एच टू लिखा हुआ है, ठीक है, this is your aniline, that is your primary aromatic amine. जब आप इसकी रिएक्शन कंसंट्रेटेड एच एन ओ टू के साथ कराते हो और साथ में किसके साथ, एच टू एस ओ फोर। हाँ, अब मुझे एक ना यहाँ पे छोटी सी बात बताना, यहाँ पे क्या हम ऐड करते हैं बेसिकली, यहाँ पर क्या ऐड होगा, N O two as electrophile, sorry H N O three आएगा। यहाँ पर क्या एज ए इलेक्ट्रोफाइल आकर के ऐड होगा ma'am, N, N O two as an electrophile add होगा। कहाँ कहाँ ऐड होगा मैम, वो ऐड होगा अब हमारा ऑर्थो पर भी, पैरा पर भी, मेटा पर भी। नई बात क्या है मैम, नई बात मैम ये है भी इस बार मेटा डायरेक्टिंग भी होगा। वो क्या होगा, मेटा डायरेक्टिंग भी। यहाँ पर भी जी एन ओ टू जुड़ जाएगा ऑर्थो पर, ऑर्थो पर भी जी जुड़ जाएगा। ये हमारा एन एच टू है जी, ये मेटा पर भी जुड़ जाएगा जी। और ये कहाँ पर जुड़ जाएगा जी, और ये कहाँ पर जुड़ जाएगा मैम, पैरा पर भी जुड़ जाएगा। अब ऐसा क्यों होता है, क्योंकि देखो नाइट्रोजन के पास खुद के पास क्या है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है। नाइट्रोजन के पास खुद के पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, तो भाई वो रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करेगा। और मोर ओवर यहाँ पर वो सॉल्ट भी बना सकता है, यहाँ पर वो सॉल्ट भी बना सकता है। इस वजह से आपको तीनों तरह के प्रोडक्ट्स देखने को मिलते हैं। कर लेंगे, अरे बता दो, कर लेंगे तो। चलो एच टू एस ओ फोर के साथ करें, एच टू एस ओ फोर के साथ करें, एच टू एस ओ फोर के साथ थोड़ा सा डिफरेंट केस है, देखते हैं। सल्फोनेशन के साथ थोड़ा सा डिफरेंट केस है, ध्यान से देखना। एनिलिन क्या करता है, कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्ट करके एनिलियम हाइड्रोजन सल्फेट बनाता है, जिसको अगर आप हीट करते हो सल्फ्यूरिक एसिड के साथ एच टू एस ओ फोर के साथ, तो वहां पर पैरा अमीनोबेंजीन सल्फोनिक एसिड मिलता है, जिसको कॉमनली क्या बोलते हैं, सल्फोनिक एसिड कहा जाता है। देखिए कैसे, देखिए कैसे, यहाँ पर हमारे पास क्या है, एनिलिन है, बेंजीन रिंग के ऊपर क्या है मैम, एन एच टू है, बेंजीन रिंग के ऊपर क्या है जी, एन एच टू है। इसकी रिएक्शन तुमने किसके साथ करवानी है जी, कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर के साथ करानी है। अरे तुम कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर के साथ जब रिएक्शन कराओगे ना तो पहले सॉल्ट बनेगा। क्या बनेगा मैम, सॉल्ट बनेगा। अच्छा मैम सॉल्ट बनेगा तो बताना क्या बनेगा, यहाँ पर पता क्या आ जाएगा, एन एच थ्री पॉजिटिव आ जाएगा। क्या आ जाएगा मैम, एन एच थ्री पॉजिटिव आ जाएगा। इसका ट्वाइस एस ओ फोर नेगेटिव, ये क्या होगा, ये सॉल्ट बन गया। क्या हो गया मैम, सॉल्ट बन गया स्टूडेंट्स। क्या बन गया मैम, सॉल्ट बन गया। अब इसकी फर्दर रिएक्शन तुम दोबारा से एच टू एस ओ फोर के साथ करवाते हो तो क्या होगा, एस ओ थ्री एच ग्रुप जो है वो आपका कहाँ आकर के जुड़ जाएगा, वो आपका पैरा पोजीशन पर आकर के जुड़ जाएगा। हमेशा अभी तक हम जितनी रिएक्शन करते हैं ना उसमें एस ओ थ्री एच ग्रुप आता है ना, हाँ जी मैम आता है। जब एस ओ थ्री एच ग्रुप आता है ना तो वो पैरा पर जुड़ जाएगा और यहाँ क्या आ जाएगा, यहाँ एन एच टू आ जाएगा।
यहाँ आ जाएगा जी NH2 और यहाँ आ जाएगा SO3H ग्रुप। <coughs> खास बात पता है क्या है? खास बात यह है भी ये हाइड्रोजन यहाँ से शिफ्ट करके यहाँ चला जाता है। जब ये यहाँ से शिफ्ट करके यहाँ चला जाता है ना, तो हमें फाइनल प्रोडक्ट पता है क्या देखने को मिलता है? यहाँ आ जाएगा जी NH3 पॉजिटिव और यहाँ पर पता क्या आ जाएगा? यहाँ आ जाएगा SO3 माइनस। आपको एज अ मेजर प्रोडक्ट ये लास्ट में देखने को मिलता है, ये आपको एज अ मेजर प्रोडक्ट देखने को मिलता है। कर लेंगे ना? अरे ये तो सिंपल है मैम, ये तो हो जाएगा मैम, कर लेंगे। चलो फटाफट से फटाफट से फटाफट से अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं diazonium salt. Diazonium salt, diazonium salt पे चलने से पहले आपके लिए कुछ लाइंस है, ध्यान से सुनना भाई। डाइजोनियम सॉल्ट करने जा रहे हैं, लास्ट टॉपिक करने जा रहे हैं। <clears throat> लाइन सुन-, सुनिएगा ध्यान से, ठीक है जी। <clears throat> अपने आप नहीं होगा कुछ करना पड़ेगा, अपने आप नहीं होगा कुछ करना पड़ेगा, जीतने के लिए यारो लड़ना ही पड़ेगा, जीतने के लिए यारो लड़ना ही पड़ेगा। तो अगर आप ये सोच लो ना भी बैठे बैठे कोई चीज मिल जाएगी, मेहनत करनी पड़ेगी, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। फ्री में तो कुछ भी नहीं मिलता है, मेहनत करेंगे तो सब कुछ मिल जाएगा। तो अपनी मेहनत पर भरोसा रखिए, ठीक है जी, मेहनत पर भरोसा रखिए, ठीक है, तो सब कुछ मिल जाएगा, जो चाहते हो वो मिल जाएगा, पर मेहनत करनी पड़ेगी, है ना। क्योंकि देखो अगर गोल बड़ा है तो उतनी ही मेहनत वो गोल भी माँगता है। चले आगे चले, क्या बात है, चलिए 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 अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं students diazonium salt. Diazonium salt की अगर हम बात करते हैं तो ध्यान से सुनिएगा, डाई का मतलब क्या होता है? दो, एजो का मतलब क्या होता है? नाइट्रोजन की बात की गई है, ईएम का मतलब ईएम यूज करते हैं पॉजिटिव के लिए, और सॉल्ट की बात करती मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव भाई साहब दोनों इकट्ठे आएँगे। डाइजोनियम सॉल्ट की रिप्रेजेंटेशन क्या होने वाली है? डाइजोनियम सॉल्ट की रिप्रेजेंटेशन क्या होगी मैम? इसकी रिप्रेजेंटेशन होगी basically R N two positive C L negative. ये क्या है जी? ये डाइजोनियम सॉल्ट की जनरल, जनरल हम ये कह सकते हैं रिप्रेजेंटेशन है, जनरल रिप्रेजेंटेशन है। यहाँ पर सी एल नेगेटिव की जगह आप एक्स नेगेटिव लिख लेना ना, इजी रह जाएगा। अब यहाँ पर एक्स की जगह पर आप क्या यूज कर सकते हो? आप एक्स की जगह पर B R negative, C L negative का इस्तेमाल कर सकते हो, H S O four negative का इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। इन चीजों का आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है जी। B R negative, C L negative, H S O four negative, आप इन सब का यहाँ यूज कर सकते हैं। अब डाइजोनियम सॉल्ट आपने बहुत बार पढ़ लिया बच्चों, बहुत बार पढ़ लिया। इसका मेथड ऑफ प्रिपरेशन तो मुझे लगता है तुमने याद कर लिया होगा, हर बार हर चैप्टर में देखा है। आइए उसको रिवाइज करते हैं, आइए उसको रिवाइज करते हैं। क्या है यहाँ पर, ध्यान से देखिएगा। मेथड ऑफ प्रिपरेशन में बहुत सिंपल सी कहानी है। हम एनिलिन से इसको प्रिपेयर करते हैं। एनिलिन हमारा क्या होता है, जब बेंजीन रिंग के ऊपर क्या लगा मैम, एन एच टू लगा। जब बेंजीन रिंग के ऊपर मैम एन एच टू लगा है तो आप इसकी रिएक्शन किसके साथ करवाते हैं, आप इसकी रिएक्शन NO2 और HCl के साथ कराते हैं। किसके साथ? NaNO2 और HCl के साथ कराते हैं। तो बहुत सिंपल सी कहानी है मैम। यहाँ पर बनता है बेंजीन, यहाँ पर बनता है बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट। क्या होगा, यहाँ क्या आ जाएगा, N2 positive Cl negative. यही तो मैंने कहा था, R N2 positive X negative. ये आर ग्रुप हो गया, ये N2 positive हो गया, ये X negative हो गया, ये X negative. Photo not clear, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर लिख रही हूँ फोटो, उसके बाद समझा दूंगी, ठीक है, उसके बाद बता दूंगी, ठीक है जी। हाँ जी, साथ में क्या निकल जाएगा मैम, NaCl निकल जाएगा और वाटर निकल जाएगा। अब इसी को NCERT ने देखो कैसे लिखा है, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड को हम प्रिपेयर करते हैं by the reaction of aniline with nitrous acid. Nitrous acid अगर वहां लिखा हुआ तो बहुत सही बात है, नहीं लिखा हुआ तो NaNO2 और HCl भी तो लिखा हुआ मिल सकता है, एक ही बात है, ठीक है जी। वो देखो वही कह रहा है, नाइट्रस एसिड को आप कैसे बनाते हो, जब आप रिएक्शन कराते हो सोडियम नाइट्राइट की, यानी कि NaNO2 की HCl के साथ, तो आपको नाइट्रस एसिड मिलता है। तो या तो आपको यहाँ पर नाइट्रस एसिड देखने को मिलेगा, नहीं तो आपको NaNO2 plus HCl देखने को मिलेगा। अब होगा क्या, कन्वर्जन क्या है, आपके पास प्राइमरी एरोमेटिक अमाइन है, C six H five N H two लिखा है यहाँ पर, जिसको मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ, C six H five is my this ring, और उसके ऊपर क्या लगा है जी, एन एच टू लगा। इसकी रिएक्शन NaNO2 और HCl के साथ कराएंगे तो हमें यहाँ से क्या मिलेगा, बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट मिलेगा, C six H five N two positive C L negative मिलेगा, और साथ में क्या निकल जाएगा जी, साथ में क्या निकल जाएगा, साथ में निकल जाएगा NaCl और वाटर। क्या क्लियर हुआ? अरे बता दो भाई, अरे बता दो भाई, क्लियर हुआ तो कर लेंगे ना। अरे ये तो तुम कर लोगे और आसानी से कर लोगे, इसमें तो किसी को कोई दिक्कत नहीं है। अरे बता दो बच्चों, कर लोगे तो कर लोगे, बता दो, बता दो फटाफट से। चलिए फिजिकल प्रॉपर्टीज की बात करते हैं तो बहुत सिंपल सी फिजिकल प्रॉपर्टीज है। बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड की ही अगर हम बात करते हैं, किसकी बात कर रहे हैं, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड की, N2 positive Cl negative की, इसकी बात करते हैं। तो ये बेसिकली क्या है, ये कलरलेस क्रिस्टलाइन सॉलिड है। ये क्या है, कलरलेस क्रिस्टलाइन सॉलिड है। और ये रेडिली सॉल्युबल किसमें होता है जी, पानी के अंदर रेडिली सॉल्युबल होता है, और ये स्टेबल होता है कोल्ड के अंदर, लेकिन ये जैसे ही पानी को गर्म करोगे तो ये रिएक्ट कर जाएगा। ये क्या कर जाएगा जी, रिएक्ट कर जाएगा। ये डिकम्पोज इजीली कर लेता है ड्राई स्टेट के अंदर, और साथ ही साथ उसने बोला है बेंजीन डाइजोनियम फ्लोरोबोरेट जो होता है वो वाटर इनसॉल्युबल होता है और वो रूम टेम्परेचर पर स्टेबल होता है। तो कुछ प्रॉपर्टीज है जो आपको सिर्फ पता होनी चाहिए, that's it. चलो आगे देखते हैं स्टूडेंट्स, केमिकल रिएक्शंस के प्रति मूव करते हैं। तो केमिकल रिएक्शंस ना दो तरह की केमिकल रिएक्शंस दिखाएगा। एक में तो क्या होता है, ये डिस्प्लेसमेंट दिखाता है, ठीक है जी। दूसरे में क्या करता है, दूसरे में ये हमें कपलिंग रिएक्शंस दिखाता है। तो यहाँ पर आपको वही बताया गया है, देखिए वो कहते हैं जो रिएक्शंस होती हैं डाइजोनियम सॉल्ट की, उसको हम दो कैटेगरीज में क्लासिफाई करते हैं। क्या कि कोल्ब रिएक्शन हमने कर ली थी पहले, आप पिछले चैप्टर में भी देखेंगे, हमने वहां पर भी करी है, ठीक है जी। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या है, reactions involving displacement of nitrogen, nitrogen की डिस्प्लेसमेंट दिखाएगा। दूसरा जिसके अंदर involving retention of diazo group, मतलब यहाँ पर कपलिंग रिएक्शन की बात हो रही है। तो दो तरह की केमिकल रिएक्शंस आपको देखने को मिलेंगी। अब देखिए पहला हम कर रहे हैं डिस्प्लेसमेंट ऑफ नाइट्रोजन की बात करते हैं, तो बहुत सिंपल सी बात है, यहाँ पर भी आप डिफरेंट केसेस देखते हैं। आप जैसे कि आपने सैंडमेयर रिएक्शन देखी होगी, वो रिएक्शन भी इसके अंदर आती है। मैम कितना टाइम लगेगा, अरे लास्ट टॉपिक ही तो चल रहा है, लास्ट ही तो चल रहा है, हाँ, आपने सैंडमेयर रिएक्शन देखी होगी, गटरमैन रिएक्शन देखी होगी, वो सब इसी के केस के अंदर आते हैं। आइए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहले कपलिंग रिएक्शन हम बाद में करेंगे, पहले हम करते हैं, एक सेकेंड, <coughs> हाँ हम पहले रिएक्ट, अ, करते हैं हमारी सैंडमेयर रिएक्शन। याद है क्या सभी को सैंडमेयर रिएक्शन? अरे तुमने पढ़ी थी भाई, भूल कैसे गए? सैंडमेयर रिएक्शन में क्या होता था, चलो यहाँ लिखते हैं। सैंडमेयर रिएक्शन की बात करते हैं तो यहाँ हमारे पास बेंजीन डाइजोनियम होता है, दैट इज ये N two positive C L negative. जब आप इसकी रिएक्शन करवाते हो स्टूडेंट C U C L two के साथ, C U two C L two के साथ एच सी एल की प्रेजेंस में, तो क्या होता था, यहाँ से आपको क्लोरोबेंजीन देखने को मिलता था, है ना। अगर आप इसकी रिएक्शन C U two B R two के साथ करवाते हो विद एच बी आर, तो यहाँ से आपको ब्रोमोबेंजीन देखने को मिलता है। ये आपकी क्या है जी, ये आपकी सैंडमियर रिएक्शन है। अच्छा मैम ये दोनों तो चलो सैंडमियर रिएक्शन हो गई, ये दोनों तो चलो सैंडमियर रिएक्शन हो गई। अगर मैं इसकी रिएक्शन के आई के साथ करवाती हूँ और हीट करती हूँ तो क्या मिलता है, तो मुझे आइडोबेंजीन मिलता है। ये अब आपकी सैंडमियर रिएक्शन नहीं है, this is not your Sandmeyer reaction, but yes आप आइडोबेंजीन इस तरह से करवा सकते हैं, है ना। और यहाँ पर एन टू रिलीज हो जाएगी साथ में, इसके साथ भी हो जाएगी, इसके साथ भी हो जाएगी, इसके साथ भी हो जाएगी। आप में से कई बच्चे कहेंगे मैम अगर हमने, अगर हमने, अ, फ्लोरोबेंजीन बनाना है तो एच बी एफ फोर के साथ इसकी रिएक्शन कराइए तो बेंजीन रिंग के ऊपर क्या आ जाएगा, तो मैम बेंजीन रिंग के ऊपर फ्लोरीन आ जाएगा। क्या आ जाएगा, फ्लोरीन आ जाएगा। तो क्या आ जाएगा जी, फ्लोरीन आ जाएगा, हो जाएगा। अरे इतना तो कर लेंगे, अरे इतना तो कर लेंगे। अच्छा मैम अगर हम इसके अल्कोहल के साथ रिएक्शन करा दें, C H three C H two O H के साथ करा दें, तो पता क्या होगा, तो यहाँ से आपको बेंजीन मिल जाएगी। क्या मिल जाएगी मैम, बेंजीन मिल जाएगी। और आपको यहाँ से C H three C H O मिल जाएगा, एल्डिहाइड ऑब्टेन हो जाएगा। क्लियर हुआ? अरे बता दो भाई अगर हो गया तो। हाँ जी बताइए फटाफट से। अच्छा एक और रिएक्शन कर लेते हैं। अगर हम इसकी रिएक्शन वाटर के साथ कराएँगे तो क्या बनेगा, तो फिनोल बन जाएगा। तो क्या बन जाएगा, फिनोल बन जाएगा। कर लेंगे, कर लेंगे, कर लेंगे। अरे बता दो, कर लोगे ना रिएक्शंस, इजी है ना रिएक्शंस, कर लेंगे ना। अच्छा गेटरमैन रिएक्शन पता क्या बोलता है, गेटरमैन रिएक्शन भी बहुत सिंपल है। गेटरमैन रिएक्शन सिंपल बोलता है, सी यू और एच सी एल के साथ कराओगे तो दिस इज योर क्लोरोबेंजीन, ऐसे ही सी यू और एच बी आर के साथ करवाओगे तो ब्रोमोबेंजीन। ये आपकी गेटरमैन रिएक्शन है। ठीक है, ठीक है जी, ठीक है जी, चले आगे। तो ये आपकी सारी क्या हो गई, सारी रिएक्शंस मैंने एक ही के अंदर सम अप कर दी। ये जो दो हैं, ये दो, ये सैंडमियर वाली हैं, ठीक है जी, ये वाली और ये वाली सैंडमियर वाली है। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ तो बता दो भाई, बता दो भाई, क्लियर हो गया तो।
हाँ जी मैम, आपकी वीडियोस प्लेलिस्ट में क्यों नहीं है? हम देख लेंगे प्लेलिस्ट में क्यों नहीं है, डलवा देंगे प्लेलिस्ट में, टेंशन ना लो, डल जाएगी प्लेलिस्ट में, ठीक है। अब हम देखो क्या करते हैं, अब हम करते हैं नेक्स्ट कैटेगरी जो कि हमारी आती है कपलिंग रिएक्शंस। कपलिंग रिएक्शंस के केस में देखो, अब मैंने क्या लिया यहाँ पर, मैंने अपना लिया एरोमेटिक अमाइन, ठीक है, इस, सॉरी एरोमेटिक अमाइन बाद में लेते हैं, पहले हम केस लेते हैं डाइजोनियम सॉल्ट लिखेंगे तो it is यही होगा डाइजोनियम सॉल्ट। इसकी रिएक्शन अगर मान लो मैं फिनोल के साथ कराती हूँ, किसके साथ करा रहे हैं हम, फिनोल के साथ, फिनोल के साथ, तो देखना बहुत सिंपल रिएक्शन है, अरे भाई बहुत सिंपल है। यहाँ पे एक हाइड्रोजन होगा, होगा, क्या होगा, क्या होगा मैम, ये HCl यहाँ से निकल जाएगा। जब ये HCl यहाँ से निकल गया भाई, HCl यहाँ से निकल गया, क्या होगा, देखो ये दोनों जुड़ जाएंगे, ये आपकी पहली रिंग हो गई। अब ये N2 को आप ओपन करके ऐसे लिख सकते हो, नाइट्रोजन डबल वन नाइट्रोजन हो जाएगा, और यहाँ पर ये दूसरी आपकी रिंग हो गई, और इस पर क्या लगा हुआ है, दूसरी रिंग हो गई, इस पर क्या लगा है, OH लगा है। ये कब हुआ, जब आपने फिनोल के साथ रिएक्शन करवाई। अरे ये कब हुआ, जब आपने फिनोल के साथ रिएक्शन करवाई। कर लेंगे ना, अरे बता दो भाई, कर लेंगे तो बता दो भाई, कर लेंगे। अब इसकी हम किसके साथ करेंगे, अब हम इसकी रिएक्शन कराएंगे एनिलिन के साथ। हमारे पास क्या है फिर से, benzene diazonium salt, N2 positive Cl negative, इसकी रिएक्शन करा रहे हैं हम एनिलिन के साथ। तो यहां पर भी तो यही होगा, यहां पर भी तो यही होगा मैम, यहाँ हाइड्रोजन है ना, ये HCl निकल जाएगा, ये नाइट्रोजन डबल बॉन्ड नाइट्रोजन, यहाँ क्या आएगी हमारी रिंग आ जाएगी भाई साहब फिर से, और यहाँ क्या आ जाएगा NH2 आ जाएगा। These are your coupling reactions, इसको भाई बोलते हैं कपलिंग रिएक्शंस। इसको हाँ HCl out कर दो, जिसको बोलते हैं कपलिंग रिएक्शन। कर लोगे? अरे फटाफट बताओ, इसको लिख लो, इसको लिख लो, फटाफट लिख डालो, अरे फटाफट लिख डालो, लिख डालो, फटाफट लिख डालो, हो गया, चले आगे, लिख लिया तो लिख, चलिए आगे चलते हैं। अरे भाई लिख लिया तो आगे चले, बता दो भाई, बता दो भाई। चलो अब देखते हैं नेक्स्ट केस। <coughs> अब हमारे पास कुछ क्वेश्चंस आते हैं, ये तो हमने कर लिया है coupling reaction of aniline, aniline वाला केस भी देख लिया है। चलो पहला क्वेश्चन ध्यान से देखना, write chemical equation of the following conversions. Nitrobenzene को फिनोल में कन्वर्ट करना है, नाइट्रोबेंजीन को फिनोल में कन्वर्ट करना है। नाइट्रोबेंजीन क्या होगा मैम, नाइट्रोबेंजीन क्या होगा मैम, जब इसके ऊपर क्या लगा है मैम, NO2, और इसको आपने किस में कन्वर्ट करना है मैम, फिनोल में, मतलब जब बेंजीन रिंग के ऊपर क्या लगा है, OH लगा है। सभी को मैं एक मिनट दे रही हूँ, सभी को मैं एक मिनट दे रही हूँ, सभी इसको लिखेंगे, सभी इसको लिखेंगे, खुद से ट्राई करके देखेंगे कैसे बनेगा, खुद से ट्राई करके देखेंगे कैसे बनेगा। जब ये आती है चीज तो आपको कुछ याद है, आपको कुछ याद है? इस जब हमारे पास ये रिएक्टेंट था तो हमने इसकी reaction S N plus H C L के साथ करवाई थी, F E plus H C L के साथ करवाई थी, या निकल प्लैटिनम पैलेडियम के साथ करवाई थी। क्या बना था मैम, एनिलिन बना था, याद है मैम, एनिलिन बना था। अच्छा अब मुझे बताना, जब एनिलिन बनता है तो तुम उसको किस में कन्वर्ट कर सकते हो? एनिलिन जब बनेगा तो तुम उसको किस में कन्वर्ट कर सकते हो मैम? हम इसको ना यहाँ पर N A N O two और एच सी एल के साथ रिएक्ट कराते हैं। याद आई ये रिएक्शन भी, अभी करके हटे थे। क्या बनेगा?
डाइजोनियम सॉल्ट बनेगा ना। अरे भाई क्या कर रहे हो, डाइजोनियम सॉल्ट बनेगा ना। अभी तो किया N two positive C L negative, और अभी तुम्हें ये रिएक्शन लिखवाई है, अभी तुम्हें ये रिएक्शन लिखवाई है। फिनोल में कन्वर्ट करना है तो किसके साथ रिएक्ट करा दो उसको, वाटर के साथ करा दो। किसके साथ रिएक्ट करा दो जी, वाटर के साथ करा दो। तो भाई इसको फिर फर्दर वाटर के साथ रिएक्ट करा दो, क्या बन जाएगा मैम? मैम यहाँ से बन जाएगा फिनोल। हो गया ना, हो गया ना। देखो ऐसे कनेक्टेड है, देखो ऐसे कनेक्टेड है, हो जाएगा। अरे बता दो भाई, हो जाएगा ना, कर लेंगे ना। मैम इजी था, मैम बहुत इजी था। अरे इजी था, अरे इजी था, बहुत इजी था। चलिए अगली कन्वर्जन क्वेश्चन देखते हैं। Write the chemical equation for the following conversion. Aniline को अब आपने क्लोरोबेंजीन में कन्वर्ट करना है, एनिलिन को आपने क्लोरोबेंजीन में कन्वर्ट करना है। देखिए एनिलिन में, एनिलिन क्या होगा, जब बेंजीन रिंग के ऊपर क्या लगा है मैम, एन एच टू लगा है। इसको आपने क्लोरोबेंजीन में, क्लोरोबेंजीन का मतलब क्या है, जब इसके ऊपर सी एल लगा है। तो अभी हमने देखा था जब आपके पास एनिलिन आ जाता है, आप इसकी रिएक्शन N A N O two के साथ, है ना, N A N O two और एच सी एल के साथ करवाते हो, ठीक है जी, इसके साथ कराते हो, तो यहाँ पे क्या बनेगा मैम, बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट बनेगा। अच्छा अब इसकी रिएक्शन तुम किसके साथ करवाओगे, इसकी रिएक्शन किसके साथ करवाओगे, C U two C L two के साथ करवा दो, एच सी एल के साथ सैंडमेयर रिएक्शन करा दो, तो क्या क्लोरोबेंजीन नहीं बन जाएगा? अरे अभी तो करा, अभी तो करा, अरे अभी तो करा। अरे क्या बात है बच्चों, क्या बात है, तुम लोग खुद जवाब दे रहे हो, बहुत सही, खुद से जवाब दे रहे हो, बहुत सही। हाँ जी चले आगे, चले आगे, बोलो बताइए। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, yes, C U two C L two के साथ कराओगे तो बनेगा। किसके साथ कराएँगे, C U two C L two के साथ कराएँगे तो बनेगा। करें आगे, चलो एक होमवर्क क्वेश्चन, एक होमवर्क क्वेश्चन है आप सभी के लिए जिसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर चाहिए। This is your homework question और इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर चाहिए। जैसे ही लाइव सेशन एंड होता है, जैसे ही लाइव सेशन एंड होगा मुझे इसका आंसर कमेंट सेक्शन के अंदर चाहिए। कर लेंगे फटाफट, क्वेश्चन लिख लो एवरीबॉडी, क्वेश्चन लिख लो फटाफट से, क्वेश्चन लिख लो, क्वेश्चन लिख लो, इजी हो जाएगा। चले आगे, बताइए क्वेश्चन लिख ले। क्वेश्चन क्या है, नाइट्रोबेंजीन को किसमें कन्वर्ट करना है, एनिलिन में करना है। नाइट्रोबेंजीन को किसमें कन्वर्ट करना है, एनिलिन में करना है। कर लेंगे, कर लेंगे। अरे क्या बात है, बच्चे तो आंसर में लिख रहे हैं। हाँ, आप पिछले वाले मेथड में क्लोरोबेंजीन बनाने के लिए आप गेटरमैन रिएक्शन भी करवा सकते हो, आप कोई भी रिएक्शन करा सकते हो। मैंने आपको एक मेथड बताया है, you can use various methods, you can use various method students. हाँ जी, हाँ जी, तो स्टूडेंट्स अब हम क्या करने जा रहे हैं, ये सेशन एंड करने जा रहे हैं। अब हम ये सेशन एंड करने जा रहे हैं, तो एक और क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन है, एक और होमवर्क क्वेश्चन आप सभी के लिए क्या है, नाइट्रोबेंजीन को बेंजोइक एसिड में, नाइट्रोबेंजीन को बेंजोइक एसिड में कन्वर्ट करना है, ठीक है, कर लेंगे दोनों क्वेश्चंस। कमेंट सेक्शन के अंदर आपका आंसर आना चाहिए भी आपने किस मेथड से इसको किया। तो स्टूडेंट्स एंड करने से पहले, एंड करने से पहले ना मैं आपको एक, अ, छोटी सी चीज बताना चाहूंगी। आजादी की लड़ाई में वीर कुंवर सिंह का ना बहुत नाम था, तो उन्होंने बहुत हेल्प की थी, ठीक है। क्या हुआ, वो जब गंगा नदी पार करने जा रहे थे ना, ठीक है, जब वो गंगा नदी पार करने जा रहे थे तो अंग्रेज जो थे ना उनके पीछे पड़े हुए थे। उस टाइम पर उनके हाथ पर चोट लगी थी, ठीक है, तो उनको अब या तो वो अपने देश की प्रोटेक्शन करते, ठीक है, या फिर वो वहां से हार जाते उस सिचुएशन से। समझना चीज को, जब उनके हाथ पर गोली लगी थी और उनका हाथ काम नहीं कर रहा था तो उन्होंने पता है क्या किया, वो नदी किनारे गंगा नदी क्रॉस कर रहे थे। जब वो गंगा नदी क्रॉस कर रहे थे तो उनको एक गहरी चोट थी और पीछे अंग्रेज थे। उन्होंने क्या किया, उन्होंने हार नहीं मानी। इतनी बड़ी सिचुएशन आने के बावजूद उन्होंने हार नहीं मानी अंग्रेजों के सामने। उन्होंने अपना हाथ काट दिया और उसी टाइम गंगा नदी में फेंक दिया। हाथ काट के गंगा नदी में फेंक दिया, अभी मैं किसी के आगे झुकूंगा नहीं और मैं हार नहीं मानूंगा, मैं अपने देश को इनके हाथों लगने नहीं दूंगा। बहुत बड़ा रोल था उनका अंग्रेजों की जो आज़ादी की लड़ाई थी, अंग्रेजों से उन्होंने बहुत फाइट की थी। तो हाथ काटने के बाद भी वो उस लड़ाई में लड़ते रहे और आगे बढ़ते रहे। तो सेम आपने इससे क्या सीख लेनी है, लाइफ में भाई कोई भी सिचुएशन आ जाए, कोई भी प्रॉब्लम आ जाए, वहां से डर के हार के नहीं बैठना है। किसी ने भी डर के हार के नहीं बैठना है, ठीक है। तो उससे ये सीख मिलती है भी अगर आपका पेपर पास आ रहा है और आपने तैयारी अभी तक नहीं करी है और आप डर के सिर्फ उस चीज को छोड़ रहे हो तो भाई तुम हार मान चुके हो, फिर तुम जिंदगी में कुछ नहीं कर सकते। अगर तुम अपनी लाइफ में कुछ अचीव करना चाहते हो तो अपनी प्रॉब्लम को एज ए चैलेंज की तरह एक्सेप्ट करो, जैसे कि उन्होंने किया, ठीक है। वहां पर अंग्रेज थे, यहाँ पर तुम्हारे एग्जाम्स हैं, समझ रहे हो। तो घबराना नहीं है, डट के फाइट करना है, फाइटर बनो, घबराओ मत, ठीक है। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर के अंदर हमारे लास्ट ऑर्गेनिक चैप्टर के साथ, that is going to be biomolecules. So till then students keep smiling, keep learning, और कमेंट सेक्शन के अंदर जो दो होमवर्क क्वेश्चंस दिए उनका जवाब जरूर दीजिएगा। Thank you so much, take care, bye bye, thank you.